हेलो दोस्तों, welcome back to sheryians coding school. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं animations. Animations क्या होते हैं, animations क्यों होते हैं, सब कुछ करेंगे स्टार्टिंग से शुरू। और इस वीडियो में बहुत सारे टॉपिक्स हम कवर करेंगे, यानी कि आप जो भी अवॉर्डेड वेबसाइट्स देखते हैं, जो भी आप एनिमेटेड वेबसाइट्स देखते हैं, उनके animations आप खुद से बना पाएंगे। इतना मैं इस वीडियो में आप लोगों को ट्रेन कर दूंगा। इस वीडियो में हम सीखेंगे सबसे पहले तो css animations क्या होते हैं, आफ्टर बिफोर क्या होते हैं, बेसिक समझेंगे अच्छे से। उसके बाद हम जाएंगे gsap की तरफ, जिससे हम मूविंग animations क्रिएट कर सकते हैं। हम जाएंगे स्क्रॉल ट्रिगर की तरफ, जिससे आप स्क्रॉलिंग बेस्ड animation कर पाएंगे। हम जाएंगे लोकोमोटिव लेनिस जैसी लाइब्रेरी सीखने की तरफ, जिससे आप स्क्रॉलिंग को बहुत ज्यादा smooth कर पाएंगे, जिससे आपके यूजर का एक्सपीरियंस बहुत एनहांस हो जाएगा। हम स्वाइपर जेएस सीखेंगे, जिसमें आप स्लाइडर्स बना पाएंगे, और हम फ्रेमर मोशन भी सीखेंगे, जिससे आप react के अंदर animations बना पाएंगे। वीडियो काफी ज्यादा डिटेल्ड और काफी ज्यादा प्यार से बनाई है आप लोगों के लिए। मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर sarthak sharma। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो का टारगेट रखा है हमने थाउजेंड कमेंट्स बस। और इन वीडियो के अंदर जो भी हम टॉपिक सीखने वाले हैं, जो भी हम लाइब्रेरी सीखने वाले हैं, हम उनका project आप लोगों के लिए लेके आना चाहते हैं। तो please do comment hashtag project और ध्यान से इस वीडियो को देखिए लास्ट तक। स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। अच्छा, अब आगे बढ़े उससे पहले एक इंपॉर्टेंट पार्ट, animations होते क्या है, animations होते क्यों हैं? आसान भाषा में बिना डेफिनेशन के अगर मैं आपको समझाने जाऊं तो animations हमारी वेबसाइट के अंदर जान डालने का काम करते हैं। आपकी स्टैटिक वेबसाइट जो कि रुकी हुई है, जो कि कुछ नहीं कर रही, उनको ज़्यादा interactive बनाने के लिए, उनको ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली बनाने के लिए, यूज़र अगर आपकी वेबसाइट पर आ रहा है तो उसको ज़्यादा interactive वे में चीज़ें दिखाने के लिए, यूज़र ज़्यादा अपने आप को इंगेज्ड करे वेबसाइट में, हम इसके लिए animation यूज़ करते हैं। Animations काफ़ी सारी तरीके के होते हैं। आप किसी एलिमेंट को मूव कर रहे हैं तो वो भी एक animation है, किसी एलिमेंट को आप बड़ा या छोटा कर रहे हैं वो भी एक animation है, आप वेबसाइट के अंदर स्क्रॉलिंग को smooth कर रहे हैं वो भी एक animation है। Animation एक वाइड टर्म है, animation एक टेक्निक है, चीज़ों को ज़्यादा interactive बनाने की टेक्निक है animation. अब इस वीडियो के लिए कुछ प्री रिक्विजिट है। अगर आप इस वीडियो में आगे बढ़ रहे हैं तो आपको html और css और javascript थोड़ी बहुत एटलीस्ट आनी चाहिए। javascript आपको बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल पे नहीं भी आती है तो भी कोई परेशानी नहीं है। आपको अगर html css आता है तो भी आप 90% चीजें इस वीडियो की सीख जाएंगे। ठीक है दोस्तों, react आना चाहिए ताकि हम फ्रेमर मोशन, जो कि इस वीडियो का लास्ट टॉपिक होने वाला है, फ्रेमर मोशन थोड़ा सा समझ पाएं। और हर भी, हर टॉपिक के लिए हमने ऑलरेडी या तो वीडियो बना ली है जो कि डिटेल्ड है, जैसे gsap की एक सीरीज जो है हमने साढ़े पाँच छः घंटे की बनाई थी आप लोगों के लिए, आप चाहे तो वो देख सकते हैं। लोकोमोटिव की वीडियो अवेलेबल है अगर डिटेल में जाना चाहें। दिस वीडियो कंटेन्स रिविजन्स, मतलब कि ये लाइब्रेरी क्या होती है, क्या करती है, किस तरीके से, मैंने आपको काफी बढ़िया वे में बताया है। आप अगर देखेंगे तो आपको रिविजन बहुत अच्छे से हो जाएगा। एक टॉपिक लास्ट में फ्रेमर मोशन भी है, फ्रेमर मोशन की डिटेल वीडियो आई नहीं है लेकिन बहुत जल्दी वो भी लेके आएंगे आप लोगों के लिए। तो animation आप लोग आई होप समझ पा रहे होंगे कि animation क्या होता है, वेबसाइट को interactive बनाने के लिए काम आता है animation. अब वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉपिक css animation पढ़ने की तरफ जाते हैं हम लोग। Let's go.
ऑल राइट दोस्तों, तो अब हम आ चुके हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पर मैंने एक animation नाम का फोल्डर बनाया है जिसे मैंने वी एस code में ओपन कर लिया है। वी एस code हमारा code एडिटर है। मैं पर्सनली वी एस code थोड़ा ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, आप चाहें तो कोई और भी code एडिटर यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर वी एस code के अंदर animation नाम का जो फोल्डर है इसके अंदर हम सारी चीज़ें करने वाले हैं। लेकिन एक चीज़ सुनो, मैंने एक छोटी सी आप लोगों के लिए लिस्ट बनाई है जिसमें मैंने एक टॉपिक आपको बता ही दिया है कि व्हाट इज़ animation, क्यों हम लोग पढ़ रहे हैं animation और क्या ज़रूरत है इसकी, और इस वीडियो के लिए क्या प्री रिक्विजिट होने वाला है। उसके बाद अगला टॉपिक जो है css animation. आप animation पढ़ रहे हैं तो css animation ना पढ़ें, कैसी बात कर रहे हैं फिर? तो यहाँ पर जाके css animation भी हम बहुत अच्छी तरीके से देखेंगे। और फिर उसके बाद ये सारे टॉपिक gsap, scroll trigger, locomotive लेनिस, swiper JS और लास्ट में react js के साथ कैसे animations करते हैं with the help of Framer Motion, ठीक है। तो वो सब भी देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए अब बात सुनिए ध्यान से। यहाँ पर जाके हमने एक index dot H T M L नाम की फाइल बना ली है और यहाँ जाके हमने index dot H T M L को ओपन कर लिया है कुछ इस तरीके से। हमने यहाँ पे लिंक करा है css को और यहाँ जाके css की फाइल बना लेंगे। भैया जेएस की फाइल नहीं बना रहे क्या? अरे css animation में जेएस की फाइल का क्या काम, बना ले, कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन बना सकते हैं। देखो अभी के लिए हमारा काम चल जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ जाके एक बॉक्स नाम का डिव बना रहा हूँ सिंपल, और यहाँ जाके मैंने थोड़ा सा, क्योंकि आपकी आंखें खराब हो जाएंगी और ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपकी आंखों का थोड़ा सा ख्याल रखूं, तो मैंने बॉडी को बैकग्राउंड कलर थोड़ा सा डार्क कर दिया है और मैंने हैशटैग बॉक्स बना लिया है जिसको मैंने हाइट दे दिया, मान लेते हैं 300 पिक्सल, विड्थ दे दिया मान लेते हैं 300 पिक्सल, बैकग्राउंड कलर दे दिया मान लेते हैं मैंने, अ, लेवेंडर। सही है, सही है, चलो ठीक है। और अपन एक काम और कर लेते हैं, रुको मैं यहाँ जाके इसको बॉर्डर रेडियस भी दे देता हूँ 50 नहीं 5 10 पिक्सल्स की दे देते हैं, ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। और यहाँ जाके जब हम करेंगे इसको ओपन विथ लाइव सर्वर तो ये कुछ ऐसा दिखाई देने वाला है। सही है, मेरे हिसाब से यहाँ तक ठीक है। बॉक्स को थोड़ा सा लेवेंडर कलर की जगह कुछ और दे देते हैं अपन, थोड़ा सा दिखेगा क्रिम्सन दे देते हैं, ठीक है। भैया आपको कलर के नाम कैसे याद है? अरे भाई बनाते रहो, अपने आप तो में भी हो जाएंगे, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। यहाँ देखो अब बॉक्स को यहाँ पर आपने बना लिया। आप css animation को समझें उससे पहले दो चीजें समझो ध्यान से। जब आप css animation परफॉर्म करते हैं तो अब आपको दो चीजें चाहिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना सारे लोग, बहुत इंपॉर्टेंट। कान खोल लो, आंख खोल लो, जोक जोक छेद है शरीर का सब खोल लो, सुनो। मैंने यहाँ पे css animation के अंदर चाहिए मुझे दो चीजें। पहला है animation, मतलब animation क्या होगा। जैसे एग्जांपल के लिए ये मेरा बॉक्स है, अब इस बॉक्स को मैं इस पोजीशन से लेट सपोज मूव करके यहां पे कहीं पे लेके आना चाहता हूं। दिस इज द animation. मेरा एलिमेंट किस तरीके से एनिमेट होगा, क्या होगा animation के अंदर, वो यहां पर हम रखेंगे animation के अंदर। और दूसरा है एप्लीकेशन ऑफ animation, मतलब, मतलब कि मैंने पहली चीज animation को बनाया क्या रहने वाला है और उसको अप्लाई करा किसके ऊपर, जिस भी एलिमेंट पे मुझे उसको यूज करना है। जैसे कि मान लेते हैं मुझे इस बॉक्स को एनिमेट करना है, तो पहले मैं लिख लूंगा जो भी animation मैं करना चाहता हूं। जैसे कि मैं बॉक्स को यहां से यहां तक मूव करना चाहता हूं, तो ये मैंने animation बना लिया। अब animation को बनाने के बाद उसको इस पर अप्लाई करना एक अलग प्रोसेस है। एग्जाम्पल के साथ बनाऊं, जैसे मान लेते हैं दोस्तों कि।
लेट सपोज कि हमारे पास एक एग्जाम्पल हमेशा अवेलेबल है आर्यन। अब आर्यन जो है हमारे पास, आर्यन इस वीडियो का एडिटर है, तो आर्यन को मान लेते हैं भूख लगी है। अब आर्यन यहां से दो चीजें करेगा, पहला खाना बनाएगा। तो खाना बनाते टाइम क्या उसकी भूख मिट जाएगी? नहीं। खाना बनाया और खाना बनाने के बाद खाना खाया, ये दो स्टेप्स के बाद उसकी भूख खत्म होगी। क्या आपको समझ आ रहा है? तो पहला है animation को बनाना, यानी खाना बनाना एक प्रोसेस है, बिना उसके तो खा ही नहीं सकते ना यार खाना। तो यहाँ जाके animation को बनाना एक प्रोसेस है और उसको अप्लाई करना यानी कि खाने को खाना एक अलग प्रोसेस है। क्या यहाँ पर आप समझ पा रहे हैं? धीरे धीरे समझ आ जाएगा। It might seem challenging but it's not hard, it's new for you, that's it. समझ रहे हो? नया है इस वजह से आपको कई बार लगेगा क्या समझ नहीं आ रहा, समझ नहीं आ रहा, लेकिन दो तीन बार, दो तीन बार देखोगे ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाएंगी चीजें और फिर आसान लगने लगेंगी। समझ रहे हैं ना आप लोग? तो सुनिए, यहां जाके मैंने बॉक्स जो बनाया था, बॉक्स के अंदर मैं यहां पर जाके अब animation बना रहा हूं। भैया मैं animation बना रहा हूं, ठीक है, अभी चलता हुआ नहीं दिखेगा। animation कैसे बनाते हैं भैया? animation बनाना बहुत आसान है। आप लिखिए simple at the rate key frames. हम लोग की फ्रेम्स के थ्रू animation बनाते हैं। कैसे करते हैं भैया फिर से बताओ, at the rate key frames. नया है, बिल्कुल डरना मत, हल्की हल्की सी फटेगी, हल्का हल्का सा डर लगेगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। मैंने कहा at the rate key frames, identifier की जगह रखते हैं आप अपने animation का नाम। तो मैंने इसका नाम रख दिया, मान लेते हैं मूव, जो आप चाहें रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। आप इसका नाम रख सकते हैं एनीमे, रख सकते हैं। तो जितने भी एनीमे लवर्स हैं प्लीज हैशटैग एनीमे नीचे कमेंट करना अगर आप एनीमे लवर हो तो। और अगर आप एनीमे लवर नहीं हो, अगर आप एनीमे को कार्टून मानते हो तो नीचे हैशटैग कार्टून भी कर देना। नहीं, कार्टून मत करना प्लीज, लोग ऑफेंड हो जाएंगे, लेकिन ठीक है। मैंने यहाँ पे animation बना लिया जिसका नाम मैंने रख लिया एनीमे। भैया यहाँ पे इसका नाम कुछ ऐसे ही रखना जरूरी है क्या? नहीं, आपका मन करे यहाँ पे चाचा रखना है चाचा रख लो, आपका नाम मन करे यहाँ पे मूव रखना है मूव रख लो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने एक animation बनाया at the rate key frames करके, जिसके अंदर मैंने इसका नाम रख दिया है मूव। और अब इसके अंदर मैंने यहाँ जाके क्या कहा, मेरे पास दो पॉइंट्स होने वाले हैं। कोई भी आप animation परफॉर्म करते हैं ना दोस्तों, मैं आपको एग्जाम्पल के साथ समझता हूँ, समझाता हूँ। चलो देखो, आ जाओ। एग्जाम्पल के साथ अगर देखें तो मान लेते हैं कि यहाँ पर ये जो हमारा बॉक्स है, ये वही बॉक्स है जो हमने यहाँ पर बनाया है और ये है हमारी स्क्रीन। अब ऐसा समझ के चलिए दोस्तों कि जब ये अपनी यहाँ वाली पोजीशन पे बैठा, मतलब जहां पर ये डिफॉल्टली बैठा हुआ है, ये है इसकी इनिशियल पोजीशन। कौन सी पोजीशन है दोस्तों, जल्दी से बोल के बताओ एक बार। इनिशियल पोजीशन कौन सी पोजीशन है? इनिशियल पोजीशन। और इसके साथ में मेरे पास एक और पोजीशन, जैसे एग्जांपल के लिए मान लेते हैं ये जो बॉक्स है ये मूव होके यहां पर चला गया, this will be its final position. समझ आ रहा है क्या? तो मैं यहां जाके क्या करता हूं, मैं यहां जाके मान लेते हैं कि मेरा बॉक्स यहां पर आ गया, यहां पर कहीं पे स्क्रीन पे यहां पर आ गया मूव होता होता। तो मैंने यहां जाके क्या कहा, मैंने यहां जाके कहा कि ये मेरे बॉक्स की हो जाएगी फाइनल पोजीशन। कौन सी पोजीशन हो जाएगी दोस्तों, जल्दी से बोलो, फाइनल पोजीशन, दैट्स इट. तो मैंने यहां जाके लिख दिया फाइनल। तो अब animation क्या है? Animation is just a journey between initial to final position. मतलब जब आप इस पोजीशन से इस पोजीशन की तरफ जा रहे थे, दिस इज द animation. तो हमें बताना पड़ता है कि इनिशियली आपका एलिमेंट कैसा दिखता था, कहां बैठा हुआ था, क्या कर रहा था, और आपको बताना पड़ता है फाइनल पोजीशन पर जाके वो कहां पर। जैसे मैंने कहा इनिशियली मेरा एलिमेंट लेफ्ट से बैठा है जीरो पे, और मैं चाहता हूं कि जब animation हो जाए तो लेफ्ट से चले जाए, लेट सपोज मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट पे। कहां चले जाए भाइयों? फिफ्टी परसेंट। तो ये क्या किया आपने, आपने कहा इनिशियली मेरा एलिमेंट बैठा था जीरो पे और फाइनल पोजीशन जब animation खत्म हो गया तो उसके बाद मेरा एलिमेंट बैठा है फिफ्टी परसेंट पे। क्या यहां तक समझ आया? मैं इंप्लीमेंट करके बताता हूं, आ जाओ देखो। तो आपने क्या कहा, आपने यहां जाके कहा at the rate key frames, identifier के अंदर animation का नाम मैंने लिख दिया, मान लेते हैं एनिमे। यहां जाके अब आपने कहा कि इनिशियली यानी फ्रॉम, फ्रॉम के अंदर आप लिखते हैं इनिशियल पोजीशंस, इनिशियली आपका एलिमेंट कैसा दिखता था। तो मैंने कहा इनिशियली मेरा एलिमेंट बैठा हुआ है लेफ्ट से जीरो पे। भैया लेफ्ट राइट तो अपन पोजीशन एब्सोल्यूट के बाद ही देते थे, तो अपन एक काम करते हैं बॉक्स को पोजीशन एब्सोल्यूट भी दे देते हैं। क्या पोजीशन एब्सोल्यूट देना जरूरी है? जरूरी नहीं है, लेफ्ट राइट वाला animation कर रहे हैं ना इसलिए, ठीक है। मैंने कहा इनिशियली मेरा एलिमेंट बैठा है लेफ्ट से जीरो पे और टू के अंदर आप लिखते हैं फाइनल पोजीशन। फाइनल पोजीशन मतलब animation खत्म जब होगा तब मेरा एलिमेंट कहां पहुंच चुका होगा। तो मैंने कहा मेरा एलिमेंट पहुंच चुका होगा लेफ्ट से सेवेंटी परसेंट पे। अच्छा क्या करा भैया फिर से बताओ? कुछ नहीं करा, मैंने यहाँ पे फ्रॉम लिखा, फ्रॉम के अंदर मैंने कहा कि इनिशियली मेरा एलिमेंट कहाँ बैठा है, टू लिखा, टू के अंदर मैंने लिखा कि फाइनल पोजीशन क्या होगी मेरे animation की। तो यहां जाके अगर आप देखेंगे तो अभी आपको कुछ भी नहीं दिखेगा। अरे यार भैया इतनी मेहनत से बनाया है यार, बनाया है ना, खाया थोड़ी है अभी, अभी सिर्फ खाना बना है, ये आपका animation बनके तैयार है, बढ़िया बना लिया आपने animation, अच्छा animation है क्या, लेकिन आपने उसको अभी अप्लाई किया किसी एलिमेंट पे? नहीं किया ना, तो अप्लाई कैसे करते हैं वो बताता हूँ, सुनो। आपने animation बनाया, इनिशियली आप यहाँ पे चाहें कुछ और भी दे सकते हैं, लेट्स से कि आपने कहा रोटेट इनिशियली जीरो रहेगा और फाइनल पोजीशन पे जाके रोटेट हो जाएगा तीन सौ साठ डिग्री, जो भी आप देना चाहें आपके हाथ में कोई परेशानी नहीं है। लेकिन जब एक बार आपने animation बना लिया, अप्लाई करते टाइम आपको दो प्रॉपर्टीज देना बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसमें से पहली प्रॉपर्टी है दोस्तों animation का नाम। क्या नाम है animation का? एनिमे। अच्छा मतलब भैया जो नाम अपन यहां लिखते हैं वही नाम अपन को animation का नेम में लिखना पड़ता है क्या? हाँ बिल्कुल दोस्त, बिल्कुल सही जा रहे हो आप लोग। उसके बाद आपको यहां जाके लिखना है animation की ड्यूरेशन। ड्यूरेशन मतलब आपके animation कितनी देर तक चलेगा, मतलब एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन तक जाने में उसको कितना समय लगने वाला है। तो मैंने यहाँ पे कहा ड्यूरेशन रहेगी मेरी, मान लेते हैं दो सेकंड या तीन सेकंड दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या कहा, मैंने यहाँ पर जाके animation को बनाया बहुत अच्छी तरीके से, यहाँ जाके मैंने animation को खा लिया, खा लिया मतलब अप्लाई कर लिया। तो यहाँ जाके मैंने लिखा animation का नाम है एनिमे और animation की ड्यूरेशन है तीन सेकंड की। और अगर आप देखेंगे तो आपका एलिमेंट मूव हो गया, लेकिन अपनी जगह पे वापस आके बैठ गया। और जब तक अपन वहां पहुंचते हैं तब तक ऑलरेडी चल जाता है दोस्तों, ये प्रॉब्लम है ना। तो यहाँ जाके मैंने कहा animation का, मैंने यहाँ जाके दे दिया डिले एक सेकंड का, ठीक है। ध्यान रखना इस तरीके से चीजें देना जरूरी है, css में काम कर रहे हैं ना तो सेकंड और थ्री के बीच में गैप मत रखना, ऐसे लिख देना अच्छे से। अगर हम देखेंगे तो जब मैं यहाँ पे गया, रीलोड लिया, एक सेकंड का वेट किया इसने और फिर ये आगे की तरफ चला गया। क्या आपको ये समझ आया? animation होने लगा भैया एक बार फिर से, कोई बात नहीं, ध्यान से देखो। एनिमे नाम का animation बनाया था, मैं यहाँ जाके बॉक्स का कलर लो अभी के लिए रेड कर देता हूँ, ज़्यादा चमकता हुआ, और अप्लाई नहीं करते हैं, छोड़ो। आपने क्या किया था दोस्तों, समझो एक बार और ध्यान से।
एट द रेट की फ्रेम्स, मैंने इसका नाम रख दिया, मान लेते हैं मूव, और यहाँ जाके मैंने कहा इनिशियली, मैंने कहा लेफ्ट से बैठा है ज़ीरो पे और रोटेट इनिशियली ज़ीरो है और बैकग्राउंड कलर भी इनिशियली क्या है, रेड है, ठीक है। मैंने कहा टू यानी फाइनल पोजीशन में लेफ्ट से पहुंच चुका होगा 75% पे, रोटेट हो गया होगा भाई का हमारे 360 DEG, DEG मतलब डिग्री, और बैकग्राउंड कलर जो है वो हो चुका होगा मान लेते हैं ब्लू, ठीक है, ठीक है। ये गंदे कलर से इसलिए लिए जाते हैं भाइयों ताकि आपको याद रहे। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो हमें animation चलता हुआ नहीं दिखेगा, ठीक है भैया, ओके। यहाँ जाके अगर मैं कहूँगा animation का नाम, क्या नाम है दोस्तों, अभी आपने थोड़ी देर पहले बनाया है मूव। animation की ड्यूरेशन कितनी देनी भैया, ड्यूरेशन जितना आपका मन करे, मैंने दे दी तीन सेकेंड, थोड़ा सा धीरे धीरे जाएगा, ये चल गया। क्या आपको ये समझ आया क्या हुआ, animation बन गया। अच्छा ठीक है भैया, क्या आप हमको और अच्छे तरीके से अप्लाई करना सिखाओगे भैया? हाँ बिल्कुल, लेकिन एक ज़रूरी चीज़ और है। अगर मैं इसको कहता हूँ कि आप बैठे हो इनिशियली टॉप से ज़ीरो पे और आप बैठे हो टॉप से फिफ्टी परसेंट पे, तो क्या ये चला जाएगा? हाँ बिल्कुल चला जाएगा, अपनी जगह पे वापस आके बैठ जाएगा एक बार करने के बाद। भाई ये ईमानदार इंसान है भाई, है ना, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि यार आपका एलिमेंट जो है ना, मतलब जैसे मान लेते हैं मेरा ये बॉक्स है, अब दिक्कत क्या है ना, दिक्कत बताता हूँ क्या है। दिक्कत यह है कि मेरा बॉक्स पहले यहाँ जा रहा है, यहाँ से फिर यहाँ जा रहा है, फिर यहाँ जा रहा है, मुझे इस टाइप का animation बनाना है। अभी क्या हो रहा है, अभी मैंने कहा टॉप से जीरो और लेफ्ट से जीरो और फिर बाद में मैंने आगे भेज दिया तो ये ऐसे जा रहा है। मैं चाहता हूं कि ऐसे मूव करें, क्या आप समझ पा रहे हैं? और हमें एक और चीज है, जब आप animation बनाते हैं तो एक तरीका तो ये होता है फ्रॉम और टू करके चीजें लिख सकते हैं, या फिर आप फ्रॉम मतलब इनिशियल, टू मतलब फाइनल। यहां तक क्लियर है ना अपने को? नहीं क्लियर तो थोड़ा सा वीडियो में पीछे जाओ, हो जाएगा क्लियर। यहां पर अपन क्या करते हैं, अपन कहते हैं जीरो परसेंट यानी इनिशियली मेरा एलिमेंट कहां बैठा है, तो लेफ्ट से जीरो और टॉप से जीरो और बैकग्राउंड कलर मान लेते हैं मैंने दे दिया रेड। मैंने कहा हंड्रेड परसेंट यानी पूरा animation चल गया, तो लेफ्ट से चला गया मान लेते हैं सेवेंटी परसेंट, टॉप से चला गया मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट और बैकग्राउंड कलर मैंने दे दिया मान लेते हैं ब्लू। सही है। तो यहाँ पर जाके आपका animation कुछ इस तरीके से चल रहा है जैसा पहले चल रहा था, कोई अंतर नहीं है। आपने बस दो चीजें दी अप्लाई करने के लिए। अप्लाई करने भी मतलब खाना खाने की भी विधि है, बहुत प्यारी विधि है, धीरे धीरे सीख जाओगे, ठीक है। यहाँ जाके थोड़ा सा डिले और दे देते हैं तो मजा ही आ जाएगा। मतलब मैंने डिले दे दिया एक सेकंड का, एक सेकंड का, तो ये कुछ ऐसे चलता हुआ दिखाई दे रहा है। कोई परेशानी यहाँ तक मुझे तो नहीं लगता होगी आप लोगों को। अब अगली चीज जो यहाँ पर है वो सुनो ध्यान से। अगली चीज ये है कि मैं फ्रॉम और टू के बीच में क्या लिख सकता हूं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं जीरो परसेंट और हंड्रेड परसेंट के बीच में क्या लिख सकता हूं वो मुझे पता है। समझ पा रहे हैं आप लोग, है ना? तो मैंने अगर इन दोनों के बीच में एक और पॉइंट बना दिया, मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट का, कि जब मेरे animation की ड्यूरेशन आधी होगी, जब मेरा animation आधा चल चुका होगा तब क्या करना है मुझे। तो मैंने कहा एक काम करो, लेफ्ट से आप चले जाओ सेवेंटी परसेंट पे और टॉप से अभी भी बैठे हो कहां पर आप, जीरो पर, आपका बैकग्राउंड कलर हो चुका है मान लेते हैं ग्रीन। तो सुनो, animation जीरो से चलना स्टार्ट होगा, यानी इनिशियली यहाँ बैठा है, जब उसका आधा ड्यूरेशन हो जाएगा यानी आधा animation चल जाएगा तो लेफ्ट से पहुंच चुका होगा 70 पे, लेकिन टॉप से अभी भी कहां पर बैठा होगा, जीरो पे, और बैकग्राउंड कलर क्या हो जाएगा, ग्रीन। और इसके बाद जब मैंने कहा कि 100% पे लेफ्ट से 70% और टॉप से मूव हो जाएगा तो आपको animation कुछ ऐसा चलता हुआ दिखाई देगा। पहले यहाँ गया फिर यहाँ चला गया। आया समझ में क्या हुआ, ये कैसे करा आपने? आपने यहाँ पर परसेंटेज वाइज चीज़ों को अरेंज कर दिया है। आई होप आपको ये समझ आया होगा, ठीक है। और एक और चीज़, इन सारे टॉपिक्स के लिए ना एक फुल फ्लेज दो-दो घंटे की वीडियो बन सकती है, मजाक से हटके। कई टॉपिक्स को तो मैंने बना भी चुका हूँ, जैसे कि मैंने gsap और स्क्रॉल ट्रिगर की एक पूरी सीरीज बनाई थी, 7 वीडियोस थी आई होप शायद उसमें, और सारी वीडियोस एक डेढ़ घंटे एक डेढ़ घंटे की थी, टोटल 5-6 घंटे का पूरा, अ, वन शॉट है। तो अगर आप देखना चाहेंगे वहाँ देख लीजिएगा, मैं यहाँ पे भी पढ़ाऊंगा, परेशान मत होना। लेकिन अगर आप चाहते हैं हर टॉपिक जैसे css animation और आफ्टर फोर के आपको अगर फुल फ्लेज वीडियो चाहिए, या फिर आपको लोकोमोटिव जेएस में पढ़ा चुका हूँ, लेकिन अगर आपको फिर से लोकोमोटिव या लेनिस की फुल फ्लेज वीडियो चाहिए पढ़ना है अगर आपको, या स्वाइपर की, या फ्रेमर मोशन सबसे स्पेशल सबसे ज़्यादा डिटेल में पढ़ने वाली चीज़ है, अगर आपको चाहिए तो नीचे हैशटैग फुल वीडियो करके टाइप करना। ये सीरीज खत्म होने के बाद हम आपको हर एक टॉपिक की फुल वीडियो भी लेके आएंगे, ठीक है दोस्तों। चलो अब यहाँ जाके मुझे लगता है कि यहाँ तक सब कुछ क्लियर चल रहा है आप लोगों के लिए और सब कुछ आपको समझ भी आ रहा है। अब यहाँ तक करने के बाद अब हमको करना क्या है, सुनो, हम यहाँ जाके animation को ढंग से अप्लाई करना सीखते हैं। मैं यहाँ पे 50% वाला पॉइंट हटा रहा हूँ, आप समझ ही चुके होंगे उसको, ठीक है। यहाँ पर जाके अब आप क्या करते हैं, सुनो, animation का नाम डालना आपको पता है क्या होता है। animation का नाम मैं मान लेते हैं मूव, तो यहाँ जाके आपका एलिमेंट यहाँ से यहाँ की तरफ मूव हो गया क्योंकि उसका नाम मूव था, ठीक है। आप कहते हैं ड्यूरेशन कितना समय लगेगा और डिले कितना देर बाद शुरू होगा। भैया डिले और ड्यूरेशन में क्या अंतर है, मैं बताता हूँ, समझो। मान लेते हैं कि मैं अभी यहाँ पर बैठा हुआ हूँ और मान लेते हैं कि मुझे आपसे मिलने, मतलब आप, आप जो इस वीडियो को देख रहे हो, आपसे मिलने मुझे मान लेते हैं कि आप लोग रहते हैं, मैं भोपाल में रहता हूँ अभी, और आप लोग रहते हैं मान लेते हैं बैंगलोर में। अब मुझे यहाँ से बैंगलोर कितनी देर में पहुँचने नहीं पता, लेकिन मान लेते हैं अगर अपन फ्लाइट से जाएंगे तो यहाँ से मुझे बैंगलोर पहुँचने में लगेंगे मान लेते हैं 2 घंटे एग्जाम्पल के लिए। तो यहाँ से बैंगलोर जाने का जो ड्यूरेशन है, समय है, वो आएगा ड्यूरेशन के अंदर। लेकिन अभी तो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, अभी 1 घंटे और रिकॉर्डिंग करूंगा और 1 घंटे बाद में निकलूंगा, तो 1 घंटे बाद में निकलूंगा यानी 1 घंटे का डिले हो गया और टोटल पहुंचने में कितना समय लगा वो हो गया ड्यूरेशन। क्या आप समझ पा रहे हैं? जैसे कि मैं यहां पर 1 घंटे रुकूंगा और उसके बाद बैंगलोर जाने के लिए निकलूंगा, तो यहां से 1 घंटे का मेरा डिले हो गया और यहां से बैंगलोर जाने में जो समय लगा वो हो गया ड्यूरेशन। तो टोटल समय मैंने कितना लिया, 3 घंटे का। वैसे यहां पर है डिले हो गया 1 सेकंड का और ड्यूरेशन हो गई 3 सेकंड की, ऐसा चल रहा है साफ हिसाब, ठीक है। अब और क्या क्या कर सकते हैं इसके अंदर, हम दे सकते हैं animation का फिल मोड। फिल मोड क्या होता है भैया? फिल मोड बेसिकली बताता है कि आपका animation खत्म होने के बाद आपको किन प्रॉपर्टीज को अपने ऊपर रखना है, बचा के रखना है। जैसे एक थी प्रॉपर्टीज इनिशियल की, लेफ्ट से कहां बैठा है, टॉप से आई एक्स वाई जेड, और एक थी प्रॉपर्टी फाइनल की। आप यहां पर क्या कह सकते हैं, आप कह सकते हैं animation का फिल मोड, लेट सपोज मैंने दे दिया फॉरवर्ड्स, फॉरवर्ड्स मतलब जहां खत्म हुआ उन प्रॉपर्टीज को ले लो। तो यहाँ जाके अगर आप देखेंगे मैंने रीलोड करा, एलिमेंट अपनी जगह से उठ के आया और अब ये यहाँ पर आके रुक चुका है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? अगर मैं आपको अपनी शक्ल हटा के, क्योंकि मुझे नहीं पता, मुझे लग रहा है कि तुम लोगों को शक्ल नहीं देखनी, तो देखो एलिमेंट चला और एलिमेंट आके अपनी जगह पर बैठ गया। अब ये यहाँ से कहीं नहीं जा रहा, मतलब मजाक से हट के कहीं नहीं जा रहा, मैं कितनी भी छेड़ कर लूँ उसके, लेकिन ये कहीं नहीं जाने वाला। ये आप समझ पा रहे हैं मेरी बात? बहुत बढ़िया। अच्छा, और क्या क्या कर सकते हैं हम लोग भैया? हम यहाँ पर जाके animation का फिल मोड रख सकते हैं बैकवर्ड्स, जो कि डिफॉल्ट में होता ही है। जब animation चल जाएगा तो अपनी जगह पे आके बैठ जाएगा वापस पहले जहाँ बैठा हुआ था। और मैंने कर दिया animation फिल मोड फॉरवर्ड्स, तो ये मैंने फॉरवर्ड्स पे सेट कर लिया। तो जब मैं यहाँ पर जाऊँगा तो ये अपनी जगह पर आके फाइनल वाली पोजीशन पे बैठ जाएगा। क्या यहाँ तक समझ आया? अब अगर आप चाहते हैं, लेट सपोज, चलो मैं इसका टॉप वाला पार्ट हटा देता हूँ यार, लेफ्ट लेफ्ट में क्या मेरे पीछे छुपेगा, तुम लोगों को मेरी शक्ल नहीं दिखाई देगी, तो शक्ल नहीं दिखाई देगी तो फिर कैसे काम चलेगा भाई, है ना। animation फिल मोड मुझे लगता है थोड़ा बहुत समझ आया होगा। उसके बाद अगला टॉपिक है, उसका नाम है animation iteration count. Iteration count का मतलब होता है दोस्तों कि जब आपका animation चल रहा है तो वो कितनी बार चल रहा है। जैसे मैंने कहा animation आइट्रेशन काउंट 2, तो आपका animation 2 बार चलेगा। बढ़िया, बैठ गया जाके, कहीं नहीं जा रहा, बैठ गया वो, ठीक है। अगर मैंने यहाँ जाके, मैं इसको थोड़ा सा आगे तक लेके जाऊँ, 80% कर देते हैं इसको, थोड़ा अच्छा लगेगा। हाँ जी, अरे ज़्यादा आगे चला गया, ठीक है, बढ़िया, यहाँ तक कोई इशू नहीं है। अब सुनो ध्यान से, मैं यहाँ जाके आइट्रेशन काउंट को अगर इनफाइनाइट करना चाहता हूँ तो मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा, पता है क्या, इनफाइनाइट। ऑप्शन में आ जाएगा वैसे तो, आप भी लिख देना। तो यहाँ पर पता है क्या होगा, ये इनफाइनाइटली चलता ही रहेगा, इनफाइनाइट। आ रहा है समझ में क्या हो रहा है? एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसका नाम है animation की डायरेक्शन। डायरेक्शन मतलब animation किस दिशा में चल रहा है। जैसे कि मैंने डायरेक्शन रखी नॉर्मल, तो ये सीधा सीधा चलता रहेगा, एक बार सीधा जाएगा, फिर वापस अपनी जगह पे आएगा, नहीं वापस नहीं आया, हर बार सीधे ही चलेगा, सॉरी हर बार सीधा चलेगा, ठीक है। मैंने अगर इसकी डायरेक्शन कर दी, मान लेते हैं रिवर्स, तो ये उल्टा चलेगा, ठीक है भैया, समझ आ गया। और अगर मैंने इसकी डायरेक्शन कर दी अल्टरनेट, तो क्या होगा पता है, अल्टरनेट चलेगा। दिखाऊं कैसे, देखो ध्यान से, एक बार सीधा एक बार उल्टा, एक बार सीधा एक बार उल्टा, कुछ इस तरीके से चलेगा। क्या यहां तक समझ आया भाइयों आप लोगों को? सच में यहां पर आपने क्या किया, आपने यहां पर कुछ इस तरीके से animation बना ली। और अगर आप जाके अगर इसको दे देंगे ड्यूरेशन 2 सेकंड की, क्योंकि ये बहुत स्लो है ना, तो अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर जाके थोड़ा सा तेज चलता हुआ दिखेगा हमको। यहाँ तक क्लियर है दोस्तों? बहुत बढ़िया, अच्छे तरीके से हमारा animation चल रहा है, कलर वलर सब कुछ चेंज हो रहा है। अगर मैं यहाँ पर एक छोटी लास्ट प्रॉपर्टी जो आपको बताना चाहता हूँ वो है animation का टाइमिंग फंक्शन। तो ये टाइमिंग फंक्शन क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। animation टाइमिंग फंक्शन मतलब ऐसा समझ लो दोस्तों कि जब आपका बॉक्स यहां से यहां की तरफ आ रहा है तो उसका ग्राफ क्या है, उसकी स्पीड क्या है। मतलब ऐसा समझ लो कि मान लेते हैं कि मैं एक पॉइंट से दूसरी पॉइंट की तरफ जा रहा हूं तो मैं किस स्पीड में जा रहा हूं, क्या आप समझ पा रहे हो? जैसे कि मैंने स्टार्टिंग मान लेते हैं बहुत स्लो करी, लेकिन लास्ट में आते आते मैं थोड़ा सा फास्ट हो गया। जैसे ये है, समझना ये कैसे चलेगा। स्टार्टिंग स्लो है लेकिन लास्ट में आते नहीं, स्टार्टिंग फास्ट लेकिन लास्ट में आते आते थोड़ा सा स्लो हो जाता है। देखना क्या होगा, स्टार्टिंग फास्ट लेकिन लास्ट में आते आते थोड़ा सा स्लो हो जाएगा। तो ये होता है टाइमिंग फंक्शन। आप क्या दे सकते हैं टाइमिंग फंक्शन, आप दे सकते हैं ईज, सॉरी ये तो डायरेक्शन है, animation टाइमिंग फंक्शन। मैंने यहाँ जाके कह दिया, अ, हटाओ हटाओ हटाओ, मैंने यहाँ जाके कह दिया ईज इन, तो स्टार्टिंग थोड़ी सी स्लो रहेगी, देखना ध्यान से, लेकिन लास्ट में आते आते थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा। बढ़िया, स्टार्टिंग स्लो है लेकिन लास्ट में आते आते फास्ट है। मैंने कर दिया ईज आउट, तो स्टार्टिंग स्लो है, ये डिफॉल्ट में होता ही है, और लास्ट में आते आते थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा। स्टार्टिंग फास्ट है, लास्ट में आते आते स्लो। और ईज इन आउट अगर मैंने कर दिया तो स्टार्टिंग और एंडिंग दोनों स्लो हो जाएगी, थोड़ा धीरे से शुरू होगा और लास्ट में आते आते थोड़ा सा रुक जाएगा। आया समझ में क्या हुआ? और अगर मैं इसको कर देता हूँ लीनियर, तो ये लीनियर स्पीड से जाएगा। क्या आपको ये समझ आ रहा है किस तरीके से हो रहा है? बहुत बढ़िया चल रहा है, बहुत बढ़िया चल रहा है, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक मैंने क्या किया, यहाँ तक मैंने animation को आप लोगों को जितना हो सके उतने आसान भाषा में बताने की कोशिश किया। बाय द वे हाँ, लीनियर फंक्शन को आप अपनी मर्जी से ही बना सकते हैं क्यूबिक बीजियर की हेल्प से। हम इसे करेंगे, फुल फ्लेज वीडियो में कवर करेंगे, परेशान मत हो। आप लोग कमेंट तो करो, है ना। मैं css animation इतना ज्यादा डिटेल में इसलिए नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है लोगों को थोड़ा बहुत आता है, तो जो बाकी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उन पर ज्यादा अपन फोकस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक सब कुछ ठीक है। अब एक और टॉपिक देख लेते हैं जल्दी बिना किसी देरी के, उसका नाम है आफ्टर बिफोर। तो चलो वो भी देख लेते हैं। ऑल राइट, तो अब आफ्टर बिफोर देखते हैं, ध्यान से समझते हैं आफ्टर बिफोर होता क्या है। सबसे पहले मैंने यहाँ जाके एक एच वन बनाया है जिसके अंदर मैंने लिख दिया हेलो गाइस। यहाँ पे आपको हेलो गाइस दिखाई दे रहा होगा, हेलो गाइस लिखा हुआ दिखाई दे रहा है आपको स्क्रीन पे, कोई परेशानी नहीं है, है ना। बढ़िया। यहाँ जाके मैंने थोड़ा सा अपने एच वन का फॉन्ट साइज भी बढ़ा के कर दिया, मान लेते हैं पचास पिक्सल, और फॉन्ट वेट कर दिया छः सौ। ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। अब आफ्टर बिफोर का मतलब समझो क्या होता है। सुनो, हम लोग html यूज करते हैं दोस्तों कंटेंट डालने के लिए। मतलब, मतलब अगर मुझे कोई टेक्स्ट लिखना है तो मैं html से डालूंगा, मुझे कोई डिव बनाना है तो मैं html से बनाऊंगा, मुझे कोई ऑडियो या वीडियो डालनी है तो मैं यहां से करता हूं। css काम आता है चीजों को स्टाइल करने में, लेकिन क्या हम css की मदद से कंटेंट डाल सकते हैं वेबसाइट में? और जवाब है नहीं। नहीं मतलब आफ्टर बिफोर से पहले तक नहीं, आफ्टर बिफोर के बाद तो हाँ। आफ्टर बिफोर से क्या होता है, आप css की हेल्प से कंटेंट डाल सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना ये जो कंटेंट होगा ये एक वर्चुअल कंटेंट होगा, ये एक छलावा माया है। बताता हूं कैसे। यहां जाके मैं क्या कह रहा हूं, मैंने यहां पे हेलो गाइस लिखा हुआ है, यहां पे आपको हेलो गाइस दिख रहा है। मैंने यहां पे क्या कहा, आफ्टर बिफोर होते हैं दोस्तों सूडो सेलेक्टर्स, प्स्यूडो।
स्यूडो सिलेक्टर। स्यूडो सिलेक्टर्स मतलब कि आप उनको कुछ इस तरीके से लिखते हैं और आफ्टर बिफोर आप कुछ इस तरीके से लिखते हैं, यानी कि आपने लिखा लेट सपोज एच वन, तो आप एच वन के आफ्टर में एक एलिमेंट बनाना चाहते हैं, तो मैंने लिखा एच वन के अंदर आफ्टर है। आफ्टर की मदद से अब आप चीजें लिखते हैं, लेकिन आप ऐसा समझ लीजिए कि जब आप आफ्टर या बिफोर का यूज करेंगे आपको हमेशा एक प्रॉपर्टी देना जरूरी है, उसका नाम है कंटेंट। क्या नाम है भैया? कंटेंट। क्या क्या फिर से बता, कंटेंट। अच्छा ठीक है, दिखा दो कैसे करते हैं यूज। मैंने लिखा यहाँ पर दोस्तों कंटेंट, और कंटेंट लिखने के बाद मैंने यहाँ जाके कहा डबल कोट के अंदर या सिंगल कोट के अंदर लाइक कर दो, तो आपको यहाँ पे लिखा है दिखाई देगा हेलो गाइज लाइक कर दो। अच्छा ठीक है भैया, भैया भैया एक मिनट फिर से बताना जरा, देखो ना आ जाओ। एच वन के आप अगर आफ्टर में एक एलिमेंट बनाते हैं, आपने ओपन करा, कंटेंट देना जरूरी है, इसके बिना काम ही नहीं करेगा, और कंटेंट के बिना काम नहीं करेगा, तो हमने कंटेंट बनाया और इसके अंदर मैंने स्पेस छोड़ के लाइक कर दो गाइस। और तुम लोग नहीं करते हो भाई, मजाक से हटके तुम लोग वीडियो देखते हो, तारीफ करते हो, कमेंट करके चले जाते हो, भूल जाते हो लाइक करना। मजाक से हटके भाई प्लीज इस वीडियो में लाइक करो ताकि भाई थोड़ा मोटिवेशन मिले यार आगे आपके लिए वीडियो बनाने का। हेलो गाइस लाइक कर दो प्लीज। अच्छा भैया बिफोर क्या करता है? बिफोर भी ऐसे कुछ करता है, तो मैंने कहा एच वन के मैं बनाना चाहता हूँ बिफोर में एक एलिमेंट, और बिफोर में मैं क्या लिखूंगा? कंटेंट। क्या कंटेंट इसमें भी देना जरूरी है? और क्या, सब्सक्राइब, तो यहां पर आपको दिखेगा सब्सक्राइब हेलो गाइज लाइक कर दो। और ध्यान से देखोगे अगर तो मैं हेलो गाइज को सिलेक्ट कर पा रहा हूं, पर क्या मैं लाइक को सिलेक्ट कर पा रहा हूं? क्या मैं सब्सक्राइब को सिलेक्ट कर पा रहा हूं? नहीं। अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करके भी देखूं ना दोस्तों, तो आप अगर देख पाएंगे तो यहां पर आपके पास एच वन बना हुआ है और एच वन के अंदर आपने सिर्फ हेलो गाइज लिखा था, बिफोर अलग बना हुआ है और आफ्टर अलग बना हुआ है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? ये रियल एलिमेंट्स है ही नहीं, ये वर्चुअल एलिमेंट्स है, छलावा है, और आप इनको अपने हिसाब से एडिट भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ जाके कहा लाइक कर दो का मैंने कर दिया करल, कलर, करल क्या होता है, कलर होता है, सॉरी रॉयल ब्लू। मैंने सब्सक्राइब का कलर कर दिया है, मान लेते हैं रेड, तो रेड कलर का दिखने लगेगा। मैंने यहाँ जाके इसका फॉन्ट साइज कर दिया बीस पिक्सल, ये थोड़ा सा छोटा हो जाएगा। और लाइक कर दो का भी मैंने फॉन्ट साइज कर दिया, मान लेते हैं बीस पिक्सल, तो ये भी थोड़ा सा छोटा हो जाएगा। मैंने यहाँ जाके क्या कहा, एक काम करते हैं, कलर नहीं देते, मैंने कहा बैकग्राउंड कलर, और मैंने यहाँ जाके इसको भी कहा बैकग्राउंड कलर, ठीक है, कुछ ऐसा दिखाई देने लगेगा। और यहाँ पर आपने हल्की हल्की सी इन दोनों को पैडिंग दे देना, लाइक पाँच पिक्सल और दस पिक्सल, और बॉर्डर रेडियस दे देना पाँच पिक्सल की। तो एज यू कैन सी ये दोनों कुछ ऐसे दिखाई देने लगेंगे। आई होप आपको ये समझ आ रहा है किस तरीके से हो रहा है ना। तो आफ्टर बिफोर से आप ये कर सकते हैं दोस्तों, और आफ्टर बिफोर से आप बहुत प्यारे प्यारे animations भी बना सकते हैं। I highly request you all.
आफ्टर बिफोर मैंने इस वीडियो में बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ाया हुआ है, लेकिन काफ़ी पुरानी वीडियो हो चुकी है। अगर आप कहेंगे css animation और आफ्टर बिफोर की एक कंप्लीट क्लास होनी चाहिए तो बिल्कुल आपके लिए लेके आएंगे, ठीक है जी। चलिए अब हमें क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने हैं जो बिल्कुल एकदम मैमथ के समान बहुत बड़े-बड़े हैं, जिसमें सबसे पहला टॉपिक है दोस्तों gsap। तो चलिए फिर gsap पढ़ना स्टार्ट करते हैं, तब तक एक बार ये भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। जिस पल का हमें बहुत सदियों से इंतजार था वो पल आ चुका है दोस्तों। अब हम पढ़ने वाले हैं gsap, ठीक है। css animation थोड़ा बहुत आपको समझ आया होगा और अब हम पढ़ने वाले हैं gsap। Obviously gsap green sock animation platform एक javascript लाइब्रेरी है जो कि आपको मूविंग animations प्रोवाइड करती है। अच्छा भैया कुछ समझ नहीं आया, अच्छे समझाता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। देखो जब भी हम बात करते हैं दोस्तों लाइब्रेरी की, जैसे कि हो गया gsap। अब gsap एक लाइब्रेरी है। लाइब्रेरी का मतलब है कि ये एक कह सकते हो javascript की लाइब्रेरी है जो कि आपको कह सकते हैं हम लोग कि मूविंग animation, जैसे कि कोई एलिमेंट यहाँ से वहां की तरफ जा रहा है या कोई एलिमेंट मूव हो रहा है या कुछ भी हो, वो वाला फीचर प्रोवाइड करने में हमारी हेल्प करती है। लाइब्रेरीज बेसिकली आपको कोई एक स्पेसिफिक स्पेशलिटी देने में हेल्प करती है। जैसे कि हम बात करते हैं अगर gsap की, तो gsap के अंदर ना हम लोगों को मूविंग animation वाली चीजें मिलती हैं। स्क्रॉल ट्रिगर आपको स्क्रॉलिंग बेस्ड animation करने में हेल्प करता है। लाइक मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ और animation हो रहा है मूविंग वाला, तो हम स्क्रॉल ट्रिगर का यूज करते हैं। हम लोकोमोटिव जेएस का यूज करते हैं हमारी वेबसाइट के अंदर स्मूथनेस, smooth स्क्रॉलिंग को प्रोवाइड करने में, तो ये एक स्पेशलिटी हो गई। लेनिस भी उसी तरीके का काम करता है और ज्यादा बढ़िया वे में करता है। स्वाइपर जेएस क्या करता है? स्वाइपर जेएस और कह सकते हैं कि आपकी वेबसाइट के अंदर स्लाइडर, स्वाइपर जो होते हैं, जो आपने देखा होगा, जैसे कि मैं किसी एलिमेंट को पकड़ के इधर से उधर स्वाइप कर पा रहा हूँ, वैसी चीजें देने में हेल्प करती हैं। और react के अंदर animations के लिए हम तो ऑब्वियसली फ्रेमर मोशन करने ही वाले हैं। तो लाइब्रेरी मतलब कोई एक स्पेसिफिक फीचर प्रोवाइड करती है, जैसे कि हो गया gsap। अब हम लोग gsap का यूज कैसे करते हैं, बात सुनो। सबसे पहले क्योंकि gsap एक javascript की लाइब्रेरी है, तो हमको यहाँ पर जाके javascript के फाइल की जरूरत पड़ने वाली है। तो हम लोग यहाँ जाके क्या करते हैं, हम लोग यहाँ जाके एक स्क्रिप्ट फाइल बना लेते हैं स्क्रिप्ट डॉट जे एस करके, और यहाँ जाके मैंने उसको ओपन कर लिया है, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास अब तीन फाइल्स हो चुकी हैं दोस्तों, html, css और javascript। That's it. अब javascript के अंदर हम अपना काम करने वाले हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे जरूरी यह है कि javascript के अंदर हम जब animation करें तो gsap को हम या तो इंस्टॉल करें या तो उसकी सीडीएन लगाएं। अच्छा, तो हम npm i करके इंस्टॉल भी कर सकते हैं, जैसे कि हम react में कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो सीडीएन की हेल्प से भी काम कर सकते हैं। सीडीएन क्या होता है भैया? सीडीएन यानी कि कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, ये उसका फुल फॉर्म होता है। बेसिकली होता क्या है ना कि जिसने gsap को बनाया, जो gsap का क्रिएटर है, उसने क्या करा, gsap का पूरा जो code है वो लिख के क्लाउड पे अपलोड कर लिया। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों को अगर gsap का यूज करना है तो हम क्लाउड से हमारी वेबसाइट के बीच में कनेक्शन बनाते हैं, जिसको हम यूज करते हैं सीडीएन की हेल्प से। अच्छा कैसे, थोड़ा और अच्छे समझाओ। ऐसा समझ के चल लीजिए भाइयों कि मान लेते हैं कि आप लोगों को नहाना है, ठीक है, ये एग्जाम्पल पहले ही बता चुका हूँ लेकिन फिर भी समझो, आप लोगों को नहाना है तो नहाने के लिए जो पानी की टंकी है वो रखिए घर की छत पे।
अब आप लोगों को अगर नहाना है तो आप कितना अच्छा है, आप जाएंगे छत पे, टंकी उठा के लाएंगे और नीचे लाएंगे और उसमें डुबक के नहा लेंगे। ऐसा तो नहीं करेंगे ना। आप क्या करेंगे, आप अपने घर के ऊपर जो टंकी है उससे लेके तो अपने बाथरूम तक कनेक्शन बनाएंगे नल का, और जब भी आपको पानी चाहिए आप नल चालू करेंगे, पानी आ जाएगा, नहा लिया, बंद कर दो नल, पानी चला गया। समझ आ रही है मेरी बात? यही करते हैं हम लोग यहाँ पे। तो हम लोगों को gsap की सीडीएन अगर चाहिए तो हम सर्च करते हैं गूगल पर gsap सीडीएन, और यहाँ जाके आपको प्लीज गूगल पर सर्च करना है, क्योंकि क्या होता है कई बार सर्च रिजल्ट ऊपर नीचे हो जाते हैं अगर आप कोई और सर्च इंजन यूज करते हैं तो। मैंने यहाँ पे गूगल पर सर्च किया है gsap और मैं पहली वाली वेबसाइट पर जाऊंगा, स्क्रॉल करूंगा और ये जो ऑरेंज कलर में लिखी हुई है ये है आपकी gsap की सीडीएन। ठीक है, ठीक है भैया, ये जो ऑरेंज वाली है ये हमारी gsap की सीडीएन है, बाकी नहीं है हमारे काम की, अभी नहीं है काम की, बाद में देखेंगे। ठीक है, मैंने यहाँ जाके क्या करा, कॉपी कर लिया इसका स्क्रिप्ट टैग, और ध्यान से, ध्यान से एक रूल है, ध्यान से सुनना, हमेशा अपनी javascript फाइल के जस्ट ऊपर ही हम उसको करेंगे पेस्ट। क्या जरूरी है भैया? हाँ जरूरी है। क्या मैं स्क्रिप्ट के नीचे कर दूंगा तो नहीं होगा काम, यार गलतियां हो जाएंगी, इसलिए याद से स्क्रिप्ट के जस्ट ऊपर ही उसको पेस्ट करना जरूरी है। और आप अगर चाहें तो चेक भी करके देख सकते हैं, आप जाके लिखिए console dot log G S A P, तो आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट के अंदर कंसोल खोलने पे यहाँ पर आपको कुछ तो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर एरर नहीं आई है। अगर मैं ये सीडीएन नहीं लगाता तो यहाँ पर मुझे मिलती एरर। अगर ये मैं सीडीएन लगाता लेकिन इसके जस्ट नीचे लगा देता, मतलब, मतलब इसके मैं जस्ट नीचे लगा देता स्क्रिप्ट डॉट जे एस के, तो भी मिलती मुझे एरर। तो हमें हमेशा की तरह gsap को स्क्रिप्ट के जस्ट ऊपर लगाना है। अब हम लिखना चालू करते हैं gsap का code. ठीक है, ये तो मैंने सिर्फ एग्जाम्पल के लिए बताया था चेक करने के लिए। अब हम लिखते हैं gsap का code. अब gsap के अंदर code लिखने के लिए दोस्तों एक चीज समझो ध्यान से, ये हमने पहले समझा था कि animation आप क्या होता है, कैसे करते हैं, सब कुछ अपन ने अभी अच्छी तरीके से समझा था। ठीक है, अब मेरी बात समझो ध्यान से। ये मेरा बॉक्स है और मैं बॉक्स को यहाँ से लेके यहाँ तक अगर एनिमेट करना चाहता हूँ, तो अब जब animation मैं कर रहा हूँ ना, तो मेरे पास animation करने के लिए ये पता है मुझे कि एक इनिशियल पोजीशन होती है, एक फाइनल पोजीशन होती है। gsap के अंदर भी सेम होता है कि इनिशियल पोजीशन होती है, एक फाइनल पोजीशन होती है, लेकिन आपको बताना पड़ता है कि आपके animation की डायरेक्शन क्या होने वाली है। मतलब, मतलब या तो ये इनिशियल टू फाइनल जाने वाला है या तो ये फाइनल टू इनिशियल जाने वाला है। कैसे भैया समझाओ थोड़ा अच्छे से, बता रहा हूं। या तो ये हो सकता है कि आपका एलिमेंट यहां पर बैठा हुआ है, हो सकता है अपनी इनिशियल पोजीशन से चल के फाइनल पोजीशन की तरफ चले जाए, या फिर ये हो सकता है कि फाइनल पोजीशन पे ऑलरेडी बैठा हुआ है, मतलब ये यहां पर ऑलरेडी बैठा हुआ है। जब मैं वेबसाइट को चलाऊं, रिलोड करूं, तो मेरा एलिमेंट, एलिमेंट जो है यहां से लेके अपनी इनिशियल पोजीशन पर आ जाएगा। समझ नहीं आया ना? कोई बात नहीं, अपन जब code देखेंगे तो आ जाएगा समझ में, बस अभी कॉन्सेप्ट था। ठीक है, सुनो, gsap का animation लिखने के लिए आपको सबसे जरूरी और इंपॉर्टेंट चीज है वो है gsap। तो आप gsap लिखेंगे, gsap लिख के जैसे आप डॉट दबाएंगे ना तो हमारा वीएस code थोड़ा सा वर्ड तो कुछ और आ रहा है मेरे मुंह में, लेकिन होशियार है मान के चल सकते हैं, ओवर स्मार्ट है, तो ये कुछ भी लिख के दे देगा, आपको हटाना है। आपको लिखना है G S A P G SAP dot लगाना है और वापस लेके फिर से डॉट लगाना है। gsap डॉट ऐसे ही लिखेगा, प्लीज मुझ पे भरोसा कर लो प्लीज। मैंने लिखा gsap डॉट और gsap डॉट लिखने के बाद अब हमको करना क्या है, हमको यहाँ पर दो मेथड्स हैं, एक होता है gsap डॉट टू जिसमें एलिमेंट इनिशियल टू फाइनल जाता है, एक होता है gsap डॉट फ्रॉम जिसमें एलिमेंट फाइनल टू इनिशियल आता है। आ जाएगा समझ में, परेशान मत हो। मैंने क्या कहा, मैंने कहा gsap डॉट टू, अब मैंने लगा यहाँ पर ब्रैकेट्स। अगर आपको ज़्यादा javascript नहीं भी आती तो भी आपको ज़्यादातर चीज़ें समझ आने वाली है, ठीक है। तो मैंने लिखा यहाँ पर gsap डॉट टू, इन ब्रैकेट्स के अंदर ना मैं पास करता हूँ सबसे पहली चीज़ किस एलिमेंट को आप एनिमेट करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया हैशटैग बॉक्स। तो भैया नाम ऐसे ही दे सकते हैं क्या अपन इस तरीके से? हाँ बिल्कुल, क्वेरी सिलेक्टर वगैरह नहीं लगाना, कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट लिख सकते हैं। देखो कैसे, मुझे अगर मान लेते हैं बॉक्स को एनिमेट करना था तो मैंने बॉक्स लिख दिया, अगर मुझे एच वन को एनिमेट करना होता तो एच वन लिख देता। भैया हैशटैग एच वन नहीं, हैशटैग तो आईडी के लिए होता है ना यार। अच्छा क्लास देनी है तो क्लास कुछ इस तरीके से दे देते हैं। अच्छा अगर भैया मुझे नैव नाम के डिव के अंदर एच टू को एलिमेंट करना है, एनिमेट करना है, तो ऐसे लिख सकते हैं। समझ आया क्या? तो हमारे पास यहाँ पर अभी बॉक्स है तो मैंने लिख दिया बॉक्स और कॉमा लगा के आप ओपन करते हैं दोस्तों ऑब्जेक्ट। अब इसके अंदर मैं लिखूंगा अपने animation के अंदर जो भी मैं करना चाहता हूं वो। तो देखो कितना आसान है, आपने सीडीएन लगा ली, CDN is the key, CDN से दरवाजे खुल जाएंगे animations के। तो मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर, ये मेरे हाथ दिख रहे होंगे आपको, अब दिख रहे हैं शायद, मेरा हाथ यहाँ के टकरा जाएगा ना तो माइक की केबल निकल जाएगी। हाथ जोड़कर मैं आपसे विनती कर रहा हूँ मोदी जी के स्टाइल में ऐसे वाले हाथ जोड़कर कि प्लीज सीडीएन सही लगा लेना। एक्सपीरियंस है इसीलिए बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोग गलत सीडीएन लगा लेते हैं यार भाई, ऊपर नीचे इधर उधर लगा देते हैं और फिर कहते हैं भैया code नहीं चल रहा, भैया सही लिखा है, भैया आपकी तरह लिखा है फिर भी नहीं चल रहा। मेरी तरह लिखा हुआ होता तो मेरा तो चल रहा है, आपका क्यों नहीं चल रहा? गलती करिए ना, गलती मानो, ठीक है। चलो बात सुनाओ, सीडीएन लगा लोगे पक्का, भगवान कसम, ठीक है। तो यहाँ जाके अब करना क्या है, ध्यान से सुनो। मैंने यहाँ जाके लिखा जी साहब, डॉट लगाया, डॉट लगा के टू, मुझे यहाँ देना है मेरे एलिमेंट का नाम, मैंने दे दिया बॉक्स और कॉमा लगा के मैंने ओपन कर लिए ब्रैकेट्स। अब जब मैंने यहाँ पर जाके ब्रैकेट्स को ओपन करा है तो यहाँ जाके अब मुझे लिखना है जी साहब का code, जो भी मैं animation के अंदर लिखना चाहता हूँ। तो जैसे मैंने कहा इसको, इसके अंदर आप चाहें तो कोई css की प्रॉपर्टीज भी लिख सकते हैं या फिर आप चाहें तो कोई gsap स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज, जैसे कि मैंने लिखा एक्स, एक्स, एक बार एक्स, और मैंने एक्स लिखने के बाद मैंने यहाँ जाके दे दिया एक्स पर चले जाओ 300 पे, तो ये एक्स एक्सेस पे 300 पिक्सल मूव हो जाएगा। तो देखेंगे अगर हम, तो ये मूव हो गया, ठीक है भैया, इतनी जल्दी हो गया मूव। हाँ क्या करा आपने, क्या करा, मैंने एलिमेंट का नाम लिखा था और कॉमा लगा के मैंने ओपन करा था एक ऑब्जेक्ट, मैंने कहा एक्स से चले जाओ आप, मान लेते हैं 1000, तो ये चला जाएगा, ठीक है भैया, बहुत जल्दी चला जाता है। हाँ यार बहुत जल्दी तो चला जाता है यार, ये तो दिक्कत है यार। 1300 कर दें तो, तो चला जाएगा, लेकिन बहुत जल्दी चला जाता है। अगर आप यहाँ पे और कोई प्रॉपर्टी देना चाहते हैं तो कॉमा लगाइए और अगली प्रॉपर्टी दे दीजिए, जैसे कि मैंने दे दी है ड्यूरेशन, और ड्यूरेशन मैंने दे दी 2 सेकंड की। तो अभी हम पढ़ के आ रहे हैं ड्यूरेशन क्या होता है, तो ये देखो 2 सेकंड का समय लेगा और ये चला जाएगा। आप अगर थोड़ी देर बाद शुरू करवाना चाहते हैं animation तो आप दे दीजिए डिले।
चल गया और बैठ गया वो जाके, अब कहीं नहीं जाने वाला, वो बैठा हुआ अपनी जगह पे। क्या समझ आ रहा है आप लोगों को? अब वो बैठ गया वहां पे, रीलोड करके देख लो, एक सेकंड रुका और फिर उसके बाद चलना चालू कर दिया। आया समझ में क्या हुआ? तो इस तरीके से आप gsap के अंदर चीजें लिखते हैं और बहुत आसान होता है। जैसे कि मैंने नॉर्मल एक बॉक्स बनाया था भाइयों, आप चाहें तो बॉक्स बना सकते हैं, आप चाहें तो कोई और डिप भी दे सकते हैं। मैंने यहाँ जाके बॉक्स को कलर दे दिया, मान लेते हैं अभी के लिए येलो, कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है मेरा बॉक्स। अगर मुझे इसको एनिमेट करना है तो मैं लिखूंगा gsap डॉट टू, मैंने लिखा हैशटैग बॉक्स और मैंने कॉमा लगा के क्या कहा, मैंने यहाँ जाके कहा कि बड़े भाई आप एक्सेस से चले जाओ, मान लेते हैं पंद्रह सौ, नहीं, नहीं, तेरह सौ पिक्सल पे, और आप चले जाओ, आप ड्यूरेशन ले लेना दो सेकंड की और डिले ले लेना एक सेकंड का। और हाँ, एक और ज़रूरी चीज़, अभी तो ये चल जाएगा बहुत बढ़िया तरीके से, कोई परेशानी नहीं है। अगर मैं यहाँ पर कोई css प्रॉपर्टी देना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक प्रॉपर्टी लिखी है css के अंदर बैकग्राउंड कलर, अगर मैं बैकग्राउंड कलर जैसी प्रॉपर्टीज देना चाहता हूँ तो बैकग्राउंड कलर जब हम लिखते हैं तो ये दो वर्ड्स हैं और बीच में डैश आता है, यहाँ पर हम डैश नहीं लिख सकते भैया, तो हमें यहाँ पर चीज़ें लिखनी पड़ेंगी कैमल केस में। जैसे कि मैंने लिखा बैकग्राउंड और डैश लगा के मैंने कहा कलर, तो हम यहाँ पे डैश नहीं लगा सकते। जब आप बैकग्राउंड कलर लिखेंगे तो आप बैकग्राउंड कलर में ये जो डैश के बाद वाला लेटर है ना उसको कैपिटल कर देंगे। तो मैंने बैकग्राउंड कलर कुछ ऐसे लिख दिया और बैकग्राउंड कलर की वैल्यू अगर मैं रेड दूंगा तो रेड तो एक स्ट्रिंग है, तो यहाँ जाके मैंने डबल कोड में रेड दे दिया है या सिंगल कोड में रेड दे दिया है। तो अगर हम देखेंगे तो ये चल गया। अच्छा, तो भैया अगर मुझे यहाँ पर जाके इसको रोटेट करना है तो क्या मैं कर सकता हूँ? हाँ बिल्कुल, मैंने दे दिया रोटेट 360, रोटेट होता हुआ जाएगा। अच्छा भैया मुझे इसका क्या करना है, मुझे यहाँ जाके इसका बॉर्डर रेडियस चेंज करना है, तो मैंने लिखा बॉर्डर रेडियस, ध्यान से देखो मैंने कैसे लिखा है कैमल केस में, और बॉर्डर रेडियस मैंने दे दिया मान लेते हैं 50%। तो क्या होगा भैया, पहुंचते पहुंचते बेचारा सर्कल बन जाएगा। आया समझ में क्या हुआ? अगर आपको स्केल देना है तो आप सिंपली लिखिए स्केल, मैंने दे दिया स्केल की वैल्यू 0.5, थोड़ा छोटा भी हो जाएगा। आया समझ में क्या हुआ? तो ये आपने हल्का फुल्का gsap का code लिखा है दोस्तों, कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल है नहीं इसमें। लेकिन अगर आप यहाँ पर जाके लेट सपोज कि अभी तो क्या हो रहा है, ये इनिशियल टू फाइनल जा रहा है, क्या आपको ये समझ आ रहा है? अगर वही चीज में अगर gsap डॉट फ्रॉम के अंदर लिखता तो यहाँ जाके क्या होता, फाइनल टू इनिशियल आता, और कुछ अलग नहीं है। फिर से बताओ भैया, फाइनल टू इनिशियल आ रहा है, बस कोई अंतर नहीं है भैया। तो फ्रॉम कहाँ काम आएगा? फ्रॉम बहुत काम आएगा यार भाई। क्यों? क्योंकि आप क्या करते हैं ना, जैसे मान लेते हैं आपको एक वेबसाइट का इंटरफेस बनाना है, आपको वेबसाइट का यूआई बनाना है, तो आप क्या करते हैं पूरा यूआई बना लेते हैं। और आप कई बार क्या करते हैं, जैसे मैं रीलोड करूं तो मेरा एलिमेंट यहां से चलता हुआ अपनी जगह पे आ जाए, या यहां से चलता हुआ अपनी जगह पे आ जाए, या फिर कोई डिव रोटेट होता हुआ अपनी जगह पे आ जाए, तो आप पोजीशन पहले ही css में सेट कर देते हैं। अब आप उनकी पोजीशन थोड़ी बिगाड़ोगे तो आप फ्रॉम लगाओगे तो एलिमेंट ऑलरेडी ये जो प्रॉपर्टीज मैं दे रहा हूं इनको अपने अंदर लेके बैठ जाएगा और धीरे धीरे इनको छोड़ता हुआ अपनी डिफॉल्ट पोजीशन पर आ जाएगा। समझ आ रही है मेरी बात? तो यहां पर क्या होगा, ये ऑलरेडी यहाँ पर बैठ गया और वहां से चलता हुआ फिर यहाँ आ गया। मतलब ये अगर मैंने डिले बढ़ा दिया तो ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। ऑलरेडी ये एक्स पर तेरह सौ और कलर रेड के साथ बॉर्डर रेडियस फिफ्टी परसेंट के साथ बैठ गया और फिर चलता हुआ अपनी जगह पे आ गया। आया समझ में क्या हुआ? ये करते हैं हम gsap के हेल्प से। अच्छा, और क्या क्या कर सकते हैं भैया? बहुत कुछ कर सकते हैं, करके बता दो, करके बता देता हूँ। मैंने यहाँ जाके क्या कहा, मैंने यहाँ जाके कहा मेरे पास एक एच वन है, हर्ष, आकर्ष, वेदांत, एरियन। तो यहाँ पर आपके पास चार एलिमेंट्स हैं, चारों एच वन है क्या? हाँ, चारों एच वन है। अगर मैं इनको एनिमेट करना चाहता हूँ तो कैसे करूंगा, देखो ध्यान से। मैंने लिखा gsap डॉट फ्रॉम, मैंने लिख दिया एच वन, तो क्या सारे एच वन एक बार में टारगेट हो जाएंगे? और क्या बढ़िया है भैया ये तो, हाँ यार बढ़िया तो है। वाई से अगर मैं लेके आता हूँ इनको पचास से, वाई समझ रहे हो, वाई से, तो ये सारे वाई से उठते हुए दिख रहे हैं मुझे। क्या यहाँ तक समझ आ रहा है? अगर मैंने यहाँ जाके कहा ड्यूरेशन लेना आप लोग भाई एक सेकेंड का, थोड़ा स्लो स्लो आ रहे हैं। मैंने यहाँ जाके कहा कि एक काम करता हूं मैं ओपेसिटी दे देता हूं जीरो, तो समझो क्या होगा, ओपेसिटी जीरो नहीं हो जाएगी, ओपेसिटी जीरो ऑलरेडी हो चुकी होगी, जीरो से वन की तरफ आएगी, कुछ इस तरीके से। अगर मैंने हल्का सा यहां पर जाके दे दिया डिले एक सेकेंड का, कुछ इस तरीके से आ रहा है। क्या यहां तक समझ आ रहा है? और अगर मैं यहां जाके एक और प्रॉपर्टी, जो मैं नई प्रॉपर्टी बता रहा हूं जो अभी तक आपने नहीं देखी है, उसका नाम है स्टैगर। क्या नाम है दोस्तों? स्टैगर। स्टैगर से क्या होता है ना, स्टैगर से आपके एलिमेंट्स एक एक करके चलेंगे। तो मैंने दे दिया वन अगर, तो हर एलिमेंट एक एक सेकंड का टाइम लेगा। जैसे कि सारे एच वन एक साथ आ रहे थे ना, अब एक एक कर कराएंगे। तो देखो क्या होगा, पहले हर्ष आया, फिर आकर्ष आ गया, फिर वेदांत आ गया और फिर लास्ट में आर्यन आ गया। अगर मैंने यहाँ जाके दे दिया टाइम जीरो पॉइंट फाइव का, हर्ष, आकर्ष, वेदांत, आर्यन, जीरो पॉइंट थ्री का दे दे तो या जीरो पॉइंट टू का, ये बढ़िया लग रहा है यार। आ रहा है समझ में क्या हो रहा है? इस तरीके से आप काम कर सकते हैं gsap के अंदर। यहाँ तक समझ आ रहा है ना? ठीक है। और यहाँ जाके आप लोग लेट सपोज मैंने यहाँ जाके एक डिव बना दिया जिसका नाम मैंने रखा है, मान लेते हैं सर्कल, और यहाँ जाके मैंने सर्कल को बॉर्डर रेडियस दे दिया, मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट का, और मैंने कलर दे दिया, मान लेते हैं रॉयल ब्लू। तो यहाँ जाके कुछ ऐसा दिखाई देने लगेगा, माफ़ी चाहूँगा लेकिन ठीक है, यहाँ तक कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। अगर मैं यहाँ पे इसको एनिमेट करना चाहता हूँ तो कितना आसान है, आप लिखेंगे gsap dot two, gsap dot two के अंदर मैंने यहाँ जाके कहा हैशटैग सर्कल, और यहाँ जाके मैंने कहा कि बड़े भाई आप एक्स से चले जाओ, मान लेते हैं बारह सौ, चले जाओगे क्या? चले जाओगे, तो चौदह सौ कर देते हैं, ठीक है, चला गया। मैंने यहाँ पे कहा कि भाई एक काम और करो, आपका बॉर्डर रेडियस जो है वो कर दो आप, लेट सपोज टेन पिक्सल्स, कुछ ऐसा दिखने लगा। मैंने कहा कि ठीक है, चलता हुआ दिखना भी तो चाहिए मुझे, तो मैंने कहा ड्यूरेशन दे दी दो सेकंड की, या 2.5 भी दे सकते हैं। क्या भैया यहाँ पे अपने को जैसे मान लेते हैं मैंने यहाँ पे आपने कभी लिखा है यहाँ पे 400, इसके आगे पिक्सल नहीं लगाया, 2.5 लगा, इसके आगे नहीं लगाया और इसके आगे लगा दिया। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए भाइयों क्योंकि सबकी डिफॉल्ट वैल्यूज रहती हैं। जैसे कि मैंने यहाँ जाके कहा कि इसकी 1400, तो 1400 पिक्सल ऑलरेडी अंडरस्टैंडेबल है उसके लिए, 2.5 सेकंड्स उसके लिए अंडरस्टैंडेबल है। अगर आप स्पेसिफिकली कुछ देना चाहते हैं, जैसे कि अगर मेरे को चाहिए था मैं 10 दे देता तो ले लेता, लेकिन अगर मैं जाके कहता हूँ मान लेते हैं 10%, तो मुझे डबल कोट लगा के कहना पड़ेगा, क्योंकि इससे फ़ायदा ये होता है कि स्पेसिफिकली किसी यूनिट को देना चाहें तो आप दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे 10 पिक्सल दे दिया, ठीक है, और मैंने हल्का सा डिले दे दिया, मान लेते हैं 1 सेकेंड का। And as you can see, सही है, बढ़िया। आप चाहें तो इसको रोटेट भी कर सकते हैं, 360। आया समझ में क्या हुआ? बढ़िया है, ठीक है। आ, यहाँ पर जाएं तो आप यहाँ जाके बैकग्राउंड कलर भी चेंज कर सकते हैं। मैंने कर दिया मान लेते हैं रेड, और यहाँ जाके मैं इसका कलर रॉयल ब्लू नहीं सिर्फ ब्लू रख रहा हूँ। थोड़ा बहुत तो चलता है यार, देखो कलर रेड हो गया क्या? हाँ बिल्कुल। अगर सेम animation मैं बार बार करवाना चाहता हूँ तो मैं क्या कहूँगा, मैं यहाँ जाके कह दूंगा कॉमा लगा के रिपीट, और रिपीट की वैल्यू अगर मैं 1 दूंगा तो आप बताओ कितनी बार animation चलेगा? एक बार नहीं, दो बार। पूछो क्यों? एक बार तो चल ही रहा था डिफॉल्ट में, रिपीट आपने दे दिया 1 तो एक बार रिपीट हो जाएगा। क्या ये समझ आया? दो बार चला कि नहीं चला? ठीक है। अगर मुझे इसको भैया अनफाइनाइट इनफाइनाइट चलाना है तो आप माइनस वन दे दो, माइनस वन मतलब इनफाइनाइट, तो अब ये इनफाइनाइट चलता ही रहेगा कुछ इस तरीके से। चलो चलेगा, अब चलेगा, अब ये चलता ही रहेगा, ठीक है। लेकिन हम चाहते हैं भैया आगे जाओ टप्पा खा के वापस आ जाए तो ज़्यादा मजा आएगा। तो यहाँ जाके आप क्या कह सकते हैं, आप यहाँ जाके कह सकते हैं यो यो, एक प्रॉपर्टी है यो यो, तो यहाँ जाके हैशटैग ट्रू लिख देना, और यहाँ जाके अगर मैं देखूंगा तो ये जाएगा टप्पा खा के वापस आ जाएगा। आया समझ में क्या हो रहा है यहाँ तक? सच में आ रहा है क्या? बहुत बढ़िया आ रहा है अगर तो ठीक है जी। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप gsap के अंदर code लिखते हैं। अब gsap का एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है दोस्तों जिसका नाम है टाइमलाइन, तो वो भी समझ लेते हैं। टाइमलाइन समझना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम कर क्या रहे हैं, हमने यहाँ जाके मल्टीपल बॉक्सेस बना लिए। तो मैंने कहा बॉक्स 1 और मैंने लेट सपोज बॉक्स 2 और बॉक्स 3 बना लिए, और यहाँ जाके मैंने कहा है हैशटैग बॉक्स 1, कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। मैंने यहाँ जाके बैकग्राउंड कलर इसका कर दिया है क्राइमसन, मैंने यहाँ जाके बॉक्स टू इसको मैं दे देता हूँ रॉयल ब्लू क्योंकि ये रॉयल है थोड़ा सा, और मैं इसको दे देता हूँ लाइट सी ग्रीन। तो यहाँ पर अगर मैं देखूंगा तो मुझे तीन बॉक्सेस दिखने चाहिए थे, रीलोड करूंगा तो दिख रहे हैं, ठीक है। मैं इनकी बॉर्डर रेडियस जो है ना तीनों की पकड़ के कह देता हूँ टेन पिक्सल्स, कुछ ऐसे दिखाई देने लगेंगे। और साथ में मैंने यहाँ जाके कहा है इनको मार्जिन बॉटम, हाथ से लिख देते हैं मार्जिन बॉटम टेन पिक्सल्स। तो यहाँ पर जाके तीनों को मार्जिन बॉटम भी मिल जाएगी टेन पिक्सल्स की। तो अगर मैं देखूंगा तो ये कुछ ऐसे दिखाई देने लगेंगे। कोई इशू है क्या यहाँ तक? कोई इशू नहीं है। अब अगर मैं इसको मूव करवाना चाहता हूँ आगे की तरफ तो मैं क्या कहूँगा, मैं यहाँ जाके कहूँगा जी सैप डॉट टू, मैं पहले वाले बॉक्स को पकड़ूंगा बॉक्स वन, और मैं कॉमा लगा के कहूँगा एक्स पर चले जाओ आप भाई साहब बारह सौ पे, बहुत मज़ा आएगा, जाके देखो एक बार, चला जाएगा। मैं कह देता हूँ पंद्रह सौ पे चले जाओ, कॉमा लगा के मैंने कहा ड्यूरेशन मान लेते हैं मैंने दे दी टू पॉइंट फाइव सेकेंड्स की, और मैंने डिले दे दिया वन पॉइंट फाइव सेकेंड का। तो यहाँ जाके मैं देखूंगा अगर तो ये रुकेगा हल्का सा और फिर ये आगे की तरफ चला जाएगा। बढ़िया। अब मैं चाहता हूँ ये वाला बॉक्स भी आगे की तरफ जाए, तो मैं क्या करूँगा, इसको मैं चौदह सौ कर देता हूँ, ज़्यादा बेटर लगेगा, ठीक है। तो मैं अगले वाले बॉक्स को code कैसे लिखूंगा, मैं आगे लिख दूंगा इसके gsap dot two hashtag box two, X पर चले जाओ आप चौदह सौ, और साथ में आप तो आप रोटेट होते हुए भी जाना, आपको कोई नहीं रोक रहा, ठीक है। तो थ्री सिक्सटी रोटेट भी लिख दिया मैंने, तो देखो क्या होगा, ठीक है, ऑलरेडी चला गया भैया वो तो। हाँ, तो आपको इसको ड्यूरेशन वगैरह देनी पड़ेगी ना यार। मैंने ड्यूरेशन दे दी इसको भी टू पॉइंट फाइव और इसको भी डिले दे दिया मैंने वन पॉइंट फाइव का, तो दोनों भाई साथ में जाएंगे। चलो ठीक है, कुछ इस तरीके से। लेकिन मुझे चाहिए पहला वाला बॉक्स चले उसके बाद चले ये वाला। तो पहला वाला बॉक्स कितना समय ले रहा है, देखो डेढ़ सेकंड का डिले और ढाई सेकंड का ड्यूरेशन, तो डेढ़ और ढाई हो गया चार। तो मैंने यहाँ जाके इसको डिले दे दिया है चार सेकंड का। क्या यहाँ तक समझ आया? तो चार सेकंड बाद ये शुरू होगा। तो अगर हम देखेंगे पहला वाला बॉक्स पूरा चला गया, अच्छे से पहुंच गया वहां पे, फिर उसके बाद ये वाला बॉक्स चल के हुआ है। क्या यहाँ तक समझ आया? जो कि प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि हमें डिले कैलकुलेट नहीं करना। हम चाहते हैं कि सारी चीजें जो एसिंक्रोनसली, यानी कि ये अलग है इसको किसी से मतलब नहीं है, ये अलग है इसको किसी से मतलब नहीं, हम चाहते हैं ऑर्डर में चलें टाइमलाइन के थ्रू। तो वो कैसे करते हैं? तो आप लोग सिंपली जाके ऊपर दोस्तों वेर नाम कुछ भी रख सकते हैं, मैंने टीएल रख दिया, gsap डॉट टाइम लाइन बना सकते हैं कुछ इस तरीके से। टाइमलाइन ऐसे ही लिखते हैं बिना किसी कैमल केस के, नॉर्मल टाइमलाइन। और अब मैं gsap डॉट टू की जगह टीएल डॉट टू लिख दूंगा क्योंकि टाइमलाइन का नाम टीएल है, और यहाँ पे भी मैं टीएल डॉट टू लिख दूंगा। डिले हटाना चाहो तो हटा भी सकते हो। अब क्यों? क्योंकि टाइमलाइन हमारी चीजों को सिंक्रोनसली चलाने में हेल्प करता है। पहले ये क्या थे, पहले ये लोग एसिंक्रोनस थे। एसिंक्रोनस मतलब कोई अलग जा रहा है, कोई अलग जा रहा है, कोई अलग जा रहा है। अब सारे लोग सिंक में लाइन बाय लाइन, पहले एक जाएगा फिर दूसरा जाएगा फिर तीसरा जाएगा। क्या आप लोग मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो अब टाइमलाइन बनाने से पहला वाला code पहले चलेगा और दूसरा वाला code उसके बाद चलेगा, रूल है। तो अगर हम देखेंगे यहां पर जाके तो यहां पर हमको पहले ये चला गया, उसके बाद अगला बॉक्स चला।
आया समझ में? अगर मुझे तीसरे वाले के साथ भी सेम करना है तो मैं यहाँ जाके तीसरे वाले के साथ भी टी एल डॉट टू मैंने लिख दिया बॉक्स थ्री, मैंने कहा कि बड़े भाई आप एक्स पे चले जाओ, हज़ार नहीं आठ सौ, ज़्यादा आगे नहीं भेजना मुझे उसको। और मैं यहाँ जाके कहता हूँ कि आपकी ओपेसिटी नहीं, ओपेसिटी नहीं, स्केल कर देते हैं अपन 1.2, नहीं नहीं यार स्केल स्केल के साथ नहीं खेलते यार, है ना। रोटेट मैंने दे दिया इसको माइनस का 360, तो ये उल्टा घूमता हुआ आएगा। समझ रहे क्या कह रहा हूँ मैं? ठीक है, माइनस का 360 रोटेट दे दिया, ड्यूरेशन दे दिया मैंने इसको 2 सेकंड का, जितना देना दे दो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि टाइमलाइन के अंदर है, डिले विले नहीं दिया मैंने। तो देखो क्या होगा, पहले हमारा बड़ा भाई जाएगा, पहुँच जाएगा, पहुँच के खत लिखेगा, दूसरा भाई जाएगा, दूसरा भाई पहुँच जाएगा, फिर तीसरा भाई जाएगा। क्या यहाँ तक समझ आया क्या हुआ? क्लियर है क्या सभी लोगों को? आई होप क्लियर होगा। तो इस तरीके से आप gsap में टाइमलाइन बना के animation करते हैं। समझ आ रहा है क्या? अब भैया इसका रियल इंप्लीमेंटेशन कहाँ देखेंगे यार, हम इसको प्रैक्टिस करना, बहुत मजा आ रहा है पढ़ने में। तो यार दोस्तों देखो, देखो मतलब ये वाली जो सीरीज है gsap की, जिसमें बहुत ज्यादा डिटेल में gsap एक्सट्रीमली आसान वे में पढ़ाया है आपको। अगर आपको इंटरेस्ट है तो प्लीज जाके उस सीरीज को देख लो। अभी हम लोग gsap को इतना ही रख रहे हैं क्योंकि मुझे लगता है आपको बेसिक समझ आ गए होंगे, और ये रिवीजन सीरीज है यार पूरी, तो आपकी हर चीज़ों का रिवीजन होता ही रहेगा, ठीक है। लेकिन हाँ, इसके आगे हमें हमको पढ़ना है स्क्रॉल ट्रिगर, ठीक है भाइयों। तो अगर आप gsap डिटेल में पढ़ना चाहते हो, यहाँ तक समझ में आ गया, वेल एंड गुड, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी कवर कर दी हैं, लेकिन डिटेल में जाना चाहते हो तो सीरीज देख लो जाके, लेकिन इस वीडियो के बाद देख लेना तो ज़्यादा बेटर है। और अब हम जाते हैं स्क्रॉल ट्रिगर समझने की तरफ। चलें भाइयों, चलो लेट्स गो। तो gsap थोड़ा बहुत मैं उम्मीद कर रहा हूं आपको समझ आ चुका होगा। अब बारी है स्क्रॉल ट्रिगर पढ़ने की, ठीक है। मैं आपको जरूरत समझाता हूं स्क्रॉल ट्रिगर की क्या है, उसके बाद हम आगे बढ़ें। तो यहाँ जाके मैंने एक मान लेते हैं पेज बनाया 1, जिसके अंदर मेरे पास मान लेते हैं बॉक्स है, कुछ इस तरीके से, सही है, ठीक है। मैंने यहाँ जाके पेज 1 जैसी कॉपीज बना ली हैं, पेज 3, क्या यहाँ तक भी ठीक है? ठीक है, बढ़िया भैया, तीनों के अंदर बॉक्स है, ठीक है। यहाँ जाके मैंने क्या कहा, मैंने कहा मेरे पास जो पेज 1 है उसकी हाइट है 100%, उसकी width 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 100%, और बैकग्राउंड कलर मैं अभी के लिए थोड़ा सा अब अपनी थीम को अपन लाइट की तरफ लेके जा रहे हैं। प्लीज़ मेरे ऊपर चिल्लाना मत तुम लोग कमेंट में जाके कि भैया आपने ये क्या कर दिया, मेरा दिल दुख गया। ना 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 ना, ऐसा मत करना। बैकग्राउंड कलर मैंने दे दिया, मान लेते हैं लाइट ब्लू फिर से एक और बार, और मैंने यहाँ जाके फिर से एक और बार सेम चीज़ करी है जो यहाँ ऊपर करी थी, और यहाँ जाके मैंने फिर से इसके अंदर लाइट ब्लू कलर दे दिया। इस बार मैंने नाम लिखा पेज 3, ठीक है। इसका कलर मैं कर देता हूँ लेट सपोज हल्का सा डार्क, इतना चलेगा, चलेगा, इतना चलेगा, ठीक है। और यहाँ जाके लाइट ब्लू को भी थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ, कुछ इतना, और यहाँ जाके मैं थोड़ा सा इसको और ज़्यादा डार्क कर देता हूँ, तो ठीक है। तीन पेजेस हमारे बन के तैयार हो गए होंगे भाइयों। This is page 1, this is page 2, this is page 3। हमने बॉडी को जो पैडिंग दी थी वो भी हटा देते हैं, तो ज़्यादा बेटर तरीके से देखने लगेगा। This is page 1, page 2 and page 3। I hope आपको ये समझ आ रहा होगा थोड़ा बहुत एटलीस्ट। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। माफ़ी चाहूँगा कलर्स को थोड़ा सा ऐसा करने के लिए। लो यार तुम्हारे लिए मैं इसको डार्क कर देता हूँ, लो।
अब इससे ज़्यादा भाई अब क्या मांगोगे यार, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा ऐसा कर देता हूँ, डिफ्रेंशिएट हो जाए बस। Page one, page two, page three, तीन पेजेस हमारे पास यहाँ पे बनके तैयार हैं। तीनों के अंदर बॉक्स है, तो मैंने यहाँ जाके क्या कहा, बॉक्स जो है ना, हैशटैग बॉक्स, हाइट मैंने दे दी उसको, मान लेते हैं 300 पिक्सल की, विड्थ 300 पिक्सल की, पिक्सल, और बैकग्राउंड कलर मैंने दे दिया है क्रिम्सन, और बॉर्डर रेडियस मैंने दे दिया मान लेते हैं 10 पिक्सल्स की। एज यू कैन सी कुछ ऐसा दिखाई दे रहा होगा। हम हल्का सा यहाँ जाके पेज वन को पैडिंग नहीं डिस्प्ले फ्लेक्स दे देते हैं, अलाइन आइटम सेंटर दे देते हैं और जस्टिफाई कंटेंट भी सेंटर दे देते हैं। और यहाँ जाके अगर आप देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से तीन पेजेस बनके तैयार हैं। कोई परेशानी मुझे तो नहीं लगता यहाँ तक आप लोगों को होगी, अगर होगी तो मुझे पता है आप लोग मुझे बता देंगे कमेंट में जाके, ठीक है ना। तो ये आप तीन पेजेस यहाँ पर आपके बन के तैयार हैं। मैं थोड़ा सा कलर्स ठीक कर लेता हूँ यार इनके, मैं इसका कलर थोड़ा सा ग्रीन टाइप में कर देता हूँ, लो कोई दिक्कत थोड़ी है, चलेगा। तो this is page one, page two and page three. बढ़िया बढ़िया, जम नहीं रहा ना यार तो फिर मज़ा नहीं आएगा यार। देखो तीन पेजेस बन के तैयार है, अब ठीक है, अब थोड़ा सा बेटर दिखाई दे रहा है। अब मुझे करना क्या है, बात समझो ध्यान से भाइयों। मुझे यहाँ जाके बॉक्स को एनिमेट करना है। gsap की सीड ऑलरेडी लगी हुई है, तो चलिए कर लेते हैं पहले बॉक्स को एनिमेट। तो यहाँ जाके मैंने क्या लिखा, gsap डॉट टू, मैंने यहाँ जाके लिखा बॉक्स वन, कौन सा वाला बॉक्स वन, बॉक्स वन जैसा तो कोई है ही नहीं भैया। तो यहाँ जाके लिख दो पेज वन के अंदर का बॉक्स। अरे क्या हो रहा है ये, sorry sorry sorry, page one के अंदर का बॉक्स। और यहाँ जाके आपने लिख दिया, आपने कहा कॉमा लगा के कि एक्स नहीं, एक्स नहीं, स्केल मैंने दे दिया है ज़ीरो और रोटेट मैंने दे दिया है थ्री सिक्स ज़ीरो और मैंने यहाँ जाके ड्यूरेशन दे दिया है, ड्यूरेशन दो सेकंड का या एक सेकंड का ही दे देते हैं, ड्यूरेशन नहीं होता ड्यूरेशन होता है, I am sorry. और डिले दे देते हैं इसको एक सेकंड का। तो एज यू कैन सी ये छोटा हो रहा है, एक काम करते हैं छोटे से बड़ा करते हैं, मैंने लगा दिया फ्रॉम, तो ये छोटे से बड़ा होता हुआ हमको दिखाई दे रहा है, कोई परेशानी इसमें नहीं है, है ना। अब हमको करना क्या है, यही सेम animation अगर मुझे पेज टू के अंदर के बॉक्स के ऊपर लगाना है तो क्या होगा, पहला वाला तो बड़ा हो गया, ठीक है, क्या दूसरा वाला बड़ा हुआ? नहीं हुआ, हुआ है हमको दिखाई नहीं दिया है, कैसे भैया बताना जरा फिर से, दिखाता हूँ। देखो जब मैंने यहाँ पे रीलोड करा तो ये चलता हुआ दिख रहा है मुझे, देखो दोनों चल रहे हैं। तो दिक्कत यह है कि मैं पेज वन पे, क्योंकि ऑब्वियसली वेबसाइट खुलेगी तो पेज वन पे ही रहेंगे आप। अब पेज टू का animation ऑलरेडी चल जा रहा है, मैं चाहता हूं यूजर जब यहां पहुंचे तब animation चले, तो एक काम करो ना भैया डिले दे दो। लेकिन डिले से क्या काम हो पाएगा आपका, आप खुद समझो। आप वेबसाइट को कब स्क्रॉल करोगे या फिर आपका यूजर कब स्क्रॉल करेगा, आप इसको कैसे जज कर सकते हैं टाइम के बेसिस पे कि आपको क्या हो सकता है आपने लैंडिंग पेज इतना सुंदर बना दिया कि यूजर पांच मिनट तक लैंडिंग पेज ही देख रहा, ओ भाई साहब इतनी सुंदर, ऐसा कुछ हो सकता है मान लेते हैं। या फिर हो सकता है कि इतना गंदा बना दिया, तुरंत उसने स्क्रॉल मार दिया एक सेकंड के अंदर, तो आपको नहीं पता एग्जैक्ट टाइम उसका, क्या आप समझ पा रहे हैं? टाइमलाइन से कर सकते हैं क्या भैया? नहीं, टाइमलाइन से भी नहीं कर सकते, क्योंकि टाइमलाइन तो ऑर्डर में चलाने का काम करेगा ना यार, वो यहाँ से तो हो ही नहीं पाएगा कुछ। तो यहाँ पर काम में आता है दोस्तों scroll trigger. Scroll trigger basically GSAP का ही एक प्लगइन है। मतलब ऐसा समझ लो कि gsap जब उन्होंने बनाया ना, तो gsap एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी थी और उसके अंदर एडिशनल फीचर्स डालने के लिए उन्होंने क्या करा, उसके छोटे-छोटे प्लगइन्स बना दिए। जैसे कि वी एस code के अंदर नहीं यहाँ पे एक्सटेंशंस होते हैं, वैसे कुछ मिलता जुलता कि gsap ऑलरेडी इतना बड़ा हो गया था तो सारा code उसके साथ आ जाता तो वेबसाइट हमारी हमारी हैवी हो जाती। हमने क्या करा, gsap का एक अलग से प्लगइन आता है, कहाँ मिलेगा भैया? अरे जहाँ आपने gsap सीडीएन सर्च करा था ना, गूगल पर सर्च करके देखो gsap सीडीएन, आपको पहली वाली वेबसाइट के अंदर जाना था। ये रहा आपका gsap का सीडीएन, ये रहा आपका gsap का सीडीएन। आप स्क्रॉल करो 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 और याद रखना लास्ट से सेकंड, आप लोग इतने तो ज़्यादा भाई साहब समझदार हैं कि पढ़ के उठाएंगे सीडीएन स्क्रॉल ट्रिगर, क्योंकि क्या है ना, हमारा मन जो है ना भाइयों बहुत ज़्यादा चंचल होता है। मतलब इसका क्या है कि जैसे हम स्क्रॉल ट्रिगर उठाने आए और गलती से हमने स्क्रॉल टू प्लगइन उठा लिया या फिर कुछ और उठा लिया, गलती हो जाएगी। क्या उठाना है हमको? स्क्रॉल ट्रिगर, ये रहा। कहाँ से उठाना है? यहाँ से, कॉपी स्क्रिप्ट है, और इसको भी उठा के कहाँ लगाना है वो इंपॉर्टेंट है। तो लगाना है इसको हमारी स्क्रिप्ट डॉट जे एस के जस्ट ऊपर। तो ऑर्डर क्या रहेगा, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, gsap, स्क्रॉल ट्रिगर और अपनी javascript. एक बार रिपीट करो मेरे साथ, gsap मन में करो, स्क्रॉल ट्रिगर और अपनी javascript की फाइल। क्या यहां तक समझ आया क्या हुआ? आई होप समझ आया होगा। तो यहां पर जाके अब मैंने gsap स्क्रॉल ट्रिगर दोनों सीडीएन्स लगा लिए, तो क्या ये साथ में चलेगा? मतलब जब मैं यहां पर पहुंचूंगा तब चलेगा क्या? नहीं, तो तब नहीं चला। तो क्या होगा भैया, code लिखना पड़ेगा ना। तो देखो सुनो, स्क्रॉल ट्रिगर आपका animation नहीं करता। Scroll trigger, the term scroll trigger, scroll trigger basically आपके animation को ट्रिगर करने का काम करता है कि आपके animation को कब आपको एग्जीक्यूट करवाना है। जैसे कि मान लेते हैं मैं चाहता हूं जैसे ही मैं पेज टू पर आऊं तब मेरा animation एग्जीक्यूट हो, तो आप स्क्रॉलिंग की बेसिस पे स्क्रॉलिंग को जज करके आपके animation को ट्रिगर करवा सकते हैं। This is what mean scroll trigger. Animation तो पूरा जैसा बना है वैसा बना रहेगा। आप क्या करेंगे, सुनना ध्यान से। आपने यहाँ पे कॉमा लगाया। अगर आप सिर्फ ऊपर ऊपर से चीजें यूज करना पसंद करते हैं, जैसे कि अगर आप शॉर्टली कंप्लीट करना चाहते हैं स्क्रॉल ट्रिगर, तो मैं यहाँ जाके स्क्रॉल ट्रिगर लिखूंगा कैमल केस में। गलती करते हैं लोग इसलिए बोल रहा हूं, स्क्रॉल ट्रिगर हम लिखेंगे कैमल केस में दोस्तों, कैमल केस के अलावा और किसी केस में नहीं लिखना। और मैंने लिखा यहाँ पे स्क्रॉल ट्रिगर। स्क्रॉल ट्रिगर लिखने के बाद मैंने यहाँ पर ओपन करे ब्रैकेट्स, और ब्रैकेट्स ओपन करने के बाद आप चाहें तो लिख सकते हैं डिटेल में, लेकिन अगर आपको सिर्फ ऊपर ऊपर से पसंद है चीजें तो यहाँ जाके आप कह सकते हैं स्क्रॉल ट्रिगर, सही स्पेलिंग के साथ कैमल केस में लिखा है मैंने, एस स्मॉल टी कैपिटल, और मैंने लिख दिया अपने एलिमेंट का नाम क्या, पेज टू के अंदर का बॉक्स। अब मैं रीलोड करता हूं। अरे रुक जा भाई, अरे मान जा भाई मान जा। मैं रीलोड करता हूँ तो ये एनिमेट हो गया, ठीक है, हो गया एनिमेट, ठीक है। अभी मैं स्क्रॉल नहीं कर रहा हूँ, थोड़ी बहुत बातचीत करते हैं। और सुनाओ क्या हाल चाल है, क्या चल रहा है आजकल जीवन में? सब बढ़िया, श्योर बढ़िया, ठीक है। कोई दिक्कत दिक्कत हो तो बताना नीचे कमेंट सेक्शन में, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन हाँ अभी शायद चल जाना चाहिए था animation, चल जाना चाहिए था कि नहीं चल जाना चाहिए था? मैंने यहाँ पे स्क्रॉल करा तब मेरा animation चला। क्या यहाँ तक समझ आया? This is what scroll trigger is doing. Scrolling के बेसिस पे animation को चला रहा है। फिर से बताऊं, फिर से देखो, ये आपने animation कर लिया, अब आपने स्क्रॉल करा तब आपका animation चला। आया समझ में क्या हुआ यहाँ पे? यही तो फायदा है स्क्रॉल ट्रिगर का, समझ आ रहा है क्या? लेकिन अगर आप केवल ऊपर ऊपर से पसंद नहीं करते हैं, अगर आपको मेरी तरह गहराइयों में जाना पसंद है, तो अब आप क्या करेंगे, सुनिए ध्यान से। स्क्रॉल ट्रिगर को यहां से आके मैं ओपन करूंगा ऑब्जेक्ट। अब इसके अंदर क्या देना है सुनो, इसके अंदर आपको देना है ट्रिगर्ड एलिमेंट, यानी कि किस एलिमेंट के ट्रिगर होने पे आपको animation चलाना है। जैसे हम बात करते हैं दोस्तों, लेट सपोज हम लोग गन्स की बात करते हैं, गन्स बंदूक। अगर आप यूपी बिहार से हैं तो आप ज़्यादा डिटेल में जानते होंगे, या फिर अगर आप बगल वाले मुल्क से हैं या उसके बगल वाले, मतलब इस साइड वाले या इस साइड वाले मुल्क से हैं, तो आप इससे रूबरू हो चुके होंगे। भगवान की कृपा से अभी तक नहीं हुए हैं हम। तो ट्रिगर, बंदूक क्या होता है? बंदूक के अंदर बारूद है, बंदूक के अंदर गन पाउडर है और जो भी कुछ रहता है सब कुछ है, लेकिन गोली नहीं चलेगी। गोली कब चलेगी? जब आप उसको ट्रिगर को चलाएंगे। क्या आप समझ पा रहे हैं मेरी बात? वैसे यहाँ पर है, आपको बताना पड़ेगा पहली चीज तो ट्रिगर्ड एलिमेंट कौन सा है, और ये स्क्रॉलिंग के बेसिस पे चलता है। मैंने यहाँ पे कहा ट्रिगर्ड एलिमेंट है मेरा वही एलिमेंट जिसको मैं एनिमेट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे उसका नाम देना जरूरी है क्या भैया? नहीं, जरूरी नहीं है। कॉमा लगा के आप लिखेंगे यहाँ पे स्क्रॉलर, और स्क्रॉलर हमारा 99% टाइम्स सेम रहेगा। कौन रहेगा स्क्रॉलर? स्क्रॉलर रहेगा हमारा बॉडी, 99% टाइम्स बॉडी रहेगा। हाँ बॉडी, स्क्रॉलर क्या रहेगा? बॉडी, ठीक है। कॉमा लगा के मैंने यहाँ पे क्या कहा, कॉमा लगा के मैंने यहाँ पर कहा कि ये मैंने लिख दिया है। अब थोड़ा सा डिटेल में, अब चल जाएगा क्या animation? हाँ पहले जैसी चल जाएगा। मतलब वो पहले मैं डायरेक्ट लिख रहा था नाम, उसको हमने डिटेल में लिखा है, ऐसा करके कह सकते हैं क्या भैया? हाँ बिल्कुल सही जा रहे हैं आप लोग दोस्तों। ये देखो चल गया, समझ आया क्या? लेकिन अगर आप थोड़ा सा और ही डिटेल में जाना चाहते हैं तो क्या करेंगे? तो यहाँ जाके आपने कह दिया है मेरे पास यहाँ पर अवेलेबल है मार्कर्स, और मैंने मार्कर्स को कर दिया ट्रू। तो यहाँ पर अब मुझे स्क्रीन पे मार्कर्स दिखाई दे रहे होंगे दोस्तों। मैं यहाँ पर थीम को कलर फिर से चेंज कर रहा हूँ, मैं मैं इसका कलर चेंज करके कर देता हूँ हैश टैग वन वन वन, इसका कलर भी चेंज करके मैं कर देता हूँ हैश टैग वन वन वन, और इसका कलर भी मैं चेंज करके ऊपर वाले का भी चेंज करके कर देता हूँ हैश टैग वन वन वन, क्योंकि मार्कर्स अच्छे से दिखने चाहिए ना यार। और मैं इसको वन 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 रखता हूँ, इसको मैं हल्का सा कुछ ऐसा रख रहा हूँ, ठीक है, समझ आ रहा है डिफरेंस। और तीसरे वाले को मैं हल्के से थोड़ा सा ठीक है, तो तीन पेजेस हैं, पेज वन, पेज टू और यहाँ पे पेज थ्री। क्या आपको, एक मिनट, ये कलर अच्छा नहीं लग रहा, नहीं भाई देखो ये इंपॉर्टेंट है, देखो कलर वलर जमाना इंपॉर्टेंट है भाई, तभी मजा आएगा बनाने में। ठीक है, तो ये पहला पेज, दूसरा पेज और ये तीसरा पेज। क्या आपको मार्कर्स दिखाई दे रहे हैं दोस्तों? यहाँ पर स्क्रॉलर एंड, यहाँ पर मेरे जस्ट नीचे साइड में, इधर साइड में देखना, स्क्रॉलर स्टार्ट करके कुछ कुछ लिखा हुआ दिख रहा होगा आपको, समझ आ रहा है क्या? मतलब मेरे नहीं, मतलब स्क्रीन पे मेरे पीछे, और आपके एलिमेंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर स्क्रॉलर स्टार्ट या एंड दिखाई दे रहा होगा। थोड़ा सा मैं अभी अपने आप को गायब कर लेता हूँ तो ज़्यादा अच्छे से दिखाई देगा। हो गया मैं गायब, और अब आपको स्क्रीन पे मार्कर्स दिखाई दे रहे होंगे दोस्तों। मार्कर्स दिखाई दे रहे हैं क्या? सच बताना, सच सच बताना बिल्कुल ईमानदारी से, क्या आपको मार्कर्स दिखाई दे रहे हैं दोस्तों? हाँ बिल्कुल दिखाई दे रहे हैं भैया। ठीक है, हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, मैं थोड़ी देर के लिए वापस आ जाता हूँ, मैं चले जाऊंगा लेकिन थोड़ी देर के बाद। हाँ, तो हम लोग करते क्या है दोस्तों, मार्कर्स के बेसिस पे होता क्या है ना, जैसे समझो आपका एक मार्कर स्क्रीन पे यहाँ पे टिका हुआ है, आप स्क्रॉल करते हैं, करते हैं, करते हैं, करते हैं और ये टिका हुआ है। आपके एलिमेंट के पास भी एक मार्कर है, कुछ इस तरीके का दिखाई देता था, स्क्रॉलर एंड और स्क्रॉलर स्टार्ट करके कुछ ऐसा। आप क्या करते हैं दोस्तों, आप स्क्रॉल करते हैं, करते हैं, करते हैं, करते हैं और जैसे ही आप इस सर्टेन पॉइंट पर आते हैं आपका animation चल जाता है। कैसे करते हैं भैया, करके बताओ, बताता हूँ। देखो आप क्या करो, सबसे पहले तो ट्रिगर कर लिया, मार्कर सिर्फ हमारी हेल्प के लिए, थोड़ी देर के बाद हटा दूंगा मैं इनको, सिर्फ दिखा रहे हैं। और यहाँ जाके मैंने स्टार्टिंग पॉइंट को सेट कर दिया। लिखने का तरीका थोड़ा सा अलग है, मैंने स्टार्टिंग पॉइंट को लिखा है टॉप से फिफ्टी परसेंट, तो मेरा स्टार्टिंग पॉइंट चला गया कहाँ, टॉप से फिफ्टी परसेंट पे। क्या है यहाँ तक समझ आया आपको क्या हो रहा है? तो अब समझो क्या होगा, आपका animation अभी नहीं चलेगा। आप स्क्रॉल करेंगे, करेंगे, करेंगे और जैसे ही आपका एलिमेंट का स्टार्ट पॉइंट, जैसे ही आपके स्क्रॉलर स्टार्ट को ट्रिगर करेगा, animation चल जाएगा। भैया इतनी देर बाद क्यों शुरू हुआ? देर बाद इसलिए शुरू हुआ क्योंकि आपने डिले लगा के रखा था। डिले हटा दो, तुरंत चलेगा। आप देखो कैसे दिखाता हूँ भाइयों, यहाँ पर देखो, अरे ये क्या खुल गया, सॉरी। यहाँ पर देखो मैं स्क्रॉल करूंगा, पहले वाला ऊपर वाला चल गया, मैं स्क्रॉल करूंगा, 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 करूंगा और यहाँ पर जाके जैसे ही इस पॉइंट पर पहुंचूंगा चल जाएगा। क्या यहाँ तक समझ आया क्या हुआ? नहीं आया। स्क्रॉलर स्टार्ट स्क्रीन पे टिका हुआ था, आप स्क्रॉल कर रहे थे, कर रहे थे, कर रहे थे, कर रहे थे और जैसे ही यहाँ पर आप इस सर्टेन पॉइंट पे पहुंचेंगे आपका animation ट्रिगर हो जाएगा। That's it. अच्छा हाँ, हम इसके अंदर और भी कई सारी चीजें कर सकते हैं, रीलोड करके बताता हूँ। अभी तो कुछ नहीं होगा, जैसे ही मैं ट्रिगर करूंगा तो चलेगा। आप जैसे स्टार्टिंग पॉइंट को मूव करे थे वैसे यहाँ जाके मैं स्टार्टिंग पॉइंट को कर देता हूँ, लेट सपोज टॉप से 55 पे कर देता हूँ और एंड पॉइंट को कर देता हूँ मैं टॉप से 30% पे। तो क्या होगा भाइयों, तो स्टार्टिंग पॉइंट भी शिफ्ट हो गया है और एंडिंग पॉइंट भी शिफ्ट हो गया है, देख सकते हो आप यहाँ पे। तो जैसे मैंने ट्रिगर करा animation चल गया। अब दिक्कत क्या है ना, जैसे ही मैं ट्रिगर करता हूँ पूरा animation चल जाता है एक बार में। मैं चाहता हूँ जैसे जैसे मैं स्क्रॉल करूं वैसे वैसे animation चले, मैं स्क्रॉल बैक करूं तो मेरा animation बैक में चल जाए। तो वहां पर आपको एक प्रॉपर्टी का यूज करना होगा जिसका नाम है स्क्रब, जिसकी वैल्यू या तो आप दे सकते हैं ट्रू या फॉल्स, या तो आप दे सकते हैं वन से लेकर फाइव तक कोई भी वैल्यू। तो मैंने दे दिया स्क्रब की वैल्यू टू। तो अब देखो होगा क्या, जब आप स्क्रॉल करेंगे दोस्तों जैसे ही इस पॉइंट पर आएंगे, जैसे यहाँ पर हुआ, क्या आपका animation एक बार में चल गया? नहीं, आपका बॉक्स धीरे धीरे बड़ा हो रहा है, यहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ पर जाके खत्म हो जाएगा। अगर आप उल्टा स्क्रॉल करेंगे तो ये वापस भी चला जाएगा। क्या आपको समझ आई मेरी बात? अगर आप स्क्रब की वैल्यू, स्क्रब, स्क्रब बेसिकली क्या होता है, स्क्रब बेसिकली आपके स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट को जोड़ने का काम कर रहा है, ठीक है। animation को स्क्रॉलिंग के बेसिस पे कंप्लीटली चलाने का काम कर रहा है। स्क्रब की वैल्यू अगर मैं ट्रू देता हूँ तो ये काफी ज्यादा नॉन smooth वे में चलेगा। दिखाता हूँ कैसे। काफी ज्यादा रफ, काफी ज्यादा रफ चल रहा है ये। लेकिन अगर मैंने इसकी वैल्यू दे दी, मान लेते हैं वन, तो ये थोड़ा सा smooth हो जाएगा। अगर मैंने इसकी वैल्यू दे दी, मान लेते हैं फाइव, तो ये बहुत smooth हो जाएगा। समझ आ रहा है क्या हो रहा है यहाँ पे? ये फायदा है भाई स्क्रब लगाने का। तो मैंने क्या बताया आपको, मैंने यहाँ पर जाके ये तो समझ आ ही गया था ऊपर वाला। मार्कर्स हमारी हेल्प के लिए हटा देंगे थोड़ी देर बाद। स्टार्टिंग पॉइंट को सेट कर सकते हैं आप। लेट सपोज मैंने कहा टॉप से पचास परसेंट, आप एंडिंग पॉइंट को सेट कर सकते हैं। टॉप से मान लेते हैं मैंने कर दिया तीस परसेंट, और आप स्क्रब लगा के animation के कह सकते हैं कि इन दोनों के बीच के जो पॉइंट थे उनको थोड़ा सा और smooth वे में लगा सकते हैं। तो अब आपका बॉक्स बहुत बढ़िया तरीके से एनिमेट हो रहा है। क्या यहाँ तक समझ आया? भैया मुझे तीसरे वाले को भी एनिमेट करना है तो मैं क्या करूँगा? तो बहुत आसान है, जैसे पहला वाला चलाया था ना वैसे ही एक काम करो, यहाँ जाके आपने पहले वाले को बना दिया, बहुत बढ़िया। एक काम करो सेकंड वाले का भी बना लो, थर्ड वाले का भी बना लो। I am sorry, जी साहब डॉट टू, मैंने यहाँ जाके कहा हैश टैग पेज थ्री के अंदर का बॉक्स, और मैंने कॉमा लगा के लिख दिया। मैं एक काम और कर लेता हूँ, मैंने यहाँ पे जाके क्या कहा है, मैंने यहाँ पे जाके कहा है कि इसके नीचे एक पेज फोर भी है, इसके अंदर बॉक्स वॉक्स कुछ नहीं है, वो खाली पड़ा हुआ है। और पेज फोर कैसा दिखता है, तो पेज फोर इनकी तरह ही दिखता है, ठीक है। पेज फोर क्यों बनाया भैया? अरे स्क्रॉल कर सकूँ ताकि अच्छे से यार। और यहाँ जाके मैंने इसका कलर सेट कर दिया, मान लेते हैं कुछ ऐसा। तो अब क्या क्या है हमारे पास, पेज थ्री है, पेज फोर है, देखो नीचे तक जाके देखो पेज फोर भी है हमारे पास। तो सुनो करना क्या है, यहाँ जाके आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे पेज थ्री के अंदर का बॉक्स, आपने क्या लिखना है animation के अंदर, जो लिखना है लिख सक-, लिख सकते हो। स्केल करना है स्केल कर लो, टू में लगाना है टू में लगा दो। मैंने कहा टू में लगा के मैंने कहा एक्स पे चले जाओ आप, लेट सपोज चार सौ पे। समझ आ रही है मेरी बात क्या कह रहा हूँ मैं? एक्स पर चले जाओ आप, कहाँ चले जाओ भाई, चार सौ पे। और यहाँ जाके मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि जस्टिफाई कंटेंट सेंटर करा था ना मैंने, इसका जस्टिफाई कंटेंट मैं दे रहा हूँ फ्लेक्स स्टार्ट, और हल्की सी मैं पैडिंग दे देता हूँ तीस पिक्सल की। तो तीसरा पेज जो है ना उसके अंदर जो बॉक्स है वो यहाँ पे नहीं बैठा हुआ दिखेगा हमको, तो यहाँ पर कुछ ऐसा दिख रहा है, ऑटोमेटिकली चल जा रही है उसके अंदर चीज़ें। मैंने कहा कि छः सौ पे चले जाना, और साथ में मैंने क्या कहा, मैंने कहा ड्यूरेशन ले लेना बड़े भाई आप दो सेकंड की, और साथ में मैं इसको स्क्रॉलिंग के बेसिस पे चलाना चाहता था, तो मैंने कहा स्क्रॉल ट्रिगर, स्क्रॉल ट्रिगर के अंदर मैंने जाके ओपन करा, मैंने कहा ट्रिगर किसको कर रहे हैं, तो ट्रिगर अपने ने दे दिया उसी एलिमेंट को जिसको हम ट्रिगर करना चाहते थे, पेज थ्री के अंदर के बॉक्स को।
उसके ट्रिगर पे animation चले तो ज़्यादा बेटर है। स्क्रॉलर 99% टाइम्स बॉडी ही रहेगा, वो 1% टाइम कौन सा है वो भी इस वीडियो में बताऊंगा। और साथ में हमने जाके कर दिया मार्कर्स को ट्रू। तो अब यार हमें स्क्रीन पे ना बहुत सारे मार्कर्स देखने लगेंगे। यहाँ तक समझ आ रहा है क्या? यहाँ तक बिल्कुल अच्छी तरीके से काम हो रहा है। ये सेकंड वाला पेज चल गया और यहाँ पर इसका भी मार्कर रखा हुआ है। मैंने यहाँ जाके अपने थर्ड वाले एलिमेंट को मार्कर तो दिया ही है, साथ में मैंने कहा स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा बड़े भाई आपका टॉप से 60% और एंड पॉइंट रहेगा आपका टॉप से 30%। बना दिया अपने हिसाब से, कोई परेशानी थोड़ी है। तो यहाँ पर देखना ऑटोमेटिकली नहीं चलेगा, जैसे ही इस 60% वाले पॉइंट पर आएगा आपका, देखना मेरे जस्ट ऊपर देखना, चल जाएगा animation. अब आप चाहते हैं इसको पूरा स्क्रॉलिंग के बेसिस पे करवाना, तो आप कह सकते हैं स्क्रब, और स्क्रब की वैल्यू मैंने क्या दे दी, ट्रू दे दी। तो अब जैसे जैसे मैं स्क्रॉल करूंगा वैसे वैसे ही आगे जाएगा। क्या हुआ, स्क्रब की वैल्यू ट्रू, सही तो लिखा है, ठीक है। स्क्रॉल करूंगा, जैसे जैसे मैं स्क्रॉल करूंगा ये आगे जा रहा है, स्क्रॉल बैक कर रहा हूं तो ये पीछे जा रहा है, स्क्रॉल कर रहा हूं आगे तो आगे जा रहा है, पीछे कर रहा हूं तो पीछे जा रहा है। समझ आ रहा है क्या हो रहा है भाइयों? अच्छा, एक और जरूरी चीज, हम लोग यहाँ जाके इसको पिन भी दे सकते हैं। एक प्रॉपर्टी है पिन नाम की। इस वीडियो में तो हम क्योंकि कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं तो ज़्यादा इसको डिटेल में जाएंगे नहीं, लेकिन अगर आप देखना चाहते हैं तो फिर से वही सीरीज देख लो। और पिन कर दिया मैंने तो क्या होगा कि स्क्रीन पे पिन हो जाएगा। तो जैसे जैसे मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, अब पहले क्या हो रहा था कि स्क्रॉल अप भी हो रहा है, ये मतलब ऊपर की तरफ भी आ रहा है, देखो ध्यान से, हल्का हल्का ऊपर की तरफ भी आ रहा है और यहाँ तक चले जा रहा है ये। लेकिन अगर मैंने यहाँ पर दे दिया पिन, कैसे लिखते हैं पिन भैया, ऐसे लिखते हैं पिन, तो अब क्या होगा, स्क्रीन पे पिन हो जाएगा। मतलब, मतलब मैं स्क्रॉल करूंगा तो ये अपनी जगह पे बैठा रहेगा, उसके आगे नहीं जा रहा। पेज स्क्रॉल हो रहा है पीछे वाला, लेकिन जगह पे बैठा हुआ अपनी। और फिर उसके बाद ये कुछ ऐसा दिखाई देगा। ये पिन का क्या यूज है देखेंगे ना, इसके बाद हम लोग project बनाने ही वाले हैं, मतलब इस वीडियो में नहीं, इसके अगली वीडियो में, तो हम उसमें देखेंगे पिन का यूज क्या है। लेकिन मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको कॉन्सेप्ट्स यहाँ तक क्लियर हो चुके होंगे, कॉन्सेप्ट्स जो भी हमने स्क्रॉल ट्रिगर के कॉन्सेप्ट सीखे हैं। अब एक छोटा सा काम मेरे लिए कर दो प्लीज, इसको एक बार प्रैक्टिस कर लो, मजाक से हटके प्रैक्टिस कर लो। कर लोगे अगर प्रैक्टिस तो समझ आ जाएगा। हल्का फुल्का code लिखा है स्क्रॉल ट्रिगर का, समझ आ ही चुका होगा आप लोगों को, ठीक है। तो जल्दी से जाके इसको प्रैक्टिस करो, और कोई दिक्कत आ रही है तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, नहीं तो आप सीधा इंस्टाग्राम पे जाओ, मुझे मैसेज करो, बताओ भैया ये दिक्कत है, I will definitely help you out, ठीक है भाइयों। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ, प्रैक्टिस कर लियो तो बढ़ते हैं आगे की तरफ। चलो ऑल राइट, तो अब हम शुरू करने वाले हैं लोकोमोटिव जेएस। अब सवाल पहला है जो हमारा वो ये है कि लोकोमोटिव जेएस क्या है। लोकोमोटिव जेएस एक javascript लाइब्रेरी है जो कि आपके स्क्रॉलिंग एक्सपीरियंस को बहुत ज़्यादा smooth कर देता है, बहुत ज़्यादा एनहेंस कर देता है, जिससे इवेंचुअली आपके यूजर का एक्सपीरियंस आपकी वेबसाइट पर बहुत बढ़ जाता है। नहीं समझे? कोई बात नहीं। देखो हमारा मेन टारगेट क्या है, हम ये पढ़ रहे हैं animation, इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा ये होगा कि हम हमारे यूजर को बेटर वेबसाइट्स बना के दे पाएंगे ताकि वो अच्छे से उसको यूज कर पाए, हमारे प्रोडक्ट को ज़्यादा बेटर तरीके से समझ पाए और इवेंचुअली हमारे प्रोडक्ट को बाय कर पाए, हमारी सर्विसेज जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं उसको अच्छे से समझ पाए। यही हमारा मेन टारगेट है ना।
लोकोमोटिव जेएस हमारी स्क्रॉलिंग जो हम करते हैं उसको इतना ज़्यादा प्यारा बना देता है, इतना ज़्यादा अच्छा बना देता है कि आपको बहुत शानदार मज़ा आ जाता है। बताता हूँ कैसे। मैंने यहाँ जाके कहा लोकल होस्ट नहीं, सॉरी, लोकोमोटिव जेएस, लोमोटिव नहीं, लोकोमोटिव जेएस। ये आपने गूगल पर सर्च किया, आप चले जाएंगे ये वाली वेबसाइट पे, तो आपको देखने को मिलेगा कि लोकोमोटिव जेएस एक javascript की लाइब्रेरी है जो कि स्क्रॉलिंग एक्सपीरियंस, और जब आपका मतलब यार जैसे समझो यार, जब आपका यूजर वेबसाइट पर आएगा तो जब वो स्क्रॉल करेगा, जब उसको ऐसे कुछ लर्प टाइप में इफेक्ट्स दिखाई देंगे, जब उसको कुछ इस तरीके की चीजें दिखाई देंगी, तो उसका एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। क्या आप मेरी बात समझ रहे हो? दो तरह की कंपनीज होती हैं, एक कंपनी होती है वो जो सिर्फ अपना प्रोडक्ट दिखाना चाहती है, और एक कंपनी होती है कुछ इस तरह की जो अपने प्रोडक्ट के साथ साथ अपने यूजर को ये बताना चाहती है कि हम क्यों खास हैं। तो ये वहां काम में आता है। क्या आप समझ पा रहे हैं मेरी बात? हम लोग कुछ इस तरीके से लोकोमोटिव में काम कर सकते हैं, बहुत ज्यादा आसान है। बताता हूं कैसे। सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पार्ट यह है कि लोकोमोटिव जेएस के लिए आपको एक प्रॉपर स्ट्रक्चर चाहिए दोस्तों, तभी आप काम कर पाएंगे। तो करना क्या है, ध्यान से सुनो। मैं यहां जाके क्या करता हूं, मैं यहां जाके मैं यहां जाके सिंपल एक मेन नाम का डिव बनाता हूं। ठीक है, कोई परेशानी नहीं भैया, ठीक है, बन जाएगा। एक मेन नाम का डिव जो आपने बनाया है ये है आपका पेरेंट। क्या भैया इसका नाम मेन रखना जरूरी है? ना, बिल्कुल नहीं, पेरेंट रख सकते हो। लेकिन ये जो पेरेंट डिव हो गया, ये जो मेन डिव हो गया, ये जो कोई भी नाम रख सकते हैं, ये बेसिकली एक रैपर है। क्या है भाइयों? रैपर। रैपर क्या होता है भैया? रैपर बेसिकली चीजों को रैप करने का काम करता है, यानी कि इसके अंदर मेरे मल्टीपल पेजेस रहने वाले हैं। तो मैंने यहाँ जाके पेज वन, पेज टू और पेज थ्री बढ़ा दिया, बना दिया है। तो यहाँ जाके आपके तीन पेजेस बन के तैयार हैं। अब इन पेजेस को अगर मैं जाके देखूंगा तो मैं यहाँ जाके अगर अपने पेज वन को हाइट दूंगा अगर हंड्रेड परसेंट, विड्थ दूंगा अगर हंड्रेड परसेंट और बैकग्राउंड कलर दे दूंगा अगर रेड, तो बिल्कुल एकदम लाल लाल सब कुछ हो जाएगा। आंखें बंद कर लो जल्दी से, नहीं हुआ। ऐसा क्यों भैया? ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि आपने इसको हाइट दी हंड्रेड परसेंट और पेज वन अपने पेरेंट का हंड्रेड परसेंट ले लेगा और मेन को तो आपने हाइट विड्थ दी नहीं। तो ठीक है भैया, मेन को हाइट विड्थ दे देते, नहीं देना। क्यों नहीं देना? नहीं देना। जब आप लोकोमोटिव जेएस यूज करोगे तो आप अपने रैपर को, रैपर कौन है? मेन है हमारे, हमारे पास रैपर, आप कोई और रैपर बना सकते हैं। अपने रैपर को आपको हाइट विड्थ नहीं देनी है। आप ये समझ पा रहे हैं? आप अपने रैपर को कोई भी हाइट विड्थ नहीं देंगे। ठीक है भैया, समझ आ गया, बढ़िया, बहुत शानदार। अब हमको करना क्या है, सुनो ध्यान से। आप अपने चाइल्ड को दे सकते हैं हाइट वी एच में, और आपकी आंखें खराब हो जाएंगी मैं जानता हूं। तो यहाँ जाके मैंने कलर को थोड़ा सा कुछ इस तरीके से कर दिया तो आपको समझ आ जाएगा कि ये कलर यहाँ पे दिख रहा है हमको। मैंने जैसे पेज वन बनाया था, मैंने उसके जैसे ही पेज टू बना दिया और मैंने उसके जैसे ही पेज थ्री बना दिया।
यहाँ जाके मैंने पेज टू को थोड़ा सा अलग कलर दे दिया और यहाँ जाके मैंने पेज थ्री को वही कलर रखा है, तो ये कुछ ऐसे दिखाई देने लगेंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत परेशानी देख सकते हो आप, अभी अपने को नॉर्मल स्क्रॉलर दिखाई दे रहा है डिफॉल्ट में जो आता था, ठीक है। अब मुझे यहाँ पर लोकोमोटिव जेएस यूज करना है, तो लोकोमोटिव जेएस लगाने के लिए आपको टाइप करना है गूगल पर लोकोमोटिव जेएस सीडीएन और आपको लोकोमोटिव जेएस की सीडीएन मिल जाएगी। पहली वेबसाइट पर आप चले जाएंगे और यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे, सॉरी फॉर वाइट थीम, लेकिन ऐसी ही थी, लोकोमोटिव जेएस क्या कहाँ सर्च करा है मैंने, गूगल पर, और इसका सर्च रिजल्ट तो गारंटीड अगर आप कोई और ब्राउजर पर जाओगे तो अलग आने वाला है। तो आप पहली वाली वेबसाइट पे क्लिक करेंगे और यहाँ जाके आपको दो सीडीएन्स उठानी है दोस्तों, एक है लोकोमोटिव स्क्रॉल जेएस की सीडीएन और लोकोमोटिव स्क्रॉल css की सीडीएन। ये बड़ा हो जा माउस, ठीक है, ये दिखाई दे रही होगी अपने को, ठीक है। मैंने जेएस वाली पे क्लिक करा और ये रही पूरी की पूरी लोकोमोटिव जेएस। क्या बात कर रहे हो भैया, हाँ भाई बहुत बढ़िया है, ठीक है। क्या करना है फिर से बताना भैया, आपको गूगल करना है दोस्तों, गूगल लोकोमोटिव जेएस सीडीएन पहली वेबसाइट के अंदर जाना है और यहाँ पर जाके आपको लोकोमोटिव की जेएस की सीडीएन को करना है, यहाँ पे जाके क्लिक, जेएस वाली पे क्लिक करना ध्यान से, और यहाँ पर आपको पूरी सीडीएन दिख जाएगी। अब आपको सुनो करना क्या है, आपको यहाँ जाके इसका यूआरएल उठाना है ऊपर से, सीडीएन लगाना इंपॉर्टेंट है, स्ट्रक्चर बनाना इंपॉर्टेंट है। स्ट्रक्चर आपने बना दिया, रैपर बना के बहुत अच्छा स्ट्रक्चर बनाया है। अब आपको लोकोमोटिव जेएस की सीडीएन जो है वो स्क्रिप्ट डॉट जेएस ये जो यहाँ पे बना हुआ है इसके जस्ट ऊपर पेस्ट करनी है। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको दिखाई दे रही होगी। आपको यहाँ पे यूआरएल जो आपने कॉपी करा था उसको यहाँ ले जाके एक स्क्रिप्ट टैग बनाना है और उसके अंदर पेस्ट करना है। तो ये मैंने क्या किया, ये मैंने लोकोमोटिव जेएस की कंप्लीट सीडीएन इस तरीके से लगा ली है javascript की। क्या आप समझ पा रहे हैं? फिर से बताता हूं, ध्यान से देख लो। मैं यहाँ पे गया लोकोमोटिव जेएस वाली वेबसाइट पे, इसकी सीडीएन वाली वेबसाइट पे मैं पहली वाली पे क्लिक करूंगा, ऊपर से जाके यूआरएल को कॉपी कर लेंगे और यहाँ ले जाके स्क्रिप्ट टैग एसआरसी के अंदर हमने यहाँ जाके पेस्ट कर दिया हमारी जो भी यूआरएल थी उसको। हमें यहाँ पे लोकोमोटिव की css भी चाहिए, तो ये जो पहली वाली है ना इसको उठाएंगे अपन लोग, ये css की है बाय द वे, इस पर क्लिक करेंगे और इसका यूआरएल भी यहाँ से कॉपी करके कॉपी कर लेना अपने हिसाब से और यहाँ ले जाके अपनी स्टाइल के ऊपर या नीचे कहीं भी इसको कर देना पेस्ट। लिंक टैग बनाना, लिंक css मत बनाना, लिंक टैग, और इसको कर देना पेस्ट। और यहाँ पर अपन देखने जाएंगे अगर, तो यहाँ पर अपने पास स्क्रिप्ट की सीडीएन लग चुकी है लोकोमोटिव की, ये देखो लास्ट में जेएस लिखा है, और css की लग चुकी है, देख सकते हो लास्ट में css लिखा हुआ है भाइयों। क्या यहाँ तक समझ आ रहा है? और ये लगा लेना, javascript यहाँ पे लगानी जरूरी है अपनी स्क्रिप्ट जेएस के जस्ट ऊपर, तो ये भी कर लेना। अब चलते हैं देखने की तरफ हमारी वेबसाइट कैसी बनी है। तो हमारी वेबसाइट में कोई खास इफेक्ट नहीं दिखाई दे रहा। खास इफेक्ट कैसे बनेगा भैया, बिल्कुल बताता हूँ, आ जाओ देखो जल्दी से। आपको javascript के अंदर जाना है और कुछ छोटी सी लाइंस ऑफ code लिखना, बहुत छोटा सा लाइंस ऑफ code लिखना है। आप यहाँ पे लिखेंगे कॉन्स्ट स्क्रॉल, कॉन्स्ट लगाना जरूरी है ना, ना वेर बना लो, वेर स्क्रॉल रख दो नाम या कुछ और रख दो, कोई इशू नहीं है। इज इक्वल टू आपको यहाँ पे लिखना है न्यू लोकोमोटिव scroll, that's it. क्या इससे काम हो जाएगा भैया? नहीं होगा अभी भी, नहीं होगा अभी भी। अच्छा तो काय के लिए बता रहे हो फिर, ध्यान से देखो, var scroll is equal to new locomotive, capital L के साथ लिखा है मैंने लोकोमोटिव, ये कंस्ट्रक्टर फंक्शन है, ठीक है, लोकोमोटिव स्क्रॉल, और यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया है इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट, और इसके अंदर मुझे बताना पड़ेगा कौन सा एलिमेंट मेरा रैपर है। तो मैंने ई एल करके लिखा एलिमेंट का नाम, और यहाँ जाके आप अपने एलिमेंट का नाम लिख दीजिए, तो उसको डायरेक्टली नहीं दे सकते, तो मैंने यहाँ जाके कह दिया document dot query selector hashtag main. क्या मैंने हैशटैग ही बनाया था? हाँ हैशटैग बनाया था, और इसका नाम मैंने रख दिया, मान लेते हैं, अ, वेरिएबल मेन, और यहाँ जाके क्योंकि मेन को मुझे अपने रैपर बनाना है तो मैंने यहाँ जाके पास कर दिया मेन। तो यहाँ जाके अब आपको कुछ भी नहीं दिखाई देगा, मजाक नहीं कर रहा हूँ, ध्यान से देखो। सुनो क्या लिखना था आपको, पहली चीज तो मेन, क्योंकि हमारा रैपर रहने वाला है इसलिए मैंने पहले से ही बना लिया था मैंने मेन को, document dot query selector hashtag main, और इसके बाद जाके मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि var scroll is equal to new constructor function है दोस्तों, याद रखना, लोकोमोटिव स्क्रॉल, कुछ इस तरीके से लिखेंगे अपन। और यहाँ जाके स्क्रॉल की स्पेलिंग आप मेरी तरह गलत मत लिखना, सही लिखना। और ये मैंने इसको ओपन कर लिया, इसी के अंदर मैंने ऑब्जेक्ट ओपन करा है, ई एल मैंने बताया कौन है मेरा मेन एलिमेंट, कौन है, मेन है। आप चाहें तो डायरेक्टली ये भी कर सकते थे कि ई एल लिखने के बाद डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर यहाँ जाके डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते थे, तो भी कोई परेशानी नहीं होती, मेन को अलग से बनाने की जरूरत नहीं है। और साथ में कॉमा लगा के आप कह सकते हैं smooth, और मैंने smooth को कर दिया ट्रू। बस ये तीन लाइनें, एक लाइन में तो ब्रैकेट ही है ना, क्योंकि तीन लाइनें लिखने से आप लोकोमोटिव स्क्रॉल को यूज कर पाएंगे। और अगर आप देखेंगे तो मेरा कर्सर थोड़ा सा पहले वाले से डिफरेंट दिख रहा है, और ये शब्दों से बयां करने वाली चीजें नहीं है भाइयों, बहुत सारी चीजें होती हैं जो आप अपने वर्ड्स में नहीं बता सकते, लेकिन आपको कर्सर दिख रहा होगा ना, कर्सर से समझ आ रहा होगा कि यहाँ पे smooth स्क्रॉलिंग लग चुकी है। और एक छोटा सा लर्प, थोड़ी सी लचक के साथ चीजें कुछ इस तरीके से चलती हैं, प्लीज गलत मत लेना मुझे, लेकिन हाँ कुछ इस तरीके से लोकोमोटिव जेएस काम करता है, और यहाँ पे लोकोमोटिव जेएस लग चुका है। क्या आपको ये समझ आ रहा है? बहुत बढ़िया। भैया अगर मुझे और ज्यादा डिटेल में पढ़ना है तो मैं क्या करूंगा, आप गूगल करेंगे और यहाँ जाके सर्च करेंगे लोकोमोटिव जेएस गिटहब, और यहाँ पे अपन पहुंचेंगे इसके गिटहब पेज पे, और यहाँ पर आपको हर चीज के बारे में डिटेल से लिखा हुआ दिखाई देगा। यहाँ पर आपको किस तरीके से काम करना है, किस तरीके से, मैंने ये वाला code लिखा है अपने code के अंदर भी, सिंपल, ठीक है। आप चाहें तो डायरेक्टली लोकोमोटिव स्क्रॉल के अंदर जाना, यहाँ पे स्क्रॉल करना, और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक ब्लॉक दिखेगा smooth करके, देखे तो बताना, smooth, हाँ smooth के नीचे वाला सेकंड वाले डब्बे में ये वाला code उठाना है आपको। वैसे तो मैंने लिख के बता दिया तो आप अपने हिसाब से लिख लेना, लेकिन मैंने यही code अगर यहाँ पे लिख दिया तो भी सेम चल रहा है। बस दिक्कत क्या है, दिक्कत यह है कि यहाँ पर जाके क्वेरी सिलेक्टर के अंदर इसने लिखा है डेटा स्क्रॉल कंटेनर। आप चाहें तो ये लिख सकते हैं अपने यहाँ पे जाके, या फिर आप लिख सकते हैं हैशटैग मेन, तो हमारा काम चलने लगेगा बिल्कुल वैसे ही जैसे चल रहा था पहले। हैशटैग मेन ऐसा क्यों दिख रहा है भैया? अरे इसको ऐसे मत लिखो यार, ऐसे लिखो। अब देखो।
हे भगवान, चल रहा है, चल रहा है, सॉरी मुझे लगा हे भगवान ये क्या हो गया। ठीक है सुनो, ये हमने यहाँ पे code लिखा बहुत हल्का फुल्का। अच्छा अगर आपको और ज़्यादा अच्छे से करनी है चीज़ें तो यहाँ जाके चाहो तो डेटा स्क्रॉल करने लिखे ले रहने दो और अपने मेन को जाके एक एट्रीब्यूट दे दो डेटा स्क्रॉल कंटेनर, तो भी आपका काम हो जाएगा। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर जाके तो भी आपको वैसे ही सेम smooth animation दिख रहा है। अब अगर मैं किसी एलिमेंट को smooth करना चाहता हूँ इसके अंदर के, तो मैं क्या करूंगा, तो यहाँ जाके अपने को करना क्या है, यहाँ जाके आप चाहो तो अपने इस एलिमेंट को और ज़्यादा स्मूथनेस करना करना चाहते हो तो डेटा स्क्रॉल करके ऐसे करके लिख देना, तो ये थोड़ा सा और ज़्यादा इनहेंस्ड वे में स्क्रॉल होने लगेगा, डेटा स्क्रॉल। ठीक है, तो अब मैं ये कैसे बताऊं, मैं शब्दों में कैसे बताऊं, लेकिन हाँ ये और ज़्यादा पहले के मुकाबले smooth और, और ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं, बढ़िया चल रहे हैं। ठीक है, मैं स्क्रॉल कर पा रहा हूं इसलिए मैं बता रहा हूं आपको। अच्छा लेट सपोज कि मैंने इसके अंदर बना दिया एक, मान लेते हैं बॉक्स, फिर से वही बॉक्स भैया और कुछ नहीं आता क्या आपको, माफ कर दो प्लीज मेरे भाई, डिस्प्ले फ्लेक्स वही दे दोगे फिर, हाइट वेट और बैकग्राउंड कलर क्रिम्सन करके, प्लीज चला लो काम। ठीक है, यहाँ जाके मैंने कहा है कि मेरे पास जो बॉक्स है मैंने उसकी हाइट कर दी है 120 पिक्सल ना 10 पिक्सल। कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे बॉक्स, कोई परेशानी भाई यहाँ पे नहीं? ठीक है, चुभ रहा है आंखों में, अब नहीं चुभ रहा है इतना ज्यादा। ठीक है, चलिए यहाँ तक सब कुछ ठीक चल रहा है, कोई परेशानी नहीं है। ठीक है, अब अगर मैं इस बॉक्स को भी एनिमेट करना चाहता हूं अगर स्क्रॉलिंग के बेसिस पे, तो यहाँ जाके मैं कहूंगा डेटा स्क्रॉल, ये ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं दोस्तों, ये वाली जो वीडियो दिख रही है ना आपको स्क्रीन पे, ये वाली जो बड़ी सी वीडियो दिख रही है, इसको प्लीज जाके देख लो, प्लीज प्लीज जाके देख लो। इसमें आप लोकोमोटिव जेएस बहुत अच्छे से सीख जाएंगे, बहुत अच्छे से, कोई बात नहीं, लेकिन ठीक है। मैंने लिखा डेटा स्क्रॉल, अगर मैंने यहाँ पे लिखा डेटा स्क्रॉल स्पीड और स्पीड को मैंने जाके कह दिया क्या, मैं स्पीड करना चाहता हूं इसकी 2, तो अब ये दुगनी तेजी से स्क्रॉल होगा। बताऊं कैसे, मैं देखो स्क्रॉल कर रहा हूं, ये जो बॉक्स है थोड़ा सा तेज चल रहा है। अच्छे से बताऊं क्या, चलो मैं अच्छे से बताता हूं, सुनो। मैंने यहां जाके इस बॉक्स की दो कॉपीज और बना ली और मैंने दोनों कॉपीज को जाके डेटा स्क्रॉल स्पीड नहीं दी है, मैंने सिर्फ सेंटर वाले को दी है। और यहां जाके जस्टिफाई कंटेंट जो दिया था उसको मैंने कह दिया स्पेस इवनली, और अगर मैं देखूंगा रीलोड करके, मैं स्क्रॉल कर रहा हूं, देखेंगे ध्यान से तो एक बॉक्स थोड़ा सा तेज स्क्रॉल हो रहा है। क्या करा मैंने यहाँ पे, मैंने यहाँ जाके इसको दिए दोस्तों data scroll speed, data scroll तो दिया था, डेटा स्क्रॉल स्पीड दी है मैंने, जिससे कि ये थोड़ा सा तेज जाने लगेगा। क्या यहां तक समझ आ रहा है आप लोगों को? आ जाएगा, परेशान मत हो। और साथ में मैंने यहाँ जाके क्या करा है, डेटा स्क्रॉल स्पीड के साथ और क्या क्या दे सकता था मैं, तो मैंने यहाँ जाके कह दिया डेटा स्क्रॉल, अच्छा हाँ एक और चीज़, हाँ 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 सॉरी मैं मिस कर जाता, इससे पहले अच्छा हुआ याद आ गया। डेटा स्क्रॉल स्पीड को मैं 10 कर दूं अगर तो, तो 10 गुना तेजी से जाएगा।
बढ़िया लग रहा है भैया, कोई परेशानी नहीं है। यहाँ जाके अगर मैंने इसको कर दिया माइनस वन तो ये थोड़ा सा धीरे जाएगा। देखो वो लोग चलेगा, ये थोड़ा सा धीरे स्क्रॉल हो रहा है। क्या यहाँ तक समझ आ रहा है आप लोगों को? बढ़िया। और यहाँ जाके अगर मैंने इसको डेटा स्क्रॉल स्पीड के साथ साथ अगर मैंने दे दिया डेटा स्क्रॉल डायरेक्शन, और डायरेक्शन मैंने दे दिया इसको हॉरिजॉन्टल, ठीक है, तो क्या होगा? तो ये हॉरिजॉन्टली स्क्रॉल होगा। हो तो रहा है, हल्का सा हो रहा है, लेकिन ठीक है, स्क्रॉल नहीं होगा, हॉरिजॉन्टली मूव करेगा बेसिकली देखा जाए तो। और मैंने यहाँ जाके इसको कर दिया माइनस का टेन, तो क्या होगा? ये बहुत तेज मूव करेगा। आ रहा है समझ में क्या हुआ भैया? ये कहाँ से पढ़ा कहाँ से रहे हो आप? देखो लोकोमोटिव जेएस पे जाओगे ना यार, तो यहाँ पर जाके सब कुछ ही लिखा हुआ है डिटेल में। नीचे आओ, यहाँ जाके लिखा हुआ रहेगा कि यहाँ पे लिखा हुआ है data scroll detect in view. Data scroll container किसको देते हैं हम लोग? तो हमेशा हम लोग हमारे स्क्रॉलिंग कंटेनर को देते हैं, जो कि हमारा पेरेंट है, रिक्वायर्ड है बेसिक स्टाइलिंग के लिए, ठीक है। डेटा स्क्रॉल किसको देते हैं? डिटेक्ट करता है इन व्यू में है या नहीं है, और उसको और ज्यादा smooth कर देता है। इसके अंदर डेटा स्क्रॉल स्पीड है, जो कि एलिमेंट की पैरालेक्स स्पीड को बढ़ा देता है, और इससे बेसिकली हमारे एलिमेंट थोड़ा सा तेज स्क्रॉल होने लगता है। डेटा स्क्रॉल डिले, थोड़ा सा लर्प के साथ डिले के साथ स्क्रॉल होगा। Data scroll direction parallax direction को डिसाइड करता है, तो वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल दे सकते हैं, और बहुत सारी चीजें। ज्यादा बड़ी लाइब्रेरी है नहीं जिसके बारे में अपन बहुत ज्यादा डिटेल में बात करें, छोटी सी लाइब्रेरी है, छोटे मोटे काम है बेचारी के, तो अपन इसका यूज कर सकते हैं। हाँ बाय द वे आप ये भी कर सकते हैं, यहाँ जाके यहाँ जाके एक और प्रॉपर्टी दे सकते हैं, इसका नाम है लर्प। लर्प की वैल्यू आप वन से लेके जीरो के बीच में दे सकते हैं। जब मैंने लर्प को वन दे दिया तो ये बहुत ज्यादा हार्ड स्क्रॉल हो रहा है। अगर मैंने इसको जीरो दे दिया, बहुत ज्यादा स्क्रॉल नहीं हो रहा है, स्क्रॉल ही नहीं हो रहा है। अगर मैंने इसकी वैल्यू दे दी 0.9, तो ये थोड़ा सा ध्यान से देखोगे ना तो थोड़ा सा अटक अटक के चल रहा है अभी भी। मैंने 0.6 कर दी, अब थोड़ा सा कम अटकते हुए चल रहा है, चल तो रहा है फिर भी लेकिन कम अटकते हुए। मैंने कर दिया 0.1, अब देखो तुम जादू, स्क्रॉल हो रहा है और इतना ज्यादा लर्प, मतलब मैंने अभी स्क्रॉल करो तो दो दिन बाद नीचे तक पहुंचूंगा, इतना ज्यादा लर्प के साथ हो रहा है। और जीरो पॉइंट अगर जीरो वन कर दिया तो तुमने, हे भगवान, तुम क्या होगा तुम्हारा। मतलब मैं ऊपर साइड में हूं, देखना ध्यान से, मैं रीलोड करके बताता हूं तुम्हें। मैं ऊपर हूं, मैंने एक बार स्क्रॉल कर दिया, अब मेरे हाथ ऊपर है और ये स्क्रॉल होता ही जा रहा है, होता ही जा रहा है, होता ही जा रहा है। क्या समझ आ रही है? मैंने फिर से स्क्रॉल कर दिया और मेरे हाथ इधर आ गए, फिर भी स्क्रॉल होते ही जा रहा है। क्या आपको समझ आ रहा है लर्प क्या कर रहा है? तो ये सब हम कर सकते हैं लोकोमोटिव स्क्रॉल के साथ। वेबसाइट के अंदर smooth स्क्रॉलिंग लगाने का काम करता है। बहुत ज्यादा बड़ा टॉपिक था नहीं, हल्का फुल्का code लिखना पड़ता है और काम बड़ा कर देता है थोड़े से code में। ठीक है भाइयों, तो मैं आपको बताऊंगा लोकोमोटिव जेएस के साथ और किस तरीके से अच्छे से काम करते हैं आगे।
project जो बनाएंगे उसमें। बाकी हाँ, ये वाली वीडियो अगर देख लोगे ना तो इसमें मैंने लोकोमोटिव जेएस पढ़ाया भी बहुत डिटेल में और लोकोमोटिव जेएस के साथ एक project भी बनाया है, तो अगर वो बना लेते हो तो बहुत ही अच्छी बात है। ठीक है भाइयों, चलो अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। ऑल राइट दोस्तों, तो अब देखते हैं लेनिस के अंदर हम किस तरीके से काम करते हैं। बाय द वे हम एक लाइब्रेरी ऑलरेडी पढ़ चुके हैं जिसका नाम है लोकोमोटिव जेएस, जिसके बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया है। लेनिस के बारे में मैं थोड़ा बहुत बता देता हूँ, क्योंकि ये लाइब्रेरी जो है ना लेनिस, ये बेसिकली लोकोमोटिव के टॉप पे बनी है और लोकोमोटिव के साथ थोड़ी सी प्रॉब्लम्स होती है। लोकोमोटिव हमारी स्क्रॉलिंग को हाईजैक कर लेता है। हाईजैक करने का मतलब ऐसा समझ लो कि एक प्लेन जा रहा है एक जगह से दूसरी जगह तक। अब जब एक प्लेन एक जगह से दूसरी जगह तक जा रहा है तो कुछ लोग आए, उन्होंने कहा अब से ये प्लेन हमारा और अब से इस प्लेन में हमारी चलेगी। यानी कि हुआ क्या है, इस प्लेन को हाईजैक कर लिया गया। वो लोग जो हैं, जो लोग हैं वो कहते हैं कि भाई इस प्लेन में अब से हमारी चलेगी। आप समझ पा रहे हैं मेरी बात, ठीक है। लोकोमोटिव हमारी स्क्रॉलिंग को वही करता है जो कि बोलते हैं हम हाईजैक, हाईजैक कर लेता है स्क्रॉलिंग को। हम चाहते हैं कि हमारी स्क्रॉलिंग हाईजैक ना हो, हम चाहते हैं कि हम इंडिपेंडेंटली काम कर पाएं। तो उसलिए लोकोमोटिव के ही बेसिस पे एक और लाइब्रेरी बनाई गई जो लोकोमोटिव का थोड़ा सा अपडेटेड वर्जन है। लोकोमोटिव के अंदर फीचर्स बहुत सारे हैं अवेलेबल। लेनिस जो है वो सिर्फ एक काम करती है, वो है स्क्रॉलिंग को और ज़्यादा smooth करने का काम करेगी, ठीक है। तो हम पहले तो यहाँ पर एक स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो मैंने यहाँ जाके कहा मेरे पास यहाँ पर एक पेज है और इसके अंदर चीज़ें काफ़ी ज़्यादा आसानी से भी हो जाती है। लेट सपोज मैंने इसको कॉपी करा और let suppose sarthak sharma sheryians, तीन पेजेस हैं हमारे पास यहाँ पे। यहाँ जाके मैंने कहा है नॉर्मल, पहले तो लिखी हुई है चीज़ें जो अभी तक चल रही थी वही है। मैंने यहाँ पे कहा है पेज, पेज को मैंने हाइट दे दिया मान लेते हैं हंड्रेड परसेंट, विड्थ दे दिया मान लेते हैं हंड्रेड परसेंट और बैकग्राउंड कलर मैंने दे दिया हैश टैग टू टू टू। ठीक है, बढ़िया जा रहा है, कोई परेशानी नहीं है यहाँ तक। और ये कुछ ऐसे दिखाई देने लगेंगे। हमने यहाँ जाके क्या कहा, हमने यहाँ जाके कहा है मेरे प्रिय पेज, हमने यहाँ जाके दिया है आपको display flex, align item center, justify content center और साथ में मैंने यहाँ जाके दे दिया है फॉन्ट साइज भी लेट सपोज 50 पिक्सल्स का। और यहाँ जाके मैंने कहा कि मेरे डॉट पेज को कुछ ऐसा दिखाई देना बड़े भाई, तो ये डॉट पेज कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। डिफ्रेंशिएट करने के लिए मैंने यहाँ जाके क्या कहा, मैंने यहाँ जाके कह दिया बॉर्डर बॉटम 10 पिक्सल सॉलिड और वन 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 कलर की। तो यहाँ पर हमको इनके नीचे बॉर्डर्स भी दिखाई देने लगेंगे। तो ये तीन पेजेस कुछ इस तरीके से डिफ्रेंशिएट होते हुए हमें समझ आ रहे हैं तीन पेजेस किस तरीके से बने हैं। क्लियर चल रहा है ना दोस्तों? अब हमको करना क्या है, बात सुनो ध्यान से। यहाँ पर जाके हमको लगाना है दोस्तों लेनिस। कैसे करते हैं काम, चलो देखो। हमने यहाँ पे गए हैं गूगल पे और यहाँ पे हमने सर्च करा है लेनिस, और लेनिस सर्च करने के बाद हमने एंटर करा और यहाँ पर हम आ चुके हैं गूगल पर। सबसे पहली वाली जो लिंक होगी वो है लेनिस का गिटहब। देखो सुनो, जो भी डेवलपर्स होते हैं, जो भी ये Libraries हम यूज कर रहे हैं, इनको बनाने वाले जो डेवलपर्स होते हैं ना, वो इसको ज़्यादातर टाइम ओपन सोर्स ही रखते हैं। तो code लिख के गिटहब पे अपलोड कर देते हैं कि अगर आपको यूज़ करना है तो भाई गिटहब पे अवेलेबल है, आप जाके यूज़ करो। वैसे ही इन्होंने किया। एक कंपनी है जिसका नाम है dark room engineering, dark room engineering, dark room engineering ने लेनिस को बनाया है और इन्होंने इसका पूरा का पूरा code अपलोड कर दिया। बाय द वे हाँ, लेनिस से हम बहुत कुछ कर सकते हैं। गेट smooth और डाई ट्राइंग।
तो ये कुछ इस तरीके से खुलती है, आप देख पाएंगे काफ़ी बढ़िया बढ़िया। ये तो बेसिकली थ्री डी है जो आप देखेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में, और कुछ इस तरीके की चीज़ें हम लोग यहाँ पर जाके लेनिस से करवा सकते हैं, ठीक है। आप लोगों के लिए हर्ष भैया ने एक बहुत प्यारा ट्यूटोरियल बनाया है लेनिस का। अगर आप स्पेसिफिकली लेनिस सीखने जा रहे हैं तो उस वीडियो में हम लोगों ने बहुत प्यारे तरीके से लेनिस कवर किया है। अभी आप लोग क्या करें, अभी आप लोग यहाँ जाके लेनिस सर्च करेंगे, पहली वेबसाइट गिटहब की है उस पर जाएंगे और यहाँ जाके आपको सारा का सारा code दिखाई देने लगेगा। हम लोगों को क्या करना है दोस्तों, नीचे आना। अब ये कह रहा है इंस्टॉल इंस्टॉल कर लो लेनिस को, हमने कहा नहीं, हम लोग तो स्क्रिप्ट यूज करेंगे, C D N, C S S की नहीं लगानी, ना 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 ना, आसान हो गया ना code, वही तो मैं कह रहा हूँ, पेस्ट कर दूँ ना। मैंने इसके अंदर ज़्यादा स्ट्रक्चर फॉलो करा है, सिंपल डायरेक्ट। और अगर मुझे यहाँ पे देखना है, यहाँ पे स्क्रॉलिंग में लेनिस लग जाए, तो अभी तो नॉर्मल स्क्रॉल है, कोई ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। हमें यहाँ पे लेनिस का यूज़ करना है अगर, तो यहाँ पे जाके आपको क्या करना पड़ेगा, या तो आप ये कर सकते हो डायरेक्टली यहाँ पे जाके स्क्रॉल करो और ये बेसिक सेटअप जो होता है ना वहाँ से डायरेक्टली उठा के यहाँ पे कर दे सकते हो पेस्ट। तो आपको अपनी वेबसाइट में smooth स्क्रॉलिंग दिखाई देने लगेगी। कर्सर ओ स्क्रॉलर भले ही चेंज नहीं हुआ, लेकिन smooth स्क्रॉलिंग दिखाई देने लगी होगी। क्या आपको ये समझ आ रहा है? लेकिन भैया ये आपने किया क्या, आपने तो डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर दिया, आप हमें मतलब भी तो समझाओ इसका क्या है। तो सुनो ध्यान से, क्या है मतलब, सुनो। मैं यहाँ पे सबसे पहले क्या करूंगा, मैं यहाँ पर जाके सिंपली हम लोग एक लेनिस नाम का वेरिएबल बनाएंगे और ये एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन है। तो यहाँ जाके मैंने कहा कॉन्स्ट, या फिर आप यूज कर सकते हैं वैर, आपकी मर्जी है। मैंने कॉन्स्ट यूज कर लिया, कॉन्स्ट लेनिस, और lenis is equal to new lenis, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे बना लिया। कोई ज़्यादा अंतर नहीं है भाई, हमने भी इस तरीके से बनाया। लेनिस एक क्लास है तो उसका एक और इंस्टेंट बन जाएगा यहाँ पे कुछ इस तरीके से। क्या यहाँ पे smooth स्क्रॉलिंग होने लगेगी? बिल्कुल भी नहीं। अच्छा तो भैया आपने यहाँ पे जाके किसी को कुछ दिया ही नहीं यार, आपने बॉडी वॉडी को कुछ नहीं दिया तो अपने आप लग जाएगी क्या? लग जाएगी, लेकिन सुनो ध्यान से करना क्या है। अब आपने यहाँ पे इनिशियलाइज अगर कर दिया तो अब ध्यान से सुनना, हम लोगों को करना क्या है, एक फंक्शन बनाना है जिसका नाम है R A F, request animation frame, short form में लिखा है मैंने यहाँ पे, और इसके अंदर मैंने पास कर दिया टाइम, और यहाँ जाके मैंने इसको सिंपली सॉरी मैंने सिंपली इसको खोल लिया है। अगर मैंने इसके अंदर कहा कि मैं लॉक करना चाहता हूँ हेलो, तो आप सिंपली क्या करते थे, आप आर ए एफ को कॉल कर देते थे, तो यहाँ पर आपको हेलो चलता हुआ दिख जाता था, कोई परेशानी नहीं आता, कंसोल खुला हुआ था, कंसोल पर हेलो दिख जाता था, ठीक है। हमको क्या करना है दोस्तों, ध्यान से समझना, हमको यहाँ पर जाके एक कह सकते हो इनबिल्ट फंक्शन है, इनबिल्ट मेथड है जिसका नाम है रिक्वेस्ट animation फ्रेम, जो कि आपकी स्क्रीन के साइज के हिसाब से आपके animations को प्रोवाइड करती है। जैसे कि मैंने कहा कि रिक्वेस्ट animation फ्रेम, और जैसे मान लेते हैं मेरी स्क्रीन का साइज थोड़ा सा बड़ा है और मेरे स्क्रीन की क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी है, तो मेरे animation फ्रेम थोड़े से ज़्यादा आएंगे, पर मिनट मेरी स्क्रीन ज़्यादा रेंडर होगी, ज़्यादा बढ़िया तरीके से दिखाई देगी। लेकिन अगर आप कोई लो क्वालिटी स्क्रीन पे काम कर रहे हैं तो उसमें हो सकता है थोड़ा अलग तरीके से चीज़ें देखें। तो रिक्वेस्ट animation फ्रेम से क्या होता है, या अगर आप मेरे साथ कभी three js पढ़ाने का मुझे मौका मिलेगा आपको तो मैं बताऊंगा। रिक्वेस्ट animation फ्रेम यहाँ पे मैंने चला दिया तो बार बार चलता रहेगा। अब यहाँ पर मुझे कुछ पास करना रहता है उसके अंदर, तो मैंने उसके अंदर पास कर दिया टाइम, ठीक है। और यहाँ पर जाके आप लोग रिक्वेस्ट animation फ्रेम नाम का फंक्शन कॉल करेंगे और उसके अंदर आर ए एफ को पास कर देंगे, तो क्या बार बार कॉल होता रहेगा हमारा आर ए एफ नाम का फंक्शन। और यहाँ जाके मैंने लिखा है लेनिस डॉट आर ए एफ, ये इनबिल्ट एक फंक्शन होता है जिसके अंदर मैंने टाइम पास कर दिया, टाइम मतलब पर सेकंड कितना चल रहा है। और अगर मैं देखूंगा यहाँ पर जाके तो यहाँ पर जाके मुझे इसके अंदर भी आर ए एफ पास करना चाहिए था, सॉरी, ठीक है। तो अगर मैं देखूंगा यहाँ पर जाके तो मुझे काफ़ी स्मूथली animation स्क्रॉलिंग प्रोवाइड हो रही है। मैंने क्या करा, रिक्वेस्ट animation फ्रेम पे मैंने आर एफ को कॉल करा तो हर बार ये चलता रहेगा और हर बार लेनिस के अंदर मुझे टाइम मिलता रहेगा और हर बार यहाँ पर चीज़ें चलती रहेंगी कुछ इस तरीके से। रिक्वेस्ट animation फ्रॉम, ये बेसिकली कॉल बैक टाइप का फंक्शन बन चुका है, समझ रहे हैं आप लोग। तो यहाँ पर जाके जब आप स्क्रॉल करेंगे, और ज़्यादा अगर आपको डिटेल में नहीं जाना है, अगर आपको बस अपना काम हो जाए, क्योंकि हर लाइब्रेरी भाई साहब इस वीडियो में ही मैंने सात आठ तुम्हें पढ़ा दी, हर लाइब्रेरी अगर डिटेल में सीखने जाओगे तो कैसे काम चलेगा बताओ, तुम खुद बताओ। कितना आसान हो गया था हमारे लिए काम। हम लोग यहाँ पर गए थे, हमने यहाँ पर जाके इसकी सीडीएन उठा ली थी ये वाली वेबसाइट से, इतनी आसानी से सीडीएन उठा ली थी और यहाँ ले जाके कर दी थी मैंने पेस्ट। है काफ़ी बढ़िया चीज़, अगर आप इसको मास्टर करना चाहते हैं तो मैंने बोला है ये वाली जो वीडियो है प्लीज़ जाके देख लो, हर्ष भैया ने बहुत डिटेल में पढ़ाया है आप लोगों को। यहाँ पर सीडीएन लगा देंगे और अगर आपको सिंपली अगर इसको अपनी वेबसाइट में अप्लाई करना है, बेसिक सेटअप वाला code उठाओ और यहाँ ले जाके कर दो पेस्ट, दैट्स इट, अब आपका काम हो जाएगा। आपको इसकी भी जरूरत नहीं है। तो बेसिकली एक फंक्शन चला रहा है स्क्रॉल करके, तो जब जब मैं स्क्रॉल करूंगा मुझे यहाँ पे कॉन्सोल डॉट लॉग दिखाई देने लगेगा। मैं जब जब स्क्रॉल कर रहा हूँ तो मुझे एक ऑब्जेक्ट मिल रहा है और ऑब्जेक्ट का एक लिए प्रिंट कर रहे हो, स्क्रॉल हो रहा है, प्रिंट कर दो। चलो, तो जब जब आप स्क्रॉल करोगे स्क्रॉल हो रहा है प्रिंट दिखाई देने लगेगा आपको। क्या आपको समझ आ रहा है? बहुत आसान है, आपको इसको रखना है तो रखो। सेम यहाँ पे रिक्वेस्ट animation चला दिया, रिक्वेस्ट animation ताकि कंटिन्यूसली अपडेट करता रहे और इससे हमारा code अपडेट होता रहेगा। और सिंपल हमने इनिशियलाइज करा है इसको, दैट्स इट. अब इससे कर बहुत कुछ सकते हैं, हमारे पास थोड़ी सी समय की कमी है तो हम लोग थोड़ा सा जल्दी बढ़ेंगे आगे, लेकिन यार ये कितना smooth कर दिया इसने हमारी चीज़ों को। देखो आपको समझ आ रहा होगा काफी ज्यादा smooth, मैं कर रहा हूं ना तो मुझे समझ आ रहा है, आप एक बार करके देखो बहुत आसानी से काम हो जाएगा आपका, ठीक है। बाकी अगर आपको फीचर रिच लाइब्रेरी चाहिए तो लोकोमोटिव है ही, और अगर लिनक्स के अंदर बहुत कुछ करना चाहते हो तो इसको ट्राई करो एक बार, और ये वाली वीडियो देख लोगे हर्ष भैया वाली तो और अच्छे से काम हो जाएगा आपका, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। यार सोच रहा हूं कि आप लोगों को स्वाइपर जेएस भी पढ़ा देता हूं, चलें क्या भाई? चलो आ जाओ देखते हैं। तो यहां पर जाके अब लोगों को, हम लोगों को सर्च करना है स्वाइपर जेएस, और ये बहुत ज्यादा काम की लाइब्रेरी है भाइयों। आप अगर देखेंगे ना तो इसके अंदर अपन बहुत प्यारी प्यारी चीजें कुछ इस तरीके के स्वाइपर स्लाइडर्स बना सकते हैं, और इसके अंदर हम कुछ इस तरीके के रियल लाइफ स्वाइपर स्लाइडर्स बना सकते हैं, और ये रियल में काम के होते हैं, है ना। मतलब javascript, react सब में काम कर सकते हैं आप लोग। और आप देखेंगे तो मिलियंस ऑफ यूजर हैं इसके, मतलब M I, D G I, D G I के माइक्स आते हैं, बहुत बड़ी कंपनी है, ठीक है, आईपीएल में यूज होते हैं इसके माइक्स, मैकडोनल्ड्स, बर्गर किंग, हुआवे, मतलब बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज, समझ रहे हैं आप लोग, यूज करते हैं। कहाँ देखते हैं भैया इनको प्रैक्टिकली हम लोग? तो आप हॉटस्टार डॉट कॉम पे चलो मेरे साथ, मैं बताता हूँ। अभी मैच आ रहा है वैसे इंडिया श्रीलंका का, लेकिन ठीक है, यहाँ जाके आप लोग जब कुछ इस टाइप की चीज़ें देख पाएंगे, भैया देखी देखी सी तो लग रही हैं ऐसी चीज़ें, हाँ ये वाली चीज़ें जब आप देखते हैं ना तो वहां पर काम में आता है कौन, स्वाइपर जेएस। अच्छा चलो ठीक है, तो फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ भैया पढ़ने के लिए। तो सुनो, सबसे पहले यहाँ जाके आपको आना है स्वाइपर जेएस की मेन वेबसाइट पे। मैं डायरेक्टली पहुंच गया, आप लोगों को लिखना है।
स्वाइपर जेएस। आप गूगल पर जाएंगे, पहली वेबसाइट दिख जाएगी। जाने के बाद सबसे पहला काम जो आपको करना है, गेट स्टार्टेड पे क्लिक। तो इसका गेट स्टार्टेड पेज खुल जाएगा और इसके अंदर ये बहुत सारे तरीकों से हमें यूज करने के लिए बोल रहा है, लेकिन हमको कैसे यूज करना है, सीडीएन से। तो ये रही css की सीडीएन, ये रही javascript की सीडीएन। तो css की सीडीएन कर लेते हैं कॉपी और यहाँ ले जाके मैंने कर दिया simply paste. No sorry, CSS की css में करेंगे ना यार, सॉरी सॉरी सॉरी, css की यहाँ पे कर दी है और ये रही javascript की सीडीएन, तो उसको मैं यहाँ से उठा के यहाँ कर देता हूँ। आई होप आपको ये समझ आया होगा भाइयों, है ना जी। चलिए ठीक है, अब बढ़ते हैं हम आगे की तरफ। यहाँ तक सब कुछ क्लियर चल रहा है। अब हमको करना क्या है, सुनो ध्यान से। मुझे यहाँ पर जाके javascript के अंदर code लिखना शुरू करूं उससे पहले मुझे यहाँ पे बनाना है स्ट्रक्चर। और जब हम css की सीडीएन लगाते हैं ना दोस्तों, तो css के अंदर हमें ऑलरेडी बहुत सारा code मिलता है। मैं ये वाले code को ना कॉपी करके लगा के बताता हूँ अपनी javascript, अपनी css के आगे। ये देखो, तो आप कहोगे भैया ये तो जरा सा लाइन है, दो तीन लाइनों का code है बस, ये जिसमें कमेंट वमेंट लिखा हुआ है कुछ, और बाकी एक लाइन ही तो है, क्या दिक्कत है। दिखाता हूँ, फॉर्मेट करके देखो तो समझ आएगा। ये साढ़े सात सौ आठ सौ लाइनों का code है मेरे भाई, इसके अंदर बहुत सारी चीजें लिखी हुई हैं। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो यहाँ जाके, यहाँ जाके, यहाँ जाके हमको करना क्या है, बात सुनो। हमको यहाँ पर जाके कुछ प्रीमेड क्लासेस का यूज करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक क्लास बनाई है जिसका नाम आप कुछ भी रख सकते थे, पहले से बोल रहा हूं मैं, लेकिन मैंने इसके नाम रख दिया, मान लेते हैं स्वाइपर। ठीक है, कुछ भी रख सकते थे, हाँ कुछ भी रख सकते थे। मैंने यहाँ पे स्वाइपर रखा है नाम इस क्लास का। अब स्वाइपर के अंदर है हमारे पास एक स्वाइपर रैपर, अच्छा रैपर, ठीक है, और इसके अंदर है स्वाइपर स्लाइड, और इसके अंदर मैंने लिख दिया है स्लाइड वन, और मैंने इसको कॉपी पेस्ट कर दिया नीचे की तरफ। मैंने कर दिया इसको slide two, slide three, slide four और पांच बार लिख लेते हैं, पांच अच्छा नंबर लगता है, स्लाइड पांच, सॉरी मेरे पीछे छुप गया पांच, लेकिन हाँ आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है किस तरीके से हो रहा है काम। ठीक है, अब समझो एक चीज और, हमें यहाँ पे कुछ भी लिखा हुआ तो डायरेक्टली नहीं दिखाई देने लगेगा, डायरेक्टली तो नहीं दिखाई देने लगेगा। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ जाके सिर्फ और सिर्फ ये जो पहली वाली क्लास है स्वाइपर, इसका code लिखना है। और वो code भी ज़्यादातर टाइम तो पहले से लिखा होगा, लेकिन यहाँ जाके आप कह सकते हैं स्वाइपर की हाइट रहेगी मेरे, मान लेते हैं लेट सपोज हंड्रेड परसेंट, विड्थ रहेगी मेरी हंड्रेड परसेंट, और बैकग्राउंड कलर दे देता हूं मैं हैशटैग थ्री थ्री थ्री। और मैं अगर मैं देखूंगा तो ये कुछ इस तरीके का दिखाई देने लगेगा, कुछ इस तरीके का। ठीक है, इसके अंदर एक और चीज है जिसका नाम है स्वाइपर रैपर। तो आप देखेंगे अगर स्वाइपर रैपर को हाइट विड्थ नहीं देनी, पहले से मिल चुकी होगी उसको, मतलब कि सिर्फ इसको देनी है, पेरेंट को देनी है अपने को, बाकी अंदर वाले रैपर रैपर को सबको मिल जाएगी, अपने आप ही ले लेगा वो।
नाम का ध्यान रखना, क्योंकि अगर आप नाम ऊपर नीचे करते हो तो दिक्कतें होंगी ना यार भाइयों। फिर इसको मैंने जाके कह दिया बैकग्राउंड कलर हैशटैग 555, तो ये भी दिखाई देने लगेगा। समझ आ रहा है क्या? मैं हल्की सी इसको पैडिंग दे दूँ तो समझ आएगा आपको 10 पिक्सल्स की। तो ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है आपको इसके अंदर, ठीक है। 10 क्यों, काहे के लिए दे रहा है, 30 ही दे दो ना फिर सीधा, ठीक है। और उसके अंदर मेरे पास यहाँ पर dot let suppose swiper wrapper है, हाइट विड्थ डिस्प्ले फ्लेक्स वो खुद ही अपने हिसाब से लगा लेगा। स्वाइपर रैपर नहीं, सॉरी स्वाइपर स्लाइड है। और यहाँ जाके मैं इसको क्या कहूँगा स्वाइपर स्लाइड को, कि मैं यहाँ पर जाके बड़े भाई आपको क्या कहना चाहता हूँ, मैं देना चाहता हूँ display flex align item center content center. And as we can see यहाँ पर टेक्स्ट सेंटर में आ जाएगा। और मैंने फॉन्ट साइज कर दिया, मान लेते हैं 70 पिक्सल्स, तो टेक्स्ट थोड़ा सा बड़ा भी हो जाएगा, तो स्लाइड वन दिखने लगा। बाकी की स्लाइड्स क्या है भैया, दिखाई नहीं देंगे। अच्छा, हम एक javascript के अंदर जाके, मतलब समझ रहे हो ना, आपको ये समझना पड़ेगा, स्लाइड्स के लिए आपको बनाना है स्वाइपर स्लाइड नाम की क्लास, रैपर के लिए बनाना है स्वाइपर रैपर, बस दो चीजें याद रखनी है, बाकी की चीजें वो अपने हिसाब से ले लेगा, css अटैच कर लेना। और यहां पर जाके आपको लिखना है वेर, आप कुछ भी नाम रख सकते थे इसका, मैंने यहाँ पे स्वाइपर ही रख दिया है। और यहाँ जाके मैंने लिखा var swiper is equal to new capital S के साथ स्वाइपर, और यहाँ जाके आप लिख दो dot swiper, that's it. Dot swiper कौन है? डॉट स्वाइपर ये वाला स्वाइपर क्लास है, ठीक है। और अगर मैं देखूंगा तो मेरी स्लाइड्स बन के तैयार है भैया। आया समझ में क्या हुआ? आप चाहो तो इसको हटा भी दो स्वाइपर स्लाइड को, ये जो दिया था ना आपने आ, क्या नाम है रैपर को, ये बैकग्राउंड कलर दिया था, ये हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है उसकी भी, ठीक है। उसका वैसे भी कोई काम नहीं, उसका कुछ code ही नहीं लिखना, बस दो लोगों का code लिखना था, ये हल्का फुल्का 10-12 लाइन का। और ये देखो ये रिसेंट दिख भी रहा है यार, समझ भी आ रहा है किस तरीके से बना ये, समझ आ रहा है आप लोगों को कैसे हुआ ये। अगर आप और कुछ बताता हूँ, ध्यान से सुनना, अगर आप यहाँ पर जाके, यहाँ पर जाके देखेंगे ना, इस code को पढ़ेंगे ना तो आपको समझ आ जाएगा, नहीं तो आप मेरी बात मानो, यहाँ जाके स्वाइपर के अंदर स्वाइपर रैपर बनाना और उसके अंदर swiper slide, swiper slide, swiper slide, swiper slide, swiper slide बना देना, दैट्स इट, काम हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर जाके डॉट स्वाइपर, यहाँ जाके स्वाइपर स्लाइड बना दी मैंने, और यहाँ जाके मैंने अपना काम कर दिया है, दैट्स इट. चलो ठीक है, कोई परेशानी नहीं है। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, बात सुनो ध्यान से। हमें यहाँ पर जाना है दोस्तों, नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है आपको लुक एट अवेलेबल डेमोज पे। जब हम डेमोज पर जाएंगे तो यहाँ पर जाके हमें मिलेंगे डेमो। डेमो मतलब कि इसकी मदद से क्या-क्या बन सकता है, उसके एग्जाम्पल्स, ठीक है। जैसे कि आप कुछ इस तरीके का नॉर्मल स्वाइपर बना सकते थे, ये तो हमने अभी अभी बनाया है 2 मिनट पहले। आप चाहें तो नेविगेशन बना सकते हैं, हैं हाँ इतना आसान है और क्या, ठीक है। मैंने यहाँ जाके पेजिनेशन टाइप की चीज़ें कर सकते हैं, यहाँ पर जाके डायनेमिक पेजिनेशन कर सकते हैं, यहाँ पर जाके पेजिनेशन के नीचे की प्रोग्रेस जो है ना वो ऊपर साइड में दिख रहा होगा आपको, वो दे सकते हैं।
आ रहा है समझ में? मैं यूज करके बताता हूँ इनमें से कोई सा, है ना। जैसे मान लेते हैं मुझे नेविगेशन यूज करना है, मुझे इसको यूज करना है अपनी वेबसाइट के अंदर, तो क्या करेंगे हम लोग, यहाँ जाके चाहे तो हम अपने हिसाब से बटन्स बना सकते हैं स्वाइपर नाम की क्लास के अंदर। जैसे कि मैंने यहाँ पर बना दी एक, लेट सपोज एक एच टू है, एक एच टू है जिसकी क्लास है मान लेते हैं next, और इसके अंदर मैंने next लिख दिया है। अभी तो हमको कोई दिक्कत नहीं होगी, बॉटम में next लिखा हुआ दिख रहा होगा, लेकिन मैंने यहाँ जाके क्या कहा, मैंने यहाँ जाके कहा डॉट next जो है की पोजीशन है एब्सोल्यूट और टॉप से है फिफ्टी परसेंट पे और राइट से बैठा है जीरो पे, ठीक है। और साथ में मैंने क्या कहा, मैंने यहाँ जाके कहा राइट से जीरो पे नहीं बैठा, राइट से बैठा है मान लेते हैं फाइव परसेंट पे, और मैंने कह दिया बैकग्राउंड कलर क्रिम्सन और हल्की सी पैडिंग दे दी पाँच पिक्सल और दस पिक्सल की, तो next आपको यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। साथ में मैंने दे दिया transform translate minus fifty zero comma minus fifty percent, तो ये वाई एक्सिस से सेंटर हो गया है, और हल्की सी बॉर्डर रेडियस भी दे दो पाँच पिक्सल की। तो यहाँ पर जाके आपकी next नाम की बटन दिख रही है। अब आपको चाहिए, पता है क्या आपको चाहिए, next पे क्लिक करें तो ये next स्लाइड आ जाए। उसको कैसे करेंगे भैया, बहुत आसान है, बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपको यहाँ जाना है और यहाँ जाके आप जैसे gsap के अंदर लिखते थे ना, वैसे यहाँ पर जाके ओपन कर सकते हैं कुछ इस तरीके से ब्रैकेट्स। अब इसके अंदर आपको लिखना है नेविगेशन का code. अब इसके अंदर मुझे लिखना है नेविगेशन, एक ऑलरेडी बनी बनाई प्रॉपर्टी है जिसको मैंने जाके ओपन किया ऑब्जेक्ट के फॉर्म में, और नेविगेशन के अंदर आपको बताना पड़ेगा next एलिमेंट कौन सा है। तो मैंने कहा next ई एल यानी एलिमेंट कैपिटल ई के साथ ई एल, और यहां जाके मैंने लिख दिया डॉट next. ये क्या किया भैया आपने, अरे मैंने यहां जाके इसको नेविगेशन प्रोवाइड करी, तो मैंने कहा नेविगेशन, और नेविगेशन के अंदर मैंने ओपन करा, मैंने कहा next एल यानी next एलिमेंट कौन सा है, तो next एलिमेंट मैंने बता दिया डॉट next है, ठीक है। ऐसी अगर मैं प्रीवियस बनाना चाहूँ तो मैंने लिखूंगा यहाँ पर प्रीवियस एल, और यहाँ जाके मैं इसके अंदर अगर प्रीव नाम की कोई क्लास बनाई होती तो वो लिख देता, लेकिन नहीं बनाई तो मैंने next अकेला रखता हूँ। और अगर मैं यहाँ जाके देखूंगा ना, तो जब मैं next पे क्लिक कर रहा हूँ, क्या मैंने इसका नाम सही रखा है, इसकी क्लास next है, हाँ बिल्कुल है। यहाँ जाके क्या मैंने डॉट next को इस तरीके से लिखते हैं, हाँ सही लिखा है हमने, कोई परेशानी नहीं है। लेट मी सी, भाई मैं कंफ्यूज हो रहा था कि भाई मैंने next एल बनाया है, सही से चलना चाहिए, लेकिन दिक्कत पता है क्या है, next एल जो है ना आपका, उसका जेड इंडेक्स थोड़ा सा बढ़ा दो आप, ताकि वो हवा में आ जाए थोड़ा सा ऊपर। और अब आप इस पर क्लिक करोगे ना तो ये चलेगा, बिल्कुल अच्छी तरीके से चलेगा। क्या यहाँ तक समझ आया? ऐसे ही प्रीवियस बना सकते हो, या फिर अगर आप चाहो तो यहाँ जाके आप next और प्रीवियस के लिए अलग से क्लासेस होती हैं वो भी यूज कर सकते हो। दिखाता हूँ कैसे। हाँ तो यहाँ पे कुछ बनी हुई क्लासेस भी होती हैं, जैसे अगर मैंने लिखा swiper dash button dash next enter, तो यहाँ पर क्या होगा ना, पता है, देखो इस साइड, इस साइड में आपको एक कुछ इस तरीके का दिखाई देने लगा होगा बटन। अगर सेम चीज मैंने यहाँ जाके करा स्वाइपर डैश next की जगह प्रेव कर दिया तो एक प्रीवियस वाली बटन भी दिख रही होगी। ये मैंने कुछ भी नहीं लिखा है css के अंदर, बोल तो रहा हूँ पहले से बनी हुई क्लासेस रहती हैं ये, हम कोई छेड़छाड़ नहीं करते इसके साथ। और यहाँ जाके मैंने next एल के अंदर कह दिया स्वाइपर dash next dash, let suppose मैंने यहाँ जाके लिख दिया है डैश नहीं सॉरी बटन डैश next. तो अब जब मैं next पे क्लिक करूंगा तो next पर जा रहा हूँ, और यहाँ जाके अगर मैंने कॉमा लगा के इसको नीचे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, दो मिनट लगेगा, हा हा हा, और यहाँ जाके मैंने कहा प्रेफ, और यहाँ जाके जब मैं प्रीवियस पे क्लिक करूंगा तो मैं प्रीवियस पे चला जाऊंगा। आया समझ में क्या हुआ? अच्छा, हर चीज़ के लिए यहाँ पे पहले से बनी हुई क्लासेस है। जैसे अगर आप पेजिनेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी क्लासेस बने हुए हैं। अगर आप थोड़ा सा डिटेल में जानना चाहते हैं इसकी चीज़ों को क्या चल रहा है, तो आप क्या करा करिए, सबसे बेस्ट, जैसे आपको नेविगेशन से कुछ चाहिए तो आपने यहाँ जाके क्या कहा, आपने जाके कोर पे क्लिक कर दिया, और कोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर मुझे एक कोड सैंड बॉक्स, एक तरीके का कोड एडिटर ही होता है, उसका पूरा डेटा, उसका पूरा कोड दिख जाएगा कि यहाँ पर इसके अंदर क्या कोड लिखा हुआ है, इसके css से लेके इसकी स्टाइल से लेके नीचे तक का सारा कोड। तो देखो यहाँ पे इन्होंने स्वाइपर स्लाइड बटन बनाया था, स्वाइपर बटन प्रीफ बनाया था और नेविगेशन के अंदर दे दिया। कितना आसान है। वैसे पेजिनेशन के साथ आपको अगर पता करना है, जैसे मुझे टाइम हो गया तो मुझे हो सकता है चीज़ें याद हो, लेकिन आपको अगर याद नहीं है तो कोई बात नहीं, आप लोग सिंपली जाके बना सकते हैं क्लासेस, यहाँ पे जाके देख सकते हैं इनिशियली। लेकिन ठीक है, अगर मुझे यहाँ पर जाके पेजिनेशन के लिए बनानी तो मैंने कहा dot swiper pagination, as we can see नीचे साइड में अपने को, सॉरी सॉरी ये वाला पार्ट हटाना पड़ेगा अपने को, नहीं तो एरर आ जाएगी। ठीक है ठीक है, लेट मी सी कहाँ गलती हो गई, मैंने उसका नाम पूरा नहीं लिखा या क्या दिक्कत हो गई। स्वाइपर के अंदर मुझे यहाँ पर जाके पेजिनेशन, तो डॉट स्वाइपर पेजिनेशन ये हमने बनाया तो है, और यहाँ जाके अगर मैं देखूंगा तो मुझे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा, तो मैं यहाँ जाके क्या करता हूँ, मैं पेजिनेशन ही प्रोवाइड कर देता हूँ इसको, और मैंने ई एल, ई एल यानी एलिमेंट पास कर दिया है डॉट स्वाइपर पेजिनेशन। और अगर मैं देखूंगा मेरी वेबसाइट को तो क्या मुझे नीचे से पेजिनेशन दिखाई दे रहा है? हाँ बिल्कुल दिखाई दे रहा है। एडिटर जूम करके अब दिखा देना भाई प्लीज यार, बहुत नाराज हुए थे ये लोग, मैंने खुद नहीं जूम कर दिया। <laughs> कर देता, लेकिन मेरा भाई बेचारा यार बहुत परेशान रहता है ना यार, बहुत जल्दी जल्दी एडिट करने रहता है, मैं बहुत एंड मोमेंट पे देता हूँ एडिटिंग के लिए, तो कई बार हो जाती है मिस्टेक्स। अच्छा हाँ, हम यहाँ जाके इसको कह सकते हैं लूप, और हम जाके कह सकते हैं लूप को ट्रू, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, वापस पहला, ये लूप में चल रही हैं। अच्छा हम लोग यहाँ जाके क्या दे सकते हैं पता, हम दे सकते हैं ऑटो प्ले ट्रू। हाँ तो मेरे ये हैं, देख लो तुम, सामने है तुम्हारे, अपने आप चल रहा है, कोई नहीं है आसपास पूरे रूम में, अपने आप चल रहा है, जादू नहीं, ऑटो प्ले बोलते हैं इसको। ठीक है ठीक है, ऑटो प्ले समझ आ गया। ठीक है, उसके बाद क्या क्या चीज़ें हैं भैया, बहुत सारी चीज़ें हैं, धीरे धीरे पढ़ेंगे ना। ठीक है ठीक है, चलो ठीक है। तो मैंने यहाँ जाके ऑटो प्ले बता दिया आपको, और अब आपको जिस टाइप का भी चाहिए उस टाइप का यहाँ पर आपको जाके मिल जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे पेजिनेशन के अंदर कहा, यहाँ जाके लेट सपोज मुझे डायनेमिक करना है तो यहाँ जाके डायनेमिक वाले पे चले जाएंगे अपन, और यहाँ जाके कोर पे जाएंगे, इसका कोड दिख जाएगा, और नीचे जाके मुझे एक दो प्रॉपर्टी देनी पड़ेंगी, मैं इसको डायनेमिक, हर लाइब्रेरी को थोड़ी ना अपन भाई बिल्कुल एकदम डिटेल में जाके देखेंगे। जैसे यहाँ जाके मैंने इसको कह दिया डायनेमिक।
bullets true, as we can see dynamic bullets आ रही है इंस्टाग्राम पे जैसी आती है वैसी, ठीक है। कलर ठीक नहीं है यार, थोड़ा सा कलर थोड़ी देर के लिए यार इसको प्लीज़ झेल लेना यार। मैं इसका कलर ना थोड़ी देर के लिए स्वाइपर का वाइट कर रहा हूँ, प्लीज़ झेल लेना प्लीज़, है ना। और यहाँ जाके इसका कलर मैं कर रहा हूँ ब्लैक। देखो कितना बढ़िया लग रहा है यार, क्या परेशानी इसमें, सब कुछ तो सही चल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से स्वाइपर जीएस के अंदर काम करते हैं भाई, और बहुत सारी तरीके की चीज़ें मिलती हैं यहाँ पर आपको, बहुत प्यारी प्यारी चीज़ें, बहुत प्यारी प्यारी। हम लोग करेंगे इसको कवर, लेकिन जब हम project बनाएंगे उनमें हमें जिस चीज़ की जरूरत होगी उस चीज़ को हम यहाँ से उठाएंगे और हम हमारा काम कर लेंगे। यहाँ पर जाके स्वाइपर के अंदर आप प्रॉपर्टीज देते हैं, आपका काम हो जाता है। समझ आया क्या भाइयों? चलिए ठीक है, तो अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब इस वीडियो का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है फ्रेमर मोशन, हम उसको पढ़ने वाले हैं, तो ध्यान से सुनो। फ्रेमर मोशन क्योंकि एक लाइब्रेरी है जो कि स्पेशली react के लिए बनाई गई है, मतलब, मतलब अगर मैं यहाँ जाके आपके लिए सर्च करूँ फ्रेमर मोशन, तो यहाँ पर हमें दिखाई देगा कि फ्रेमर मोशन एक फ्रेमर नाम की कंपनी है, फ्रेमर नाम ही कंपनी का फ्रेमर है ना, जो कि नो code टूल बनाती है। तो उन्होंने ये लाइब्रेरी को बनाया जो कि स्पेशली react के लिए बनी गई है। react के अंदर आप स्मूथ animation, react के अंदर हम बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, हम gsap animations भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको react के अंदर animations बनाना है तो सबसे बेटर ऑप्शन अगर कोई है तो वो है फ्रेमर मोशन। समझ आ रही है आप लोगों को? फ्रेमर मोशन की मदद से अपन बहुत प्यारे animations बना पाएंगे react के अंदर। तो अब इसको यूज करना शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग अगर react वाली वीडियो देख के आए हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हम लोग यहाँ पर react का एक फोल्डर बनाने वाले हैं with the help of Vite. White नहीं होता, मेरी एक मित्र ने मुझसे बोला है कि मेरे एक मित्र ने मुझसे बोला है कि वाइट नहीं होता वीट होता है। तो हम लोग वीट की हेल्प से, जो कि एक बंडलर है, एक फोल्डर बनाने वाले हैं react का। तो यहाँ पर हम कमांड लिखेंगे दोस्तों npm create vite। आप लोग देख सकते हैं ये कमांड है npm create vite, sorry white नहीं होता वीट होता है, याद रखना। npm create vite, enter दबाया मैंने, और यहाँ वीट वो पता है क्रीम लगती है, वो लड़कियों की कोई सी क्रीम आती है, पता नहीं चला किस काम आती है, लेकिन एक क्रीम होती है वीट नाम से, तो वैसा लगता है, इसलिए मैं वाइट वाइट बोलता हूँ बार बार, लेकिन कोई बात नहीं। npm create vite, और यहाँ जाके मुझे अपने project का नाम रखना है, तो मैंने इसका project का नाम रख दिया react. सिंपल। मैं काम कर रहा हूँ दोस्तों react में, तो मैं एरो से नीचे जाऊंगा, react सेलेक्ट करूंगा, और मैं काम कर रहा हूँ javascript में, क्योंकि तुम्हें javascript ही आती है मुझे पता है। और मैंने react के अंदर जाके cd react यानी उस फोल्डर के अंदर जाके npm i करके इंस्टॉल कर लिया है नोड मॉड्यूल्स को। तो जब हम यहाँ पर जाके हमारे react वाले फोल्डर को देखेंगे तो यहाँ पर जाके हमें हो रहा है थोड़ा सा स्लो है, माफ़ करना, लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं, काफ़ी सारी। अब आपको इसके लिए react आना चाहिए दोस्तों, वो प्री रिक्विजिट है अगर आप इस वाले पार्ट में आए हैं डायरेक्टली तो। तो react के अंदर हम लोग यहाँ जाके देखते हैं तो हमारे यहाँ पर बन चुकी हैं सारी फाइल्स, और यहाँ जाके मैं simply npm run dev करके अपना सर्वर भी स्टार्ट कर लूँगा। और src के अंदर हमारे पास app.jsx है, जो कि कुछ ऐसी दिखाई देती है। अगर मैं अपने सर्वर को ओपन करूंगा लोकल होस्ट 5173 पे तो ये कुछ ऐसा दिखाई देने लगेगा। सिंपल, ये हम लोगों ने बना लिया, ये डिफॉल्ट में बना हुआ आता है, ठीक है, हमने नहीं बनाया, मतलब बना हुआ ही आता है, ठीक है। सुनो, इसके बाद हमको करना क्या है, हम लोग यहाँ जाके सिंपली जो भी app dot J S X के अंदर लिखा हुआ था वो हटाएंगे और R A F C simple React snippet हमारे पास एक्सटेंशन डाउनलोड होना चाहिए, तो हम लोग ने यहाँ पे जाके लिख लिया ऐप। तो यहाँ पे आपको ऐप लिखा हुआ दिख रहा होगा। हम लोग index dot C S S के अंदर जाएंगे और यहाँ जाके सब कुछ ही हटा देंगे, बॉयलर प्लेट लिख देंगे और साथ में बॉडी का बैकग्राउंड कलर कर देंगे हैशटैग वन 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 और हमारे जो भी एलिमेंट्स रहेंगे उनका कलर कर देंगे हम लोग हैशटैग एफ एफ एफ, ताकि आपकी आंखें खराब ना हो। समझ रहे हो कितना ख्याल रखता हूँ मैं आप लोगों का। लेकिन आप लोग क्या करते हो, आप लोग डाउट ही नहीं पूछते हो, आप लोग कमेंट ही नहीं करते हो, आप लोग रिव्यू ही नहीं देते हो, आप लोग तारीफ ही नहीं करते हो। भाई ये तारीफ के भूखे हो आप? हाँ थोड़ा सा हूँ, ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा सा हूँ, अगर आप चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। ऐप यहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा है। अब मुझे यहाँ पर फ्रेमर मोशन यूज़ करना है, तो मैं एक काम करता हूँ, अभी तक जो करते हुए आ रहे थे वही करेंगे यार, बॉक्स बना लेंगे एक सिंपल सा और css में उसकी प्रॉपर्टीज़ लिख लेते हैं, बॉडी को हल्की सी पैडिंग दे देते हैं दस पिक्सल की, और यहाँ जाके मैंने लिखा hashtag box, hashtag box, height तीन सौ पिक्सल, वेट तीन सौ पिक्सल और बैकग्राउंड कलर मैंने दे दिया crimson. And as you can see यहाँ पर आपको एक बॉक्स दिखाई दे रहा होगा। मैंने बहुत ज़्यादा जूम कर रखा था, अब ठीक है। मैं बीस पिक्सल की कर देता हूँ पैडिंग और इसको दे देता हूँ हल्का सा बीस सेंटीमीटर क्यों दे रहा है, बॉर्डर रेडियस टेन पिक्सल्स। तो यहाँ पर हमारे पास एक बॉक्स बनके तैयार है। अब मुझे यहाँ पर फ्रेमर मोशन को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको कमांड्स भी मिल जाएंगी। बाय द वे हाँ मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, फ्रेमर मोशन मैंने पर्सनली ज़्यादातर, पहले चीज़ तो मैंने इस पर बहुत सारे projects भी बनाए हैं, बहुत सारा काम भी करा है, और मैंने ज़्यादातर फ्रेमर मोशन इसकी डॉक्यूमेंटेशन से ही सीखा है। डॉक्यूमेंटेशन में आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो भी आपको यूज़ करनी है, बहुत सारी काम की चीज़ें मिल जाएंगी दोस्तों आप लोगों को, ठीक है। यहाँ पर जाके अपने को करना क्या है, अपने को यहाँ पर जाके हमारा टर्मिनल वापस से ओपन करना है और यहाँ जाके हमको लिखना है N P M I Framer dash motion. Editor भाई इस बार जूम करके दिखा देना, यहाँ पे N P M I Framer motion पे एंटर दबाएंगे तो Framer motion, Framer dash motion करके लिखना, याद रखना गलत मत लिखना, इंस्टॉल हो जाएगा। और वापस से जाके सर्वर को N P M run dev, ठीक है। अब फ्रेमर मोशन ना यार दोस्तों थोड़ा सा अलग तरीके से काम करता है। मतलब भैया, मतलब इसके अंदर ना आपको चीज़ें थोड़ी सी अलग वे में बनानी पड़ती है। अगर आप किसी डिव को एनिमेट करना चाहते हो या आप अपने हिसाब से उसको जैसा भी एनिमेट करना चाहते हो, तो आपको उस डिव को एक मोशन कंपोनेंट के फॉर्म में बनाना रहता है। थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा सुनने में, लेकिन हाँ, मोशन कंपोनेंट क्या होता है भैया, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर एक डिव बना रहा हूँ तो इसको आप एक नॉर्मल डिव के तौर पे मत बनाओ, आप इसको बनाओ एक मोशन डॉट डिव के फॉर्म में। अच्छा तो खत्म भी ऐसी करें, हाँ, मोशन डॉट डिव। तो ये क्या अलग हो जाएगा इसमें? मैं ये बता रहा हूँ कि इस तरीके से बनाया जाता है अगर आप फ्रेम एंड मोशन के अंदर कुछ करना चाहते हो। तो अगर आपको एक एच वन बनाना है तो आप सिंपली एच वन नहीं लिखेंगे, आप लिखेंगे यहाँ पर जाके मोशन डॉट एच वन और फिर इस तरीके से इसके अंदर काम करेंगे। अच्छा तो अगर जैसे मान लेते भैया मुझे आईडी देनी तो मैं इसके आगे दे दूं आईडी, इसके आगे ऐसे जाके यहाँ से आईडी दे दूं, ऐसे करके लिख दूं आईडी जो भी देना चाहता हूँ, दे सकते हैं? हाँ बिल्कुल दे सकते हैं। तो यहाँ पर जाके अगर मैं कुछ लिखूंगा तो दिखने लगेगा क्या? हाँ बिल्कुल दिखने लगेगा। क्या हमें यहाँ पे कोई एरर नहीं आएगी? एरर तो आएगी, एरर तो आएगी, कॉन्सोल में आएगी। देखो कितनी सारी एरर आ रही है, क्योंकि आप अभी हमारे react को पता नहीं है कि मोशन है क्या, हमें इसको बताना पड़ेगा मोशन क्या है। तो आप एक काम कर लीजिए, मैं ट्रिक बता रहा हूँ बहुत प्यारी सी। आप लोग यहाँ जाके लिखिए M O T I O N motion, enter दबाना, तो यहाँ पे कुछ कुछ आ जाएगा लिखा हुआ। या फिर आप एक काम करना, नहीं आ रहा सजेशन तो I M P import enter, मैं यहाँ पर फ्रेमर मोशन के अंदर से एक ऑब्जेक्ट इंस्टॉल कर रहा हूँ जिसका नाम है मोशन। नहीं समझ आया? फ्रेमर मोशन को इंस्टॉल करा था ना, तो अब हम उसको इंपोर्ट भी तो करेंगे ना यार दोस्त। तो क्या करना है सुनो, आप कहेंगे I M P Framer motion के अंदर से जाके मुझे एक मॉड्यूल यूज करना है मोशन करके। तो मैंने इसको कुछ इस तरीके से डिफॉल्ट वे में लेके आने के लिए मैंने यहाँ जाके इसको कुछ इस तरीके से ब्रैकेट्स के अंदर लिखा है मोशन को। अब मैं जैसे एक नॉर्मल डिव बनाता था वैसे ना करते हुए मैं इसको बनाऊंगा एक मोशन डॉट डिव और इसको खत्म भी मैं करूंगा as a motion dot div. ठीक है, क्या फर्क दिखेगा भैया हमको? कोई फर्क नहीं दिखेगा, कोई फर्क नहीं दिखेगा। अच्छा भैया दिख क्यों नहीं रहा? अरे आपने तो आईडी दी थी ना यार उसको, तो आईडी दे दो। तो मतलब जैसे मैंने यहाँ पर जाके, जैसे मैंने यहाँ पर जाके इसके अंदर एक हैशटैग बॉक्स बनाया था, मोशन को कर लिया इंपोर्ट अपन ने अच्छी तरीके से, मोशन आ जाएगा। यहाँ जाके हमने हैशटैग बॉक्स बनाया था जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता था स्क्रीन पे, ठीक है ना। हम लोगों को क्या करना है, इसको एक नॉर्मल बॉक्स बनाने की जगह मोशन डॉट डिव और खत्म करते टाइम भी मोशन डॉट डिव। समझ आया क्या हुआ यहाँ पे? इस तरीके से मैंने बना दिया। और यहाँ पर फ्रेमर मोशन के अंदर हम चीजें देते हैं in the form of attributes. बताऊं कैसे? बहुत आसान है। देखो आप यहाँ पर एट्रीब्यूट देंगे दोस्तों, एक एट्रीब्यूट है यहाँ पे जिसका नाम है एनिमेट। क्या नाम है एट्रीब्यूट का? एनिमेट। तो आप लिखेंगे एनिमेट, एंटर दबाएंगे और एनिमेट लिखने के बाद आपको इक्वल टू लगा के ऑब्जेक्ट बनाना है और इसके अंदर एक और ऑब्जेक्ट बनाना है और उसके अंदर लिखनी है जो भी चीज़ आप लिखना चाहते हैं। मतलब, मतलब हम लोग animation करते थे तो हमारा एक बॉक्स है, बॉक्स यहाँ से यहाँ की तरफ जा रहा है, तो अगर आपको उसका कोई भी फाइनल पोजीशन वाली चीज़ है या फिर क्या animation का चाहिए आपको वो लिखना है, तो आपको यहाँ पर मोशन के अंदर एज एन एट्रीब्यूट लिखना पड़ेगा animation. और हमारे लिए एट्रीब्यूट है एनिमेट, सॉरी हमारे लिए एट्रीब्यूट है, उसके लिए एक प्रॉप्स है, बाद में समझेंगे अच्छे से। मैंने यहाँ पे लिखा एनिमेट और मैंने यहाँ जाके इसको ओपन कर लिया कुछ इस तरीके से, ऑब्जेक्ट के अंदर ऑब्जेक्ट। अब इसके अंदर मुझे लिखना है, लेट सपोज मैंने लिखा एक्स से चले जाओ बड़े भाई आप हज़ार पे।
चला जाएगा। बहुत क्विकली चला गया, पता भी नहीं चला कैसे गया। फिर से बताऊं क्या, दिखाता हूं। देखो क्या किया था मैंने, मोशन डॉट डिव था यहाँ पे, motion dot, motion dot div के अंदर एनिमेट लिखा मैंने, एनिमेट के अंदर मैंने हाँ इक्वल टू लगा के ऑब्जेक्ट के इस तरीके से हम लोग प्रॉप्स को ऐसे ही लिखते हैं ना, और यहाँ जाके मैंने लिखा एक्स पे चले जाओ आप हज़ार पे, ये बहुत तेज़ भागता हुआ चला जाएगा। सही है, बढ़िया भैया। अच्छा भैया जैसे अगर मुझे मान लेते हैं इसको एक्स पे हज़ार पे नहीं भेजना, नहीं जाएगा। अगर मुझे कहना है एक्स पर चले जाओ आप हज़ार पे और साथ में वाई पर चले जाओ आप पाँच सौ पे, पाँच हज़ार नहीं पाँच सौ पे, चला जाएगा क्या? हाँ बिल्कुल चला जाएगा, बहुत तेज़ी से जाएगा। समझ आ रही है क्या हो रही है बात? अच्छा तो यहाँ पे ड्यूरेशन दे सकते हैं ना भैया अपन, ड्यूरेशन यहाँ नहीं दे सकते यार, I am sorry यार। ड्यूरेशन अगर आपको देनी है तो एक अलग से आपको एक प्रॉपर्टी बनानी होगी जिसका नाम है ट्रांजिशन, कुछ इस तरीके से, और उसके अंदर भी ऑब्जेक्ट के अंदर ऑब्जेक्ट बना के अब यहाँ पे मुझे ट्रांजिशन वाली चीज़ें देनी है। जैसे कि एनिमेट के अंदर मुझे देनी है चीज़ें वो जो मुझे animation के अंदर डालनी है, जैसे कि मुझे यहाँ पर जाके एक्स से कहाँ लेके जाना है, वाई से कहाँ लेके जाना है। ट्रांजिशन के अंदर डालनी है मुझे वो चीज़ें जो टाइम से रिलेटेड है, जो animation कैसे चलेगा उस चीज़ से रिलेटेड है। करना क्या है वो एनिमेट के अंदर लिख दो, करना कैसे है वो ट्रांजिशन के अंदर लिखो। तो मैंने यहाँ जाके दे दिया क्या, ड्यूरेशन, और ड्यूरेशन मैंने दे दिया दो सेकंड का, ठीक है। हल्का सा डिले दे देते कॉमा लगा के, तो मैंने डिले दे दिया एक सेकंड का। तो देखो क्या होगा, आया समझ में क्या हुआ। अगर मैं यहाँ जाके डिले के साथ में इसको अगर देना चाहता हूँ ईज, ईज होता है ना, हाँ ईज होता है, ईज मैंने दे दिया, मान लेते हैं यहाँ पर जाके इसको एंटिसिपेट, तो ये कुछ ऐसा चलेगा, हल्का सा पहले एक स्टार्ट लेगा और फिर आगे जाएगा। समझ आ रहा है? मतलब ऐसे करके ऐसे की तरफ आएगा। समझ आ रहा है क्या हो रहा है? ईज वगैरह दे सकते हैं। अच्छा और कुछ भी दे सकते हैं क्या भैया? जो तुम्हें देना हो वो दे सकते हो, एनिमेट के अंदर दे सकते हो। लेट सपोज एक्स से दिया था ना अपन ने अभी, वाई से दे के देख लो, एक्स फिर से लिख दिया, सॉरी वाई से लेके देख लो, और यहाँ जाके आपका एलिमेंट जो है सही है। अच्छा और क्या क्या कर सकते हैं भैया अपन इसके अंदर, जो तुम्हें देना हो। रोटेट दे दूं भैया पक्का, 360 दे दो, चलो चलो दे दो, तुम्हें आज़ादी है। ये बहुत प्यारे तरीके से हमारे react के अंदर स्टेट्स को मैनेज करता है, इसीलिए ये प्रेफरेबल है, ठीक है। जो देना है दे सकते हो, बैकग्राउंड कलर वगैरह देना है वो भी दे सकते हो, आपके हाथ में, मैं देना नहीं चाह रहा, मेरे को बैकग्राउंड कलर सही लग रहा है इसलिए। और यहाँ जाके अगर आप रिपीट वीट करवाना चाहते हो तो यहाँ जाके रिपीट दे देना, इन्फिनिटी करके एक वैल्यू होती है। यहाँ पे, यहाँ पे समझ आ रहा है आप लोगों को किस तरीके से काम हो रहा है, आई होप समझ आ रहा होगा, राइट। चलिए ठीक है, और भी कई सारी चीज़ें इसके अंदर, वो भी मैं धीरे-धीरे आप लोगों को सब कुछ बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे आपको animation तो समझ आ गया किस तरीके से हो रहा है। इसके अंदर ना आप बहुत सारी चीज़ें दे सकते हो, जैसे कि आप दे सकते हो इनिशियल। इनिशियल क्या होता है भैया? इनिशियल अगर मैं कुछ इनिशियल पोजीशंस देना चाहता हूँ मेरे एलिमेंट को, जैसे मेरा एलिमेंट बैठा हुआ है एक्स पर मान लेते हैं 300 पर, तो ये इनिशियल पोजीशन मैंने दे दी। इससे क्या होगा, एक्स पर बैठा यहाँ पे, यहाँ से आगे की तरफ जाएगा। ये यहाँ पे समझ आया? ये मैंने इनिशियल पोजीशन बता दी, एनिमेट के अंदर मैंने फाइनल पोजीशन बता दी, कैसे करना है animation मैंने ट्रांजिशन के अंदर बता दिया। आया समझ में क्या हुआ? और इसके अंदर आप लोग जो animation बनाना चाहें बना सकते हैं। मतलब ये यहाँ जाके, ये छोटी सा टॉपिक नहीं है यार, ये छोटा सा टॉपिक है नहीं, ये बहुत बड़ा टॉपिक है, मज़ेदार टॉपिक है, पढ़ेंगे किसी दिन आराम से। अगर आप कहोगे तो बहुत जल्दी पढ़ेंगे। नीचे लिख देना hashtag Framer motion, hashtag Framer motion लिख दोगे तो मैं वीडियो लेके आ जाऊंगा आपके लिए। पता तो चले डिमांड कितनी है, तभी तो सप्लाई बढ़ेगी भाइयों। समझ आ रहा है क्या? आप लोग बताते ही नहीं हो तो कैसे काम चलेगा बताओ। तो यहाँ जाके मैंने फ्रेमर मोशन के अंदर यहाँ पर जाके अभी कुछ नहीं लिखा, बॉक्स है सिंपल यहाँ पे बैठा हुआ है। मैंने कहा चलो ठीक है, मैं इसके ऊपर एक और चीज लगाता हूँ जिसका नाम है ड्रैग। तो अब मैंने ड्रैग लिख दिया ना, तो पता है क्या होगा, मैं इसको ड्रैग कर सकता हूं। समझ आ रही है मेरी बात? ड्रैग नहीं लिखा था तो कुछ नहीं कर पा रहा था। देखो ये बैठा हुआ है जगह पे, नहीं हिल रहा, लो नहीं हिल रहा। मैंने यहाँ पे जाके अगर कहा ड्रैग, सिर्फ ड्रैग लिख दिया, तो अब ये ड्रैग मैं उठा के फेंक सकता हूँ इसको बहुत दूर तक। पता नहीं कहाँ गया होगा कोने को चाले में, देखे चल के आ जाओ देखते हैं कहाँ गया है। ये बैठा हुआ है यहाँ पे, इतनी दूर चला गया। ये यहाँ तक समझ आ रहा है? और ड्रैग के अंदर भी आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ जाके कह दिया ड्रैग कॉन्स्ट्रेंट्स, जिसके अंदर मैंने जाके कहा कि मेरा एलिमेंट जो है ना, ड्रैग कॉन्स्ट्रेंट्स के अंदर जाके मैंने कह दिया क्या, मेरा एलिमेंट जो है वो एक्स पर ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार तक जाएगा। तो अब देखो क्या होगा, जब मैं इसको आगे फेंक रहा हूँ तो ये चला गया। सॉरी एक्स नहीं देना होता है इसमें, सॉरी सॉरी सॉरी। मैंने यहाँ जाके कहा टॉप से ज़ीरो। अगर मैंने टॉप से ज़ीरो कहा ना तो ये टॉप से ज़ीरो पे ही है, अब ये टॉप से ऊपर नहीं जा रहा। अगर मैंने ड्रैग कॉन्स्टेंट्स नहीं दिया होता, मैंने बाउंड्रीज बनाई है बाय द वे, तो ये ऊपर में भी बहुत ऊपर तक चला जाता। समझ आ रहा है? लेकिन अगर मैंने कहा इसको ड्रैग कॉन्स्ट्रेंट्स, लेट सपोज मैंने कर दिया इसको टॉप से ज़ीरो और लेफ्ट से भी मैंने कर दिया ज़ीरो, पीछे नहीं जाएगा, आगे कितना भी चला जाएगा, पीछे नहीं जाएगा। आगे का मैंने कर दिया इसको, मान लेते हैं राइट से लेट सपोज हज़ार पिक्सल पे, ऐसे करके लिख सकते हैं हाँ बिल्कुल। और बॉटम से मैंने कर दिया मान लेते हैं तीन सौ पिक्सल पे, तो ये जब आगे जाएगा तो आगे भी एक सर्टेन पॉइंट तक ही जा पाएगा। हज़ार अपने को यार ऐसा नहीं लिखना चाहिए था, ऐसे लिखना चाहिए था शायद, मेरे हिसाब से हो सकता है ये गलती करी हो अपन ने। देखते हैं एक बार अपन कुछ गलत तो नहीं कर रहे हैं। हाँ देखो देखो देखो, ये अब हज़ार से ज़्यादा नहीं जा रहा, मैं पूरी जान से इसको फेंक रहा हूँ तो भी नहीं जा रहा ये। क्या आपको समझ आ रहा है क्या हो रहा है यहाँ पे? बॉटम में भी ये तीन सौ से नीचे नहीं जा रहा। अब ये तीन सौ में बहुत आगे तक चला गया होगा, बॉटम में भी ये तीन सौ से आगे नहीं जा रहा है। समझ आ रही है मेरी बात आप लोगों को? बढ़िया। तो ये ड्रैग कॉन्स्टेंट्स आप लोगों को समझ आ गया होगा। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, उसके बाद हम यहाँ जाके लिख सकते हैं ड्रैग डायरेक्शन लॉक, जिसकी वैल्यू मैंने जाके दे दी है ट्रू।
इससे पता है क्या होता है ड्रैग डायरेक्शन लॉक ट्रू से? अब ये एक ही डायरेक्शन में जाएगा, नहीं तो पहले क्या हो रहा था, ये कैसा भी चला जा रहा था, कैसा भी मतलब कि ऐसा आड़ा टेढ़ा जैसा वैसे लेने जाना चाहो नचा सकते हो, लेकिन डायरेक्शन लॉक जब आपने दे दिया तब इसके डायरेक्शन लॉक हो चुकी है, या तो एक्स पे जाएगा या तो वाई पे जाएगा, एक साथ दोनों पे नहीं जा सकता है। समझ आ रही है क्या? ड्रैग समझ आया क्या? और क्या कर सकते हैं भैया अपन इसके अंदर? अपन बहुत कुछ कर सकते हैं, वही तो मैं कह रहा हूँ। अपन इसके अंदर दे सकते हैं वाइल होवर, यानी कि जब माउस आएगा, तो मैंने कहा जब माउस आएगा उसका बैकग्राउंड कलर, नहीं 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 नहीं, चलो बैकग्राउंड कलर देके देखते हैं। बैकग्राउंड कलर मैंने जाके दे दिया, मान लेते हैं रॉयल ब्लू। तो जब इस पे माउस आएगा तो इसका बैकग्राउंड कलर क्या होने लगा, रॉयल ब्लू। जब मैंने यहाँ जाके कहा वाइल ड्रैग, और वाइल ड्रैग के अंदर मैंने कहा स्केल 0.9, तो अभी ये कुछ ऐसा दिख रहा है। जब मैं ड्रैग करने लेके जाऊंगा तो हल्का इसका स्केल कम हो रहा है भाइयों। क्या आपको समझ आ रहा है मेरी बात? जब मैं ड्रैग कर रहा हूँ उसको, है ना, जब मैं यहाँ पर जाके फोकस लगा दूंगा या फिर मैं लगा दूंगा लेट सपोज वाइल फोकस या फिर while focus, while tap, I am sorry while tap, तो जब मैं इस पर टैप करूंगा तो ये थोड़ा सा छोटा होता हुआ दिखेगा। आ रही है मेरी बात समझ में आपको? बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ना बाकी है, अभी तो मैंने सिर्फ आपको ऊपर ऊपर से बताया कि फ्रेमर मोशन को कैसे यूज़ करते हैं। क्या आपको इंस्टॉलेशन समझ आया? N P M I Framer motion करके इंस्टॉल कर सकते हैं, ऊपर यहाँ पर जाके मोशन डिप बना सकते हैं और उसके बाद जाके यहाँ पे बनाइए अपने हिसाब से चीज़ें जैसे आपको बनानी है अपने हिसाब से करिए एनिमेट। बहुत कुछ सीखना बाकी है, तो आप नीचे कमेंट करेंगे ही शायद फ्रेमर मोशन, और उसके बाद आप लोग अगर कमेंट करेंगे तो अपन इसके लिए फुल वीडियो लेके आएंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। तो वो पल आ चुका है भाइयों जिसका आपको और मुझे दोनों को इंतजार नहीं था। वीडियो यहाँ पे खत्म हो रही है हमारी। animations जो कि two D animations popular animation library थी, हमने सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करा है। मैंने आपको रिवीजन दिया है हर उस लाइब्रेरी का जो जरूरी है आपके टू डी animation में अवॉर्डेड वेबसाइट्स बनाने में। क्या आप समझ पा रहे हैं मेरी बात? बहुत डिटेल में पढ़ाने की कोशिश की गई, लेकिन एक लेंथ का भी ध्यान रखा जाता है, इसलिए वीडियो में ज़्यादा डिटेल में नहीं गए क्योंकि हर एक टॉपिक पे एक सेपरेट वीडियो या प्लेलिस्ट बनी हुई है। आप चाहें तो आप नीचे कमेंट कीजिएगा, या फिर आप चाहें तो चैनल में प्लेलिस्ट पे जाके या चैनल में वीडियो सर्च कर सकते हैं, या आप कहेंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा मैं हर चीज़ के ऊपर कंप्लीट वीडियो, आप अगर डिटेल में समझना चाहें। This was the revision video of all type of two D animations जो हमने इस वीडियो में सीखे हैं। अगर आप यहां तक टिके हुए हैं और अगर आपने लास्ट तक वीडियो को देखा है तो नीचे जाके हैशटैग कंप्लीट लिखना मत भूलना, जिससे मुझे समझ आ पाएगा कि आप लोग सच में वीडियो लास्ट तक देखते हैं। और सच में दिल से बता रहा हूं, यहां पे दिल है, यहां पे, यहां से बता रहा हूं, बहुत खुशी होती है जब लोग लास्ट तक वीडियो को देखते हैं। हैशटैग कंप्लीट लिखना प्लीज मत भूलना। और अगर आप लोग यहां तक आए हैं तो thank you, thank you, thank you so much.
इनको जो भी हमने चीज़ें पढ़ी हैं प्लीज़ प्रैक्टिस करना। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, sarthak डॉट शर्मा मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। कोई भी अगर डाउट होता है मैं आपकी ज़रूर मदद करूंगा, या फिर आप sheryians के अकाउंट पे भी जाके, sheryians coding school के अकाउंट पे जाके मैसेज कर सकते हैं, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कमेंट नहीं करा तो प्लीज़ कमेंट कर देना, लाइक कर देना वीडियो को, क्योंकि अगर आप लाइक करते हो तो वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुंचती है, तो थोड़ा सा हमें भी मदद होगी ग्रो करने में। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि हम ऐसी वीडियो आपके लिए और लेके आ पाए। और अगर आप सब्सक्राइब करते तो हमें लगेगा कि आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही है। धन्यवाद इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। मैं था आपका इंस्ट्रक्टर sarthak sharma, आप देख रहे थे sheryians coding school. Thank you so much.